नेशनल पार्क हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट पोर्शन होता है कि आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना करो, नेशनल पार्क का क्वेश्चन उससे पूछ ही लिया जाता है, क्योंकि किसी न किसी रीजन से आज के डेट में नेशनल पार्क न्यूज में रहता है। कभी तो लगता है कि कोई पशु या पक्षी एक्सटिंक्ट होता जा रहा है, कहीं पर कोई कॉरिडोर बनाया जाता है, कहीं पर किसी न किसी अलग रीजन की वजह से कोई डेवलपमेंट हो रहा है, तो कोई ना कोई एरिया न्यूज में आ ही जाता है। और वैसे भी आप लोग जानते हैं इन्वायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफी इंपॉर्टेंट है नेशनल पार्क वाला सेक्शन। तो जो हमारा आज का पहला राज्य है जिस पर हम लोग फोकस डालेंगे वो है जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर में हम लोग देखेंगे कौन कौन से नेशनल पार्क हैं, एक एक करके कवर चलेंगे, कर, कवर करते हुए चलेंगे। पहले आप लोग एक बार फोकस डाल लीजिए। ये होगी हमारी प्यारी पृथ्वी, यहाँ पर आप लोग को बीचों बीच हमारा प्यारा भारत नजर आ रहा है। अगर यहाँ पर इसको जूम करके आप लोग देखेंगे तो नॉर्थ इंडिया में आप लोगों को राज्य नजर आएगा जम्मू एंड कश्मीर। तो जम्मू एंड कश्मीर आप लोग देखते हैं इस पर्टिकुलर एरिया में कौन कौन से नेशनल पार्क हमारी कंट्री में है, उस पर पूरा फोकस हमारा रहने वाला है। तो जो सबसे पहला नेशनल पार्क है आप लोगों के सामने, यह है Salim Ali national park. Location आप लोग देखते हैं यहाँ पर, ये होगी particular location Jammu and Kashmir वाले रीजन में। तो इस नेशनल पार्क के बारे में पहले फोकस डालते हैं। तो यहाँ पर इसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन और कुछ अच्छी अच्छी चीजें जो आप लोगों को पता होना चाहिए। सलीम अली नेशनल पार्क, इसको सिटी फॉरेस्ट नेशनल पार्क के नाम से भी पुकारा जाता है। लोकेशन मैंने आप लोगों को बताई दी। 1986 में इसका नाम, ये इसका नामांकन किया गया था, यानी कि नोटिफाई किया गया था इसको सलीम अली नेशनल पार्क के नाम पर। आखिर कौन है ये सलीम अली? सलीम अली एक ऑर्थोनोलॉजिस्ट हैं, यानी कि आप लोगों को पता चलेगा कि ये एक चिड़ियाओं से विशेषज्ञ रखने वाले एक इंसान थे, जिनको बर्डमैन यानी कि चिड़ियाओं की जानकारी रखने वाला इंसान भी बुलाया जाता था। और हाँ देखिए, मैं आप लोगों को जब भी कोई हिस्टोरिकल फैक्ट बताता हूँ किसी पर्टिकुलर नेशनल पार्क के बारे में, तो उस पर थोड़ा सा आप लोग ध्यान जरूर दिया कीजिए, क्योंकि उससे क्वेश्चन बनने के चांसेस काफी ज्यादा रहते हैं। बाकी यहाँ पर इसके बारे में आप लोग याद रखते हैं, यह है हिमालयन मोनाल। तो यहाँ पर ये एक पक्षी है जो कि यहाँ पर फेमस है, इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। ओके, आइए अब देखते हैं नेक्स्ट नेशनल पार्क। नेक्स्ट जो नेशनल पार्क है ये है यहाँ पर काफी इंपॉर्टेंट, इसके नाम में ही कुछ विशेषता है, नाम भी आप लोगों को याद रखना है और कैसे याद रखना है वो बताऊंगा अभी। तो नाम क्या है यहाँ पर? नाम है दिचगाम नेशनल पार्क। आप लोगों को अगर हिंदी में थोड़ा सा इसे कन्वर्ट करके देखेंगे तो इसका मतलब हो जाएगा दस गांव, यानी कि टेन विलेज, यानी कि दस गांव यहाँ से रिप्लेस किए गए थे जब ये नेशनल पार्क बनाया गया था। उन्हीं को ट्रिब्यूट देने के लिए यहाँ पर इसका नाम रखा गया। लोकेशन आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, पर्टिकुलर लोकेशन है, तो उसी के नाम पर इसका नाम रखा गया कि हाँ ये इस तरीके से नेशनल नेशनल का जो नेशनल पार्क का नाम है उसी के नाम पे बोल देते हैं। ये लगभग आप लोगों को जो लोकेशन नगर नजर आएगी यहाँ पर 22 किलोमीटर श्रीनगर से ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। टेन विलेज जरूर आप लोग याद रखिएगा यहाँ पर। इसके अलावा 1981 में यहाँ पर इसको डिक्लेयर किया गया था नेशनल पार्क। यहाँ पर नेशनल पार्क की अगर बात करें तो यहाँ पर यह है काश्मीरी हंगल, इसका नाम याद रखिएगा, ये बारह सिंगा भी आप लोग बोल सकते हैं, जो पर्टिकुलर इस एरिया में पाया जाता है, इसके लिए फेमस है, इसका नाम आप लोग जरूर याद रखिएगा, जो कि इससे कनेक्टेड है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है यहाँ पर यह हेमिस नेशनल पार्क। ये भी आप लोगों को जम्मू एंड कश्मीर देखने को मिलेगा। लोकेशन आप लोगों के सामने है यहाँ पर पर्टिकुलर एरिया जिसके बारे में ये बात की जा रही है। तो यहाँ पर देखते हैं अभी क्या क्या बातें हैं इसके बारे में इंपॉर्टेंट जो आप लोगों को याद रखनी है। सबसे पहला तो ये लद्दाख रीजन में है, ठीक है ना, लद्दाख रीजन के स्तर में आप लोग यहाँ पर नजर आएगा, ये आप लोग देख सकते हैं। तो हेमिस नेशनल पार्क, और इसको ये, इसको ये भी बोला जाता है, ये है Hemis high altitude national park, यानी कि काफी ऊंचाई पर ये नेशनल पार्क है।
ओनली एक ऐसा नेशनल पार्क है हमारी कंट्री में जो नॉर्दर्न हिमालय में पाया जाता है। आप लोगों ने geography में हिमालयन रेंज के बारे में पढ़ा होगा, ठीक है, तो नॉर्दर्न हिमालयन रेंज में पाया जाता है। इसी के साथ में लार्जेस्ट नोटिफाइड प्रोटेक्टेड एरिया, यानी कि हमारी कंट्री का सबसे बड़ा प्रोटेक्टेड एरिया है जिसको यहाँ पर प्रोटेक्ट किया जाता है इन्वायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, या फिर आप लोग बोल सकते हैं हमारी जो इन्वायरमेंट है उसकी दृष्टि से इसको प्रोटेक्ट किया जाता है। Second largest contiguous protected area भी आप लोगों को देखने को मिलेगा after Nanda Devi biosphere reserve, ठीक है। और 1981 में इसको यहाँ पर इसका दर्जा दिया गया था। स्नो लेपर्ड आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेंगे जो पाए जाते हैं, इनको आप लोग याद रख सकते हैं इसके पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये यहाँ पर Hemis national park. Next national park देखते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर यह है किश्तवाड़ नेशनल पार्क। ये भी लोकेशन आप लोग यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर वाले रीजन में नजर आएगी। ये आप लोगों के सामने है लोकेशन। अगर इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जाने तो यह आप लोगों के सामने किश्तवाड़ नेशनल पार्क। ये नेशनल पार्क लोकेटेड आप लोगों को देखने को मिलेगा किश्तवाड़ जो डिस्ट्रिक्ट है जम्मू एंड कश्मीर का, वहां पर। और डिक्लेयर किया गया था इसको नेशनल पार्क 4 फरवरी 1981 में इसको नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था। इससे रिलेटेड आप लोग एक रिवर जरूर याद रख सकते हैं, यहाँ पर है R I double N A Y Rainy river, ये आप लोगों को नॉर्थ में देखने को मिलेगी, बाउंडेड बाय रेनी रिवर। इसके अलावा यहाँ पर यह है किबर नाला कैचमेंट, ये यहाँ पर आप लोगों को नजर आएगा। और इसी के साथ में आप लोगों को वेस्ट साइड में यह है M A R W A, यह है मारवा रिवर, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखते हैं। और काफी ब्यूटीफुल एरिया है यहाँ पर, अगर आप लोग इसको जाकर एक बार देखेंगे तो काफी सुंदर आप लोगों को नजर आएगा। इसके अलावा काफी इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह पक्षी है, यह है हिमालयन स्नोकॉक, यानी कि एक मुर्गा जो कि हिमालयन रीजन में पाया जाता है, बर्फ वाले एरिया में पाया जाता है। तो ये है यहाँ पर जो पाया जाता है किश्तवाड़ नेशनल पार्क वाले एरिया में, ठीक है। तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन इसके बारे में। आइए अब आगे बढ़ते हैं। अगला राज्य है हमारा हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में देखते हैं कौन कौन सा नेशनल पार्क है। तो हिमाचल प्रदेश में कई सारे इंटरेस्टिंग नेशनल पार्क आप लोगों को नजर आएंगे। उससे पहले लोकेशन आप लोग देख लीजिए। ये यहाँ पर आप लोग देखिए, ये हो गया यहाँ पर हिमाचल प्रदेश, ऊपर जम्मू एंड कश्मीर हो गया, इधर आप लोगों को पंजाब नजर आएगा, यहाँ पर हरियाणा और यहाँ पर आप लोगों को उत्तराखंड नजर आएगा। तो इस पर्टिकुलर एरिया के बारे में आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो देखते हैं कौन कौन सा नेशनल पार्क यहाँ पर है। तो जो सबसे पहला फर्स्ट नेशनल पार्क निकल के आ रहा है यहाँ पर, यह है great Himalayan national park. Location आप लोगों के सामने है यहाँ पर। तो कई सारी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे। सबसे पहले तो जी एच एन पी यानी कि great Himalayan national park located है कुल्लू वाले रीजन में। ये वही वाला कुल्लू है, कुल्लू मनाली वाला कुल्लू, ठीक है। तो यहाँ पर ये लोकेशन आप लोगों को नजर आएगी। 1984 में इसको बनाया गया था। और इसके अलावा ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, जिसे क्वेश्चन बन सकता है, 2014 में इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया था। और वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा देने के साथ साथ में इसको स्पेशल स्टेटस दिया गया था, outstanding significance for biodiversity conservation. तो ये इसको दर्जा दिया गया था कि यहाँ पर ये काफी काफी शानदार है यहाँ पर, खासकर बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। कई तरीके के फ्लोरा एंड फ्यूना आप लोगों को यहाँ पर नजर आएंगे। अगर अलग अलग तरीके की स्पेसीज की बात करें तो लगभग आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल सकता है कि 375 तरीके की यहाँ पर अलग अलग स्पेसीज, बर्ड्स हो गए, रेप्टाइल्स हो गए, इसके अलावा और कई तरीके यहाँ पर पशु पक्षी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। बाकी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो नाइनटीन है उसके तहत यहाँ पर आप लोगों को ये प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी। और यहाँ पर फेमस है आप लोग देखते हैं गोट, ये यहाँ पर है जो यहाँ पर इस पर्टिकुलर एरिया में पाई जाती है। देखिए कितनी प्यारी सी है, तो यहाँ पर इसका भी नाम आप लोग याद रख सकते हैं। ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का पार्ट है, ये जरूर याद रखिएगा। और कोई हिस्टोरिकल लोकेशन के साथ में कनेक्टेड है, किसी हिस्टोरिकल पर्सन के साथ में कनेक्टेड है, तो वो भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो उसके बारे में थोड़ा सा आप लोग अलग से ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट जो यहाँ पर नेशनल पार्क है ये है Pin valley national park. Location आप लोगों के सामने है यहाँ पर, ये पर्टिकुलर लोकेशन है यहाँ पर जहां पर ये नेशनल पार्क है हमारी कंट्री का। अगर इसके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करें तो लोकेशन आप लोगों के सामने है, यह है लाहौल और स्पीति डिस्ट्रिक्ट हिमाचल प्रदेश में ये पाया जाता है। Pin valley national park establish किया गया था 9 जनवरी 1987 में, इसको नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था। इसके अलावा जो बुद्धिस्ट और तिब्बतन कल्चर का मिक्सचर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा और यहाँ पर कई तरीके आप लोगों को मोनेस्ट्रीज और स्तूपा, जो स्तूपाज होते हैं जो कि काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर बुद्धिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से, वो भी आप लोगों को यहाँ पर नजर आएंगे। इसके अलावा हिमालयन थार, ये इस तरीके का आप लोग देखते हैं यहाँ पर ये पशु है जो पाया जाता है यहाँ पर इस नेशनल पार्क में। तो ये भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। तो कुछ बातें हैं जो आप लोगों को इसके बारे में पता होनी चाहिए। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर यह है इंद्र किला नेशनल पार्क। इसके बारे में ज्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, बस आप लोग यहाँ पर इसकी लोकेशन वगैरह याद रख सकते हैं। ये हो गया इंद्र किला नेशनल पार्क और इसको स्टेब्लिश किया गया था, थोड़ा ये याद रख सकते हैं, स्टेब्लिश किया गया था इसको 2010 में, यानी कि लेटेस्ट अभी इसको स्टेब्लिश किया गया था। तो इसके अलावा यहाँ पर यह ये आप लोग ये यहाँ पर पक्षी है डिफरेंट, थोड़ा सा इसके बारे में याद रखते हैं। ये है स्नो पार्ट्रिज, ठीक है ना, तो इसके बारे में आप लोग याद रखते हैं। इंद्र किला नेशनल पार्क पाया जाता है हिमाचल प्रदेश में। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर यह है खीर गंगा नेशनल पार्क। ये भी आप लोगों को लोकेशन देख सकते हैं यहाँ पर, यह है पर्टिकुलर लोकेशन आप लोगों के सामने जहां पर यह नेशनल पार्क आप लोगों को देखने को मिलेगा, स्टेब्लिश है। इसके अलावा अगर बात करें तो ये भी 2010 में यानी कि नया ही नेशनल पार्क बनाया गया है। और यहाँ पर ये पक्षी है, ये है यह चुकर पैट्रिज, इसके बारे में आप लोग याद रखते हैं। इसके जरिए क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि पर्टिकुलर कौन से नेशनल पार्क में कौन सा पक्षी पाया जाता है। तो अभी नया ही स्टेब्लिश किया गया था, जो पहले वाला उसके बारे में डिस्कस किया, और ये भी, और दोनों ही आप लोग कहां पर देखने को मिलेंगे, दोनों ही नजर आएंगे आप लोगों को हिमाचल प्रदेश में। और लोकेशन आप लोग ये याद रख सकते हैं। इसके अलावा आगे चलते हैं आप। नेक्स्ट नेशनल पार्क है यहाँ पर ये सिमलबारा नेशनल पार्क। इसकी थोड़ी सी इंपॉर्टेंस ये है कि आप लोगों को देखने को मिलेगा दो जो स्टेट के बॉर्डर हैं उसके आसपास में आप लोगों को नजर आएगा। ये देख सकते हैं यहाँ पर यह पर्टिकुलर लोकेशन, एक साइड में आप लोगों को हिमाचल प्रदेश और दूसरी साइड में आप लोगों को हरियाणा यहाँ पर देखने को मिलेगा, जिसके बॉर्डर टच करता हुआ आप लोगों को ये नजर आएगा। यानी कि दो स्टेट्स के बीच में ये आप लोगों को नेशनल पार्क आप लोग इसको बोल सकते हैं। जो यहाँ पर ये लोकेशन है इसकी, तो ये आप लोग देखते हैं, ये है पावनटा वैली, तो ये आप लोग याद रखिएगा, सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में पाया जाता है और 2010 में इसको यहाँ पर नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था। पर्टिकुलर लोकेशन मैं आप लोगों को ऑलरेडी दिखा चुका हूं इस नेशनल पार्क के बारे में। अगर आप लोग यहाँ पर इससे रिलेटेड एक जानवर का नाम याद रखना चाहते हैं तो ये है सांभा, ठीक है, या फिर आप लोग जो डियर बोल सकते हैं यहाँ पर देखते हैं इसको, तो ये कुछ ऐसा यहाँ पर देखने को मिलेगा जो कि इस पर्टिकुलर नेशनल पार्क में पाया जाता है, जो कि कनेक्टेड है हरियाणा राज्य के साथ में भी। ओके, आगे चलते हैं।
अब देखते हैं अगला स्टेट यहाँ पर, नेक्स्ट नेशनल पार्क यहाँ पर स्टेट में देखते हैं कौन सा है ये, ये है उत्तराखंड। उत्तराखंड काफी इंपॉर्टेंट स्टेट है, इसके बारे में आप लोग याद रखते हैं। 2000 में उत्तर प्रदेश से अलग करके ये राज्य बनाया गया था उत्तराखंड। तो इसमें देखते हैं कौन कौन सा नेशनल पार्क है, पर उससे पहले आप लोग लोकेशन देख लीजिए उत्तराखंड की कि ये लोकेटेड कहां पर है, उसके बाद में आप लोग अच्छे से कनेक्ट कर पाएंगे। थोड़ा और जूम करते हैं यहाँ पर, ये देख सकते हैं यहाँ पर उत्तराखंड, ये देखिए यहाँ पर उत्तराखंड आप लोगों के सामने है। ऊपर हिमाचल प्रदेश देखने को मिलेगा, इधर आप लोग हरियाणा देख सकते हैं, यहाँ पर आप लोग देखते हैं उत्तर प्रदेश। और अगर इंटरनेशनल बाउंड्री की बात करें तो नेपाल के साथ में, और आप लोगों को नजर आएगा तिब्बत जो कि चाइना का पार्ट है आज के डेट में, उसके साथ में ये टच करता हुआ नजर आता है। तो जो फर्स्ट नेशनल पार्क है यहाँ पर ये है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, काफी इंपॉर्टेंट है। लोकेशन आप लोगों के सामने है यहाँ पर, ये आप लोगों को पता होना चाहिए तभी आप लोग अच्छे से कनेक्ट कर पाते हैं। इसके बारे में इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क को स्टैब्लिश किया गया था, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। सबसे पहले तो ओल्डेस्ट नेशनल पार्क है इंडिया में, ठीक है, 1936 में। अब तक जो भी नेशनल पार्क हम लोगों ने देखे वो आजादी के बाद मैक्सिमम आप लोगों को देखने को मिलेगा स्टैब्लिश किए गए थे, पर ये आजादी के पहले यानी कि 1936 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। और किस लिए किया गया था, जो बंगाल टाइगर है, इंडेंजर्ड बंगाल टाइगर थे, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए इसको स्टैब्लिश किया गया था। जो यहाँ पर ये नेशनल पार्क आप लोगों के सामने ही है यहाँ पर, इसको जो पहले जिसको यहाँ पर आज जिसका नाम चेंज किया गया था जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, इससे पहले इसको किसी और नाम से पुकारा जाता था। ये क्या था, ये था हेले नेशनल पार्क, बाद में इसका नाम चेंज कर दिया जिम कॉर्बेट के नाम पर, जिन्होंने बहुत बड़ा रोल प्ले किया इस नेशनल पार्क को प्रोटेक्ट करने में और आगे बढ़ाने में, इन्हीं के नाम पर इसका नाम जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क रख दिया। एक इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन आप लोगों को यह भी याद रखनी है यहाँ पर 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर स्टार्ट किया गया था। जो यहाँ पर टाइगर है हमारी कंट्री में, खासकर बंगाल टाइगर, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए। तो Jim Corbett national park first ऐसा नेशनल पार्क था जो कि यहाँ पर इसके प्रोजेक्ट टाइगर के अंडर में आया, ठीक है। तो इंदिरा गांधी जी के टाइम पीरियड पे ये स्टार्ट किया गया था। आप लोगों को पता होना चाहिए कि 1973 के बाद में फिर दो साल बाद ही हमारी कंट्री में इमरजेंसी लगी थी, जो कि 1977 तक रही थी, जिसकी वजह से काफी खतरनाक सिचुएशन हमारी कंट्री में बन गई थी। तो ये कुछ बातें हैं जो आप लोग याद रख सकते हैं। आगे चलते हैं, नेक्स्ट नेशनल पार्क यहाँ पर है, यह है गंगोत्री नेशनल पार्क। लोकेशन आप लोगों के सामने है यहाँ पर, ये गंगोत्री नेशनल पार्क की, ये आप लोग देखते हैं उत्तराखंड में। अगर इसके बारे में कुछ बातें की जाए तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये जो नेशनल पार्क है यहाँ पर, ये इंडिया का नेशनल पार्क है जो थर्ड लार्जेस्ट नेशनल पार्क है, जिसको स्टेब्लिश किया गया था 1989 में। और उत्तर काशी डिस्ट्रिक्ट जो कि उत्तराखंड का, आप लोगों को वहां पर इसकी लोकेशन नजर आएगी। अगर इंपॉर्टेंस आप लोग यहाँ पर इसकी जानना चाहते हैं तो यहाँ पर हिमालयन बारबेट, ये पर्टिकुलर तरीके का एक, एक पक्षी आप लोग देखते हैं जो कि यहाँ पर पाया जाता है। तो इसके बारे में अगर आप लोग आइडिया रखना चाहें तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। और भी कई तरीके फ्लोरा एंड फ्यूना यहाँ पर पाए जाते हैं, यानी कि कई तरीके पेड़ पौधे और इसके अलावा कई तरीके यहाँ पर पशु पक्षी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। देवदार जैसे चीड़ के पेड़ आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेंगे, इनके बारे में आप लोग कुछ आइडिया रख सकते हैं। और एक काफी अच्छा टूरिस्ट प्लेस भी आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा। जैसा कि मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बताया था कि जिस नेशनल पार्क के साथ में कुछ हिस्टोरिकल फैक्ट जुड़े हों उस नेशनल पार्क पर आप लोग थोड़ा सा ज्यादा फोकस दीजिएगा। जैसे यहाँ पर है गोविंद पासू नेशनल गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क, तो इसके बारे में थोड़ा आप लोग ध्यान दीजिएगा। ये लोकेशन आप लोगों के सामने है यहाँ पर, इसके बारे में क्या है इंपॉर्टेंस वो अभी देख लेते हैं यहाँ पर। गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क जो कि एक सेंचुरी नेशनल पार्क आप लोगों को देखने को मिलेगा, उत्तराखंड में स्टेब्लिश किया गया था 1990 में, यानी कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का दर्जा दिया गया था इसको 1955 में, बाद में इसको कन्वर्ट करके 1990 में नेशनल पार्क बना दिया गया। एक तो ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। दूसरा आप लोगों को याद रखना है यहाँ पर हमारे फ्रीडम फाइटर और पॉलिटिशियन गोविंद बल्लभ पंत जी के नाम पर इसका नाम चेंज करके बाद में इस नेशनल पार्क का नाम चेंज किया गया, जो कि आप लोगों के सामने है। इसका नाम जो रखा गया यहाँ पर यह है यहाँ पर गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क, जो कि पहले एक सेंचुरी हुआ करता था। और देखिए यहाँ पर इनका अचीवमेंट आप लोग याद रखते हैं, हिंदी जो भाषा है हमारी उसको ऑफिशियल लैंग्वेज बनाने में बहुत बड़ा दर्जा रहा है गोविंद बल्लभ पंत जी का, इसलिए भी यहाँ पर इनके बारे में आप लोग थोड़ा सा आइडिया रख सकते हैं। और इंडिपेंडेंट इंडिया के आप लोगों को ये जो होम मिनिस्टर नजर आएंगे तो यही यहाँ पर होम मिनिस्टर थे 1950 में। एक पक्षी जो यहाँ पर आप लोग देखते हैं बियर्डेड वल्चर, यानी कि अगर बोला जाए तो दाढ़ी वाला गिद्ध, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं, ये पर्टिकुलर इंपॉर्टेंस यहाँ पर ये पाया जाता है, तो इसके बारे में भी आप लोग आइडिया होना चाहिए। और गिद्ध देखिए काफी इंपॉर्टेंट होता है, खासकर अगर बात करें हमारी कंट्री, हमारी जो पृथ्वी है उस पर सफाई का काम करता है, यानी कि जो भी एक कुछ ऐसी चीजें जो कि हमारी पृथ्वी पर पड़ी रहती है, गली सड़ी, उनको खत्म करता है, एक तरीके से काफी इंपॉर्टेंट है। अगर ये इस तरीके की चीजें हमारी पृथ्वी पर न हो तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ी महामारी और बीमारी फैल जाए, तो इनकी भी एक अलग ही इंपॉर्टेंस है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर यह है नंदा देवी नेशनल पार्क, काफी इंपॉर्टेंट है, कई सारी बातें इंटरेस्टिंग आप लोगों को जानने को मिलेगी। पहले आप लोग लोकेशन देख लीजिए, यह है पर्टिकुलर लोकेशन जहां पर यह पाया जाता है। अब इसके बारे में इंटरेस्टिंग बातें जानते हैं। नंदा देवी नेशनल पार्क जो कि एक आप लोगों को बायोस्फीयर रिजर्व इसको बोला जाता है, नंदा देवी यह है बायोस्फीयर रिजर्व, ये एक नेशनल पार्क है सिचुएटेड आप लोगों को नंदा देवी उत्तरकाशी में देखने को मिलेगा। अगर बात करें स्टेब्लिश किया गया था 1988 में और 1988 में ही इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दे दिया गया था यूनेस्को के द्वारा। यह है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो यहाँ पर बन सकता है। इसके अलावा नंदा देवी नेशनल पार्क का बाद में नाम चेंज करके Nanda Devi valley of flower national park कर दिया गया था 2005 में। तो ये भी यहाँ पर इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो कि आप लोग याद रख सकते हैं। बाकी ब्राउन बियर यहाँ की विशेषता है जो कि यहाँ पर पाया जाता है, ये क्या है, ब्राउन कलर का जो भालू यहाँ पर पाया जाता है, ये यहाँ पर इस पर्टिकुलर एरिया में, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। ओके, और लोकेशन मैंने आप लोगों को बता ही दी थी। तो ये था इसके बारे में कुछ छोटी छोटी मगर मोटी बातें। आगे आप आगे आइए आप आगे चलते हैं। अगला नेशनल पार्क जो है यहाँ पर इसका नाम है राजाजी नेशनल पार्क। ये भी एक फ्रीडम फाइटर आप लोग यहाँ पर नजर आएंगे, इनके नाम पर ये नेशनल पार्क का नाम रखा गया है। लोकेशन आप लोगों के सामने है जहां पर ये सिचुएटेड है। कुछ बातें जान लेते हैं अब इस नेशनल पार्क के बारे में। राजाजी नेशनल पार्क जो कि स्प्रेड आप लोगों को देखने को मिलेगा, यानी कि फैला हुआ है तीन डिस्ट्रिक्ट में। ये कौन सा है? ये है सहारनपुर, देहरादून और इसके अलावा यहाँ पर यह है, यह है पौड़ी गढ़वाल एरिया, यानी कि ये तीन डिस्ट्रिक्ट है जहां पर ये फैला हुआ है। 1983 में इन तीनों डिस्ट्रिक्ट के जो यहाँ पर ये एरिया थे इनको मिलाकर यहाँ पर एक नेशनल पार्क बनाया गया, जिसको आज के डेट में हम लोग राजाजी नेशनल पार्क बोलते हैं। राजाजी कौन थे? देखिए सी राजगोपालचारी जो कि इंडिपेंडेंट इंडिया के गवर्नर जनरल भी आप लोग देखते हैं, उन्हीं के नाम पर इनका नाम रखा गया था और इनको भारत रत्न भी दिया गया था उन्नीस सौ चौवन में।
तो मैंने आप लोगों को अभी बताया था, अगर किसी भी नेशनल पार्क के साथ में कोई भी हिस्टोरिकल फैक्ट जुड़ा हुआ है तो उसके बारे में आप लोग जरूर याद रखिएगा, क्योंकि क्वेश्चन पूछने के चांसेस बहुत ज्यादा आप लोगों को देखने को यहाँ पर मिल सकते हैं। ठीक है, तो कौन कौन से यहाँ पर जिनको मिलाया गया था, इनको मिलाकर ये एरिया बनाया गया था, कौन कौन सी सेंचुरी थी उनका नाम आप लोग देख लीजिए। ये है यहाँ पर चीला, मोतीचूर और राजाजी, ये तीन सेंचुरी को मिलाकर यहाँ पर एक नेशनल पार्क का गठन किया गया था। ठीक है, तो ये कुछ बातें हैं जो आप लोग इनके बारे में याद रख सकते हैं। और हाँ, इसके यहाँ पर अगर पर्टिकुलर एरिया की बात की जाए तो यहाँ एलिफेंट प्यारे प्यारे छोटे छोटे आप लोग इसके बच्चे देख सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर ये फेमस है इसके लिए, यहाँ पर कुछ इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। आगे चलते हैं। अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था नंदा देवी नेशनल पार्क, इसी से कनेक्टेड आप लोगों को नेशनल पार्क नेक्स्ट नजर आएगा। ये क्या है यहाँ पर, ये है यहाँ पर वैली, ये है यहाँ पर valley of flower national park. और आप लोगों को यहाँ पर भी देखने को मिला, लास्ट में इसका नाम भी चेंज करके ही रखा गया था, valley of flower national park Nanda Devi को यहाँ पर एक्सपेंड करके, ये हम लोगों ने देखा था। तो इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं यहाँ पर valley of flower national park के बारे में। तो valley of flower national park आप लोगों को उत्तराखंड में यहाँ पर नजर आएगा और यहाँ पर इंडेमिक एल्पाइन जो फ्लोर है और कुछ वैरायटी ऑफ जो फ्लोरा है उनके लिए काफी फेमस है। इसके अलावा नंदा देवी नेशनल पार्क यहाँ पर यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा भी है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर एशियाटिक ब्लैक बियर ये यहाँ पर पर्टिकुलर एरिया में आप लोगों को देखने को मिलेंगे और लोकेशन ये है। यानी कि आगे अब एक्सपेंड करके यहाँ पर जो वैली फ्लोर नेशनल पार्क है और यहाँ पर नंदा देवी नेशनल पार्क है, इसको एक ही नाम से पुकारा जाता है आज की डेट में एक्सपेंड करके, और इसको Nanda Devi and valley of flower national park के नाम से इसको पुकारा जाता है। तो इसके बीच में आप लोग कंफ्यूजन नहीं कंफ्यूजन नहीं रखना है, आप लोगों के माइंड में क्लैरिटी रहनी चाहिए। आगे आगे चलते हैं। अब अगला राज्य देखते हैं, जो नेक्स्ट राज्य है यहाँ पर, स्टेट है यहाँ पर, ये है हरियाणा। हरियाणा में देखते हैं कौन कौन सा नेशनल पार्क है जिससे आप लोग अच्छे से कनेक्ट कर पाए। तो हरियाणा पर नजर डालते हैं, उससे पहले आप लोग हरियाणा की लोकेशन आप लोग देख लीजिए। अगर हरियाणा की आप लोग लोकेशन देखेंगे तो आप लोग यहाँ पर नजर आएगा ये वाला पोर्शन। ठीक है, इधर आप लोग देखते हैं, थोड़ा और जूम कर लेते हैं यहाँ पर ताकि आप लोग अच्छे से देख सकें। ये हो गया हरियाणा। ठीक है, ऊपर आप लोग पंजाब देखेंगे, यहाँ पर आप लोगों को ये वाला एरिया पर्टिकुलर उत्तर प्रदेश नजर आएगा, थोड़ा नीचे जाएंगे तो राजस्थान नजर आएगा। तो कुछ बातें आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखते हैं। आइए पर्टिकुलर देखते हैं कि कौन कौन सा नेशनल पार्क आप लोगों को हरियाणा में नजर आएगा। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर, यह है कैलासर नेशनल पार्क, हरियाणा का नेशनल पार्क है। लोकेशन आप लोग देखते हैं यहाँ पर बॉर्डर पे ही है लगभग, जाकर आप लोग एक बॉर्डर एरिया आप लोग इसको देख सकते हैं जहां पर ये इसकी लोकेशन है। अगर कैलासर नेशनल पार्क के बारे में बात करें तो ये एडिसेंट है यहाँ पर कैलासर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के। ठीक है, तो ये यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगी। और यमुना नगर जो पर्टिकुलर एरिया है यहाँ पर, जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर हरियाणा का, वहां पर ये आप लोगों को प्रोटेक्टेड एरिया नजर आएगा। 2003 में इसको गठन किया गया था, यानी कि एस्टेब्लिशमेंट किया गया था। इंडियन लेपर्ड आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेंगे जो पाए जाते हैं। इसके अलावा बोथ जो कंटिगुअस देखने को मिलेगा, जो हम लोगों ने डिस्कस किया था, ये था सिम सिंबल बारह नेशनल पार्क, और इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में, और इसके अलावा हमने के लिए राजाजी नेशनल पार्क उत्तराखंड में, इसके साथ में आप लोग कनेक्टेड नजर आएगा, क्योंकि आप लोग देखते हैं ये बिल्कुल बॉर्डर पर है। तो ये भी दो बातें आप लोग जरूर याद रखिए, क्योंकि कई बार पूछ लिया जाता है कि कौन कौन से राज्य के कौन कौन से नेशनल पार्क कनेक्ट है किस किस के साथ में। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर है ये सुल्तानपुर नेशनल पार्क। लोकेशन आप लोग देखते हैं यहाँ पर, ये पर्टिकुलर लोकेशन है जहां पर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा।
अगर इसके बारे में इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आप लोगों के सामने रखी जाए तो ये कुछ बातें हैं यहाँ पर। सुल्तानपुर राष्ट्रीय वन्य जीव अभ्यारण्य, ठीक है, तो ये है यहाँ पर लोकेटेड कहां पर है, ये लोकेटेड है सुल्तानपुर, जो कि गुरुग्राम, जो कि गुड़गांव यहाँ पर देखने को मिल रहा है। आज के डेट में इसका नाम क्या है, गुरुग्राम, इसका नाम चेंज करके रख दिया गया है। स्टेब्लिश किया गया था 1989 में। और इसी के साथ में यहाँ पर यह है व्हाइट, ये है यहाँ पर व्हाइट थ्रोटेड किंगफिशर, ये याद रखिएगा यहाँ पर, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, जो कि पर्टिकुलर यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसके अलावा कई सारी माइग्रेटरी और भी बर्ड आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल सकती है, पर लेकिन इसके बारे में आप लोग जरूर याद रखिएगा। और अगर आप लोग दिल्ली आसपास वाले एरिया में रहते हैं तो लगभग 50 किलोमीटर आप लोगों को देखने को मिलेगा, यानी कि आप लोग आसानी से इसको विजिट कर सकते हैं, काफी अच्छी लोकेशन है। नेक्स्ट जो राष्ट्र, नेक्स्ट जो राज्य है हमारा, ये राज्य है यहाँ पर उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में देखते हैं कौन सा नेशनल पार्क है। यहाँ पर आप लोगों को एक ही नेशनल पार्क नजर आएगा। पहले उत्तर प्रदेश की लोकेशन आप लोग देखिए, ठीक है। ये यहाँ पर आप लोगों को पता होना चाहिए कि पर्टिकुलर एरिया कौन से के बारे में हम लोग बात करें। ये है यहाँ पर उत्तर प्रदेश, ठीक है। ये पर्टिकुलर एरिया आप लोग देखते हैं, कई सारे राज्य यहाँ पर आप लोगों को टच करते हुए नजर आएंगे। और उत्तर प्रदेश के बारे में इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन ये है कि कभी ना कभी आप लोगों ने सुना होगा उत्तर प्रदेश को मिनी इंडिया भी बोला जाता है। बहुत ह्यूज पॉपुलेशन यहाँ पर पाई जाती है और खासकर गंगा जो यहाँ से बहती है आप लोगों को देखने को मिलेगा। हिस्टोरिकल अगर बैकग्राउंड से आप लोग यहाँ पर कनेक्ट करना चाहेंगे तो जहां जहां पर भी रिवर फ्लो होती है मैक्सिमम जनता वहां पर आप लोगों को रहती है, उसके आसपास में नजर आएगी। तो ये हिस्टोरिकल लोकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप लोग देखते हैं। उत्तर प्रदेश में जो नेशनल पार्क है वो यहाँ पर अकेला एक ही नेशनल पार्क है और नेशनल पार्क का नाम क्या है, ये है दुधवा नेशनल पार्क। लोकेशन आप लोग देखते हैं यहाँ पर, ये यहाँ पर इंडो नेपाल यानी कि इंडिया और नेपाल के बॉर्डर पर आप लोगों को नजर आएगा, तो यहाँ पर इसलिए भी थोड़ी इंपॉर्टेंस इसकी बढ़ जाती है। जान लेते हैं कुछ इंटरेस्टिंग बातें इसके नेशनल पार्क के बारे में। तो वो क्या है, दुधवा नेशनल पार्क आप लोगों को ये टिहरी जो यहाँ पर देखने, वो टिहरी नहीं सॉरी तराई, ठीक है, तराई वाला जो उत्तर प्रदेश वाला रीजन है वहां पर देखने को मिलेगा। अगर बात करें नेपाल की तो नेपाल में भी जो मधेसी कम्युनिटी रहती है वो आप लोगों को तराई वाले रीजन में देखने को मिलेगी, तो उसी से कनेक्टेड आप लोग इसको बोल सकते हैं। इसको यहाँ पर नोटिफाइड किया गया था नेशनल पार्क के तौर पर 1977 में। और ब्राउन कलर का यहाँ पर हेयर यानी कि खरगोश आप लोगों को देखने को मिलेगा जो कि यहाँ पर पाया जाता है दुधवा नेशनल पार्क के अंदर में। अगला राज्य है हमारे लोगों के सामने ये है बिहार। बिहार के बारे में जान लेते हैं यहाँ पर कौन सा नेशनल पार्क है। उससे पहले आप लोग पहले एक बार लोकेशन देख लीजिए ताकि आप लोग अच्छे से कनेक्ट हो पाए कि पर्टिकुलर लोकेशन कहां पर है बिहार की, तब आप लोग देखिएगा ढंग से। ये देखिए यहाँ पर जूम कर कर देखते हैं यहाँ पर बिहार की लोकेशन, ये आप लोगों के सामने है बिहार, ठीक है। बिहार के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए, बिहार से ही निकालकर हम लोगों के द्वारा जो राज्य बनाया गया था झारखंड और छत्तीसगढ़ बनाया गया था, किससे निकालकर, मध्य प्रदेश से, और उसी तरीके से उत्तर प्रदेश से निकालकर बनाया गया था उत्तराखंड। तो ये कुछ बातें आप लोग जो याद रखिएगा। अब यहाँ पर बिहार पे फोकस डालेंगे। बिहार में जो आप लोगों को नजर आएगा ये ओनली एक नेशनल पार्क आप लोगों को देखने को मिलेगा। नाम क्या है, ये है वाल्मीकि नेशनल पार्क। ये भी लोकेशन आप लोग देखते हैं, इंडो नेपाल बॉर्डर पर आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगा इसकी लोकेशन। वाल्मीकि नेशनल पार्क के बारे में कुछ बातें जान लेते हैं यहाँ पर क्या क्या इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन है इस पर्टिकुलर नेशनल पार्क के बारे में जो कि लोकेटेड है बिहार में। वाल्मीकि नेशनल पार्क टाइगर रिजर्व और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी लोकेटेड है कहां पर? यह इंडो नेपाल बॉर्डर में आप लोगों को नजर आएंगी। और साथ में ही आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन क्या है, यह है वेस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट। देखिए चंपारण डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें यहाँ पर काफी फेमस है। अगर आप लोग हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखकर चलेंगे यहाँ पर महात्मा गांधी जी के बारे में आप लोगों को याद आ जाता होगा जब भी चंपारण डिस्ट्रिक्ट, जब भी चंपारण के बारे में बात की जाती है तो, तो इसके बारे में आप लोग जरूर याद रखिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस हो जाती है चंपारण डिस्ट्रिक्ट की। ओके, इसके अलावा यहाँ पर जो रिवर आप लोगों को नजर आएगी यह है गंडक रिवर और स्टेब्लिश किया गया था यहाँ पर 1989 में। अगर बात करें यहाँ पर पर्टिकुलर जो यहाँ पर लोकेशन मैंने आप लोगों को बताई थी और एक जानवर के बारे में बात करें तो यह है ब्लू बुल, यानी कि जिसको यहाँ पर नील गाय भी आप लोग बोलते हैं। काफी खेती को यहाँ पर बर्बाद कर देती है ये, जब एक झुंड में चलती हैं आसपास वाले एरिया को तहस नहस करके रख देती हैं। तो ये कुछ एरिया है यहाँ पर जिसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। हम थोड़ा मैप में निहार लेते हैं। ये आप लोग देखते हैं ये इंडिया का मैप हो गया। थोड़ा सा इसको जूम करके अगर आप लोगों को दिखाया जाए तो आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा ये पर्टिकुलर एरिया मिजोरम, ये आप लोगों को यहाँ पर देख सकते हैं। ये थोड़ा और जूम करके इसको देखेंगे तो आप लोग यहाँ पर समझ पाएंगे इसको। ये यहाँ पर देखिए, ये जो एरिया रेड रेड लाइन आप लोगों को बैकग्राउंड में दिख रही होगी, ये जो कॉर्नर पे, ये है मिजोरम वाला एरिया। तो इस पे आज की डेट में फोकस करने वाले हैं। कैपिटल क्या हो गई? कैपिटल है यहाँ पर आइजोल। ओके, तो इसमें देखते हैं कौन कौन से नेशनल पार्क जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो जो फर्स्ट है यहाँ पर ये है मुरलिन नेशनल पार्क। आप लोगों को लोकेशन यहाँ पर देख सकते हैं, पर्टिकुलर लोकेशन आप लोगों के सामने है। ये देखिए यहाँ पर म्यांमार के बॉर्डर पर आप लोगों को लगभग यहाँ पर ये नजर आएगा। इसके अलावा कई तरीके के आप लोगों को यहाँ पर फ्लोरा और फ्यूना देखने को मिलेंगे। देख सकते हैं यहाँ पर पशु और पक्षी कई तरीके यहाँ पर पाए जाते हैं। Wild life air Murlen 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 national park, ठीक है, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। अलग अलग तरीके के यहाँ पर पशु पक्षियां पाए जाते हैं। इसके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन भी देख लेते हैं क्या क्या है आप लोगों के सामने। लोकेटेड तो आप लोग देख ही सके हैं कि यहाँ पर कहां पर इसकी लोकेशन है। वैसे जो पर्टिकुलर एरिया है वहां पर ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। यह है डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें तो चंपाई डिस्ट्रिक्ट हो गया यहाँ पर, और हिल की बात करें तो चिन हिल, ठीक है, तो ये पर्टिकुलर यहाँ पर देखने को मिलेगा। और बॉर्डर लोकेशन क्या है यहाँ पर, म्यांमार। नेशनल पार्क इसको डिक्लेयर किया गया था 1991 में। इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है ये, कुछ आप लोग याद रखते हैं क्योंकि स्टेट के सामने नेशनल पार्क मैच करने के लिए कई बार आते हैं, चाहे आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, यूपीएससी, एसएससी या फिर बैंकिंग की तैयारी, तो आप लोगों से कई बार पब्लिक सर्विस कमीशन में तो डायरेक्ट पूछा जाता है कि इस नेशनल पार्क को कौन सी कौन से स्टेट में पड़ता है, तो मैच करने के लिए आता है, खासकर अगर कोई न्यूज में हो तो। नेक्स्ट नेशनल पार्क देखते हैं यहाँ पर, नाम थोड़ा अटपटा सा है पर आप लोगों को पता होना चाहिए। बात की जा रही है फांगपुई नेशनल पार्क के बारे में। लोकेशन आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, पर्टिकुलर जो लोकेशन आप लोग ये देखें यहाँ पर, ये भी बिल्कुल बॉर्डर पर आप लोगों को यहाँ पर नजर आ रहा होगा। और अगर इसके बारे में आप लोग देखें यहाँ पर, ये है Phawngpui blue mountain national park. ये यहाँ पर माउंटेन भी है, ब्लू माउंटेन जिसका नाम है, उसमें आप लोगों को नेशनल पार्क नजर आ रहा होगा। तो इसके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन है आप लोगों के सामने। और अगर बात करें यहाँ पर फांगपुई नेशनल पार्क के बारे में, तो आप लोगों को ये भी इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए कि कई बार ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि दूसरे नाम से पुकार लिया जाता है। जैसे प्रीलिम्स सबका आपके बारे में देखा होगा, उसमें क्या था कि कुछ ऐसे नाम थे जो कि आप लोगों को पता नहीं होगा, फेमस नाम नहीं थे, जो लोकल नाम थे उनसे भी क्वेश्चन आए हुए थे। तो फांगपुई नेशनल पार्क को यहाँ पर Phawngpui blue mountain national park भी बुलाया जाता है, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। इसके अलावा ये मिजोरम में आप लोगों को साउथ ईस्ट में देखने को मिलेगा। नियर किसके है ये? ये है बर्मा, जो कि म्यांमार आप लोगों को पता है, म्यांमार का पुराना नाम है ये, जो पड़ोसी देश है हमारा, इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। स्टेब्लिशमेंट किया गया था 1992 में। तो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप लोगों को ऐसे क्वेश्चन नॉर्मली देखने को मिल ही जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा स्टेट है, यह है आसाम। थोड़ा मैप में पहले देख लेते हैं, फिर आप लोग ढंग से समझ पाएंगे। तो जिस तरीके से यहाँ पे हम लोगों ने पहला स्टेट किया, इसी तरीके से अब आसाम के बारे में जानेंगे। ये आप लोग देखते हैं आसाम, ठीक है ना, पर्टिकुलर एरिया आप लोगों के सामने यहाँ पर। तो नॉर्थ ईस्ट वाला हमारा एरिया है, आप लोगों को location पता होनी चाहिए, क्योंकि जब भी मैं आप लोगों को चाहे करंट अफेयर की वीडियो ले लो चाहे क्वेश्चन की, हमेशा मैप दिखा के इसलिए पढ़ाता हूँ ताकि आप लोग अच्छे से उसको कनेक्ट कर सकें। तो देखते हैं एक एक करके नेशनल पार्क कौन कौन से हैं आसाम में। तो फर्स्ट नेशनल पार्क है यहाँ पर, यह है मानस नेशनल पार्क। location आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये आप लोगों के सामने location है यहाँ पर जो पर्टिकुलर मानस नेशनल पार्क के बारे में, और इसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन आप लोगों के सामने है। यहाँ पर आप लोगों के सामने जो बातें की जा रही हैं, आप लोगों को पता होना चाहिए कि ये UNESCO natural world heritage site का भी एक पार्ट है यहाँ पर, ठीक है। ये इस तरीके का जहां भी आप लोगों को ये पता चलेगा ना कि यूनेस्को से रिलेटेड कोई भी पार्क, नेशनल पार्क आप लोगों को नजर आएगा, वो आप लोग जरूर याद रखेगा। उसके ऊपर तो दो तीन स्टार लगा लीजिएगा, उससे जरूर क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन सा यूनेस्को का यहाँ पर नेशनल पार्क या पार्ट है उसका। इस तरह क्वेश्चन बहुत बार आते हैं। प्रोजेक्ट टाइगर या फिर एलिफेंट आप लोगों को रिजर्व यहाँ पर देखने को मिलेगा, एक बायोस्फीयर रिजर्व भी है, तो काफी फेमस एरिया आप लोग इसको बोल सकते हैं। स्टेब्लिश किया गया था कब? 1990 में, ठीक है, 1990 में इसको स्टेब्लिश किया गया था। क्वेश्चन है आप लोगों के लिए यहाँ पर एक, प्रोजेक्ट टाइगर हमारी कंट्री में कब स्टार्ट किया गया था? नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट नेशनल पार्क है यहाँ पर, ये डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क। इसके बारे में भी आप लोगों को पता होना चाहिए। location आप लोगों के सामने है यहाँ पर, इसके बारे में देखते हैं क्या क्या बातें हैं हम लोगों के सामने। देखिए यहाँ पर जो ये नेशनल पार्क है डिब्रू डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क, ये आसाम में है, ये आप लोगों को बता चुका हूं। इसके अलावा बायोस्फीयर रिजर्व जुलाई 1997 में ये देखने को मिलेगा और नेशनल पार्क स्टेब्लिश किया था यहाँ पर 1999 में, ठीक है। तो कुछ बातें हैं आप लोगों को मैच करने को आए, हालांकि ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पर हल्का सा आइडिया आप लोगों को यहाँ पर होना चाहिए। जब कवर करके चल रहे हैं तो सारी चीजें कवर करके चलेंगे। आगे बढ़ते हैं। मोस्ट फेमस नेशनल पार्क अगर कोई पूछे आप लोगों से कौन है यहाँ पर आसाम में, तो यह है काजीरंगा नेशनल पार्क। इसके ऊपर भी आप लोग स्टार लगा लीजिए, काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। location आप लोगों के सामने यहाँ पर काजीरंगा आसाम ही आप लोग देखते हैं यहाँ पर, कैपिटल हो गई गुवाहाटी, तो हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं। आगे अगर इसके बारे में आप लोगों को देखने को मिले तो यहाँ पर क्या क्या बातें हैं। सबसे पहले राइनोज के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। राइनोज के लिए काफी फेमस है ये, जिसको बोलते हैं ना कि एक सींग वाला गेंडा बोला जाता है नॉर्मली, ये आप लोग याद रख सकते हैं। यहाँ पर बहुत ज्यादा पोचिंग भी देखने को मिलती है, मतलब ये जो इनके सींग काटे जाते हैं वो बेचे जाते हैं मार्केट में, इसकी वजह से भी बहुत सारी प्रॉब्लम यहाँ पर निकल कर आती है। और खासकर बॉर्डर देश है बांग्लादेश, तो वहां पर भी पोचिंग बहुत ज्यादा होती है, तो इसलिए यहाँ पर काफी सिक्योरिटी भी आप लोगों को देखने को मिलती है इन सब चीजों की वजह से, तो इसलिए कई बार न्यूज में रहता है ये। तो दो इंपॉर्टेंट और सबसे ज्यादा क्या बात है यहाँ पर, एक तो वर्ल्ड के जो टू थर्ड राइनोज है वर्ल्ड में, जो वन सींग वाले यहाँ पर गेंडे आप लोगों के सामने है, ये यहाँ पर वर्ल्ड के जो टू थर्ड है यहाँ पर पाए जाते हैं। पहली बात। दूसरी बात क्या जो पूछी जा सकती है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है ये, ठीक है। तो दोनों ही इंपॉर्टेंट है, स्टेब्लिश किया गया था 1908 में अंग्रेजों के टाइम पर, ठीक है ना। तो अंग्रेजों के जमाने के जेलर हैं ये, <laughs> याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है यहाँ पर यह है नामेरी नेशनल पार्क। ये आप लोग location देख सकते हैं यहाँ पर, ये पर्टिकुलर location यहाँ पर हो गई। इसके बारे में भी कुछ इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आप लोगों को पता होनी चाहिए। अगर बात करें यहाँ पर तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा हिमालय जो यहाँ पर, जो हिमालय का फुटहिल वाला रीजन है वहां पर आप लोगों को ये नजर आएगा आसाम में। डिक्लेयर किया गया था यहाँ पर रिजर्व फॉरेस्ट, कब ये किया गया था? 17 अक्टूबर 1978। और यहाँ पर यह ये है इब इसबिल, ठीक है। तो ये यहाँ पर आप लोगों को एक पक्षी नजर आएगा जो कि पर्टिकुलर location का होने होता है, पर्टिकुलर एरिया में क्या फेमस है, तो ये आप लोग देखते हैं। एक डिफरेंट तरीके का थोड़ा पक्षी है, पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट और आस, नेक्स्ट आसाम का देखते हैं यहाँ पर नेशनल पार्क, ये है Orang national park. Particular location आप लोगों के सामने है यहाँ पर। इसके बारे में दो तीन इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आप लोगों को पता होना चाहिए। क्या क्या है ये, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर इसके दो नाम है। ओरांग नेशनल पार्क इसको बुलाया जाता है राजीव गांधी ओरांग नेशनल पार्क के नाम से भी, तो दो नाम है, पता होना चाहिए। नेक्स्ट जो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है ये है ब्रह्मपुत्रा रिवर। ब्रह्मपुत्रा रिवर के नॉर्थ बैंक पे आप लोगों को ये देखने को मिलेगा, ओके, आसाम में। स्टेब्लिश किया गया था एज ए सेंचुरी 1985 में और इसके बाद इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया था यहाँ पर 1999 में, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। चलिए एक क्वेश्चन यहाँ पर आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग हो सकता है। अगर आप लोग हिस्ट्री से थोड़ा इंटरेस्ट रखते हो तो आप लोगों को पता होगा तेरह अप्रैल हमारी कंट्री में किसी चीज के लिए काफी फेमस है, मतलब काफी कुछ गलत आप लोग बोल सकते हैं हुआ था इस टाइम पे हमारी कंट्री में। आप लोगों को ये बताना है क्या हुआ था हिस्ट्री में तेरह अप्रैल को, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्टेट है यहाँ पर आप लोगों के सामने, ये है अरुणाचल प्रदेश। पहले एक बार इसको मैप में निहार लेते हैं, फिर आप लोगों के लिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखते हैं कि अरुणाचल प्रदेश में कौन सा फेमस नेशनल पार्क है। ये आप लोग देखिए यहाँ पर, ये हो गया ऊपर अरुणाचल प्रदेश, ठीक है ना। ये वही अरुणाचल प्रदेश है जिसको चाइना बोलता है कि हमारा पार्ट है, ठीक है। काफी फेमस भी है, आप लोगों को पता होना चाहिए, क्योंकि चाइना कई बार ये बोलता है कि यहाँ के जो भी लोग रहते हैं उनको चाइना में आने के लिए वीजा की जरूरत नहीं है, वो इन्हीं की कंट्री के लोग हैं। तो ऐसी भी बातें हरकतें कई बार चाइना के द्वारा की जाती है, वो खुश होता है ये बातें बोल बोल के, वो अपनी जगह सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर है ये मौलिंग नेशनल पार्क, इसके बारे में आप लोगों को हल्का सा आइडिया होना चाहिए। location पहले देख लीजिए, अरुणाचल प्रदेश की location होगी यहाँ पर। ऊपर आप लोगों को पता है तिब्बत आज के डेट में जो कि चाइना का पार्ट है, वो आप लोगों को location यहाँ पर देखने को मिलेगी। कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर इसके बारे में। अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। इसके अलावा मौलिंग नेशनल पार्क और दिबांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दोनों लोकेटेड है यहाँ पर। किसके अंदर? दिबांग, यह है दिबांग बायोस्फीयर रिजर्व, इसके अंदर एक तो फुल्ली और एक पार्शियली इसका पार्ट आप लोगों को नजर आएगा। स्टेब्लिश किया गया था कब? 1986 में। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये क्या नाम है, इस पक्षी को अगर आप लोग पहचानते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में इसका नाम लिखिए आप लोग, ठीक है। तो आप लोगों को पता होना चाहिए कम से कम, क्योंकि काफी फेमस है और कई सारे स्टेट ऐसे हैं जो कि मानते भी हैं, इसके नाम पे फेस्टिवल भी सेलिब्रेट किया जाता है। आप लोगों को अगर पता होगा, अगर आप लोग क्वेश्चन की वीडियो भी सुन रहे होंगे या फिर नैनो मैगजीन, उसमें भी मैं कई बार इसके बारे में बता चुका हूँ। तो देखते हैं कितना आप लोग ध्यान से सुनते हैं। आगे बढ़ते हैं। अच्छा ऐसा करो आप लोग वीडियो को यहीं पे पॉज करके अभी इसका नाम बताओ पहले, <laughs> क्योंकि आगे फिर मैं इसको डिस्कस करूंगा एक जगह और इसका नाम आएगा वहां पर मैं इसके बारे में बताऊंगा आप लोगों को। अभी आप लोग बताइए नीचे कमेंट बॉक्स में वीडियो को पॉज करके, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है यहाँ पर यह है नामदफा नेशनल पार्क। इसके बारे में आप लोगों ने सुना होगा, ये काफी न्यूज में भी रहता है कई सारे रीजन की वजह से, वो बाद में डिटेल में डिस्कस करूंगा। आप लोगों ने बचपन में खेला होगा छुपन छुपाई, आइस स्पाइस जिसको बोलते हैं, उसे बोलते हैं धप्पा, उसके हिसाब से नाम याद रखिएगा यहाँ पर, ठीक है। कहां पर पड़ता है? ये पड़ता है अरुणाचल प्रदेश में। तो फेमस किस लिए है, थोड़ा उस पर नजर डालते हैं अभी यहाँ पर। ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर ईस्टर्न हिमालय बायोडाइवर्सिटी की बात करें तो एक हॉट हॉट स्पॉट आप लोगों को ये नजर आएगा। इसके अलावा इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट नेशनल पार्क है। इसके अलावा हिमालय जो ईस्टर्न हिमालय का सब रीजन है वहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसको रिकॉग्नाइज किया गया है कि सबसे रिचेस्ट बायोडाइवर्सिटी इन इंडिया, ठीक है, ये भी है यहाँ पर स्टेब्लिश किया गया था 1974 में। इसके अलावा उड़ने वाली गिलहरी ये आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगी। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है कि उड़ने वाली गिलहरी नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन में किस पर्टिकुलर एरिया में पाई जाती है, तो यह अरुणाचल प्रदेश का नामधप्पा नेशनल पार्क, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर यह है पाके टाइगर रिजर्व, और ये काफी फेमस भी था और प्रीलिम्स में आप लोगों ने क्वेश्चन भी देखा होगा पाके टाइगर रिजर्व के बारे में, अलग अलग नाम से पुकारा जाता है। देखते हैं इसके बारे में इंफॉर्मेशन जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। पहला है यहाँ पर पाके टाइगर रिजर्व या पखुई टाइगर रिजर्व के नाम से भी इसको पुकारा जाता है। तो दोनों नाम में से किसी भी नाम से पूछा जा सकता है। लोकेशन क्या है? अरुणाचल प्रदेश। और देखिए कोई ना कोई अगर किसी न किसी रीजन से न्यूज में होगा ना, वो आप लोगों से नेशनल पार्क या ऐसी चीजें पूछी जाएंगी। जिस तरीके से आप लोग देखते हैं इसको इंडिया में नेशनल बायोडाइवर्सिटी अवार्ड 2016 दिया गया था, इसीलिए यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा ये न्यूज में था। और वो किस लिए दिया गया था? क्योंकि कंजर्व करने के लिए ये हॉर्नबिल जिसके बारे में आप लोगों से पूछा था, इसको कंजर्व करने के लिए, क्योंकि एक थ्रेटन स्पीसीज है यहाँ पर, इसको किस तरीके से कंजर्व किया जा सकता है उसके लिए प्रोग्राम चलाए गए थे और ये यहाँ पर स्टेब्लिश किया गया था एज ए टाइगर रिजर्व। कब? ये 1966 में, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग याद रखते हैं, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। हॉर्नबिल के बारे में जरूर याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछे जाते हैं डायरेक्ट। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्टेट है हमारा नागालैंड। पहले मैप में इसको निहार लेते हैं, कहां पर लोकेशन आप लोग यहां पर देख लीजिए नागालैंड की, तब आप लोगों को देखने को मिलेगा यहां पर ये पर्टिकुलर लोकेशन। तो यहाँ पर देखिए अलग अलग स्टेट आप लोगों को कवर करा रहा हूं, तो थोड़ा सा ध्यान से दीजिएगा। जिसकी जिसको थोड़ा सा भी डाउट लग रहा है वीडियो को पॉज करके पीछे जाके फिर से देखिएगा, फिर से आगे आ सकते हैं, क्योंकि आपके हाथ में पूरा रिमोट कंट्रोल है, जहां पर चाहे रोक सकते हैं, जहां पर चाहे आप लोग चीजों को जाकर सर्च कर सकते हैं। तो सारी चीजें आप लोगों के हाथ में है। तो यही सबसे बड़ा फायदा होता है यूट्यूब पर पढ़ने का, सब चीजें आप लोगों के हाथ में अपने हिसाब से आप लोग कर सकते हैं चीजों को, ठीक है। तो ये देखिए पर्टिकुलर लोकेशन, रेड रेड ये लाइन नजर आ रही होगी आप लोगों को, ये है पर्टिकुलर लोकेशन नॉर्थ ईस्ट वाले एरिया में नागालैंड की। बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट नेशनल पार्क देखते हैं, नाम है इतांकी नेशनल पार्क। ये नेशनल पार्क आप लोग यहाँ पर पर्टिकुलर रीजन आप लोग देखते हैं, यहाँ पर ये नजर आएगा। इसके बारे में थोड़ी बातें जानते हैं, क्या क्या यहाँ पर बातें, इंफॉर्मेशन क्या क्या इंपॉर्टेंट। इतांकी नेशनल पार्क आप लोगों को नजर आएगा नागालैंड में, पीरन डिस्ट्रिक्ट में। इंपॉर्टेंट क्या इंफॉर्मेशन यहाँ पर आप लोगों के लिए हो सकती है, ये है यहाँ पर नतांग की। इतांग की जो वर्ड यहाँ से ड्राइव किया गया है ये नतांग की वर्ड से ड्राइव किया गया है, और नतांग की वर्ड ये है जीमी डायलेक्ट, ये एक लैंग्वेज है जो कि यहाँ पर जिलियांग रोंग जो ट्राइब है यहाँ पर, इनकी लैंग्वेज है जिससे यहाँ से वर्ड निकल कर आता है और जिसके बेस पर यहाँ पर ये नतांग की नेशनल पार्क का नाम पड़ा है, ठीक है। तो ये थोड़ी हिस्ट्री है जो आप लोगों के यहाँ पर पता होनी चाहिए, क्योंकि कई बार पूछ लिया जाता है कि किस पर्टिकुलर वर्ड को कहां से ड्राइव किया गया है, तो ये है यहाँ पर नतांग की, जिससे इतांग की नेशनल पार्क का नाम निकल कर आता है। ओके, आइए अब आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट स्टेट है यहाँ पर मणिपुर, इसके बारे में जानते हैं थोड़ा। पहले आप लोग लोकेशन निहार लीजिए, ये पर्टिकुलर लोकेशन आप लोग देखिए जो यहाँ पर मणिपुर है, ये आप लोगों को यहाँ पर ये पर्टिकुलर एरिया, ये देखिए मणिपुर, ठीक है। ये हो गया म्यांमार, जो बर्मा आप लोगों को पुराना नाम है इसका, यहाँ पर बॉर्डर बॉर्डर एरिया है ये, इसके बारे में देखते हैं। और मणिपुर के नाम से आप लोगों के नाम, मणिपुर का जब भी नाम लेते हैं तो मैरी कॉम आप लोगों के माइंड में एकदम आना चाहिए, काफी शानदार प्लेयर है बॉक्सिंग की, आप लोगों को पता ही होगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर है ये है केबुल लैमजो नेशनल पार्क। स्टार लगा लीजिए जितने लगा सकते हैं, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। आखिर क्वेश्चन क्यों पूछा जाता है वो आप लोगों को अभी देखने को मिलेगा। ये है यहाँ पर केबुल लैमजो नेशनल पार्क, इसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए क्योंकि only floating national park in the world, ठीक है। ये है यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। स्टैब्लिश किया गया था यहाँ पर 28 मार्च 1977 में। ये कई बार पूछा जा चुका है, पर्टिकुलर स्टेट का भी नाम आप लोगों से पूछ लेते हैं तो फेमस है काफी, लोकेशन आप लोग देखते हैं यहाँ पर, हल्का सा आइडिया होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर यह सिरोही नेशनल पार्क, पता होना चाहिए, ज्यादा कोई ऐसी खास इंफॉर्मेशन नहीं है, हल्का सा लोकेशन आप लोग देखते हैं, ये लोकेशन आप लोगों के सामने है। इसकी बात की जाए तो नेशनल पार्क कहां पर है, मणिपुर में, और स्टेब्लिश किया गया था 1982 में। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर मेघालय नेशनल पार्क। लोकेशन थोड़ा मैप में देखते हैं तब आप लोग अच्छे से यहाँ पर कनेक्ट कर पाएंगे। लोकेशन जरूर देखा कीजिए, ठीक है ना, इसी पर्टिकुलर रीजन के बारे में आप लोगों से पूछा जा सकता है। ये देख सकते हैं यहाँ पर मेघालय, ठीक है, लोकेशन आप लोगों के सामने है, जो रेड वाला एरिया है ये सारा मेघालय वाला एरिया है। अब जानते हैं कि कौन सा नेशनल पार्क है यहाँ पर। नेक्स्ट यहाँ पर ये है बालपाक्रम नेशनल पार्क, इसके ऊपर भी आप लोग स्टार लगा लीजिए क्योंकि इससे भी क्वेश्चन निकल कर आता है। क्वेश्चन क्या है वो आप लोगों को अभी देखने को मिलेगा। पर्टिकुलर लोकेशन पहले आप लोग देख सकते हैं, लोकेशन ये आप लोगों के सामने है, ठीक है। बालपाक्रम नेशनल पार्क कहां पर है पहले तो ये पता होना चाहिए, मेघालय। इंपॉर्टेंट किसके लिए, बार्किंग डियर, कुत्ते की तरह भौंकता है ये वाला हिरन आप लोगों के सामने जो है यहाँ पर। इसके अलावा जो कैट होती है यहाँ पर, जो बिल्लियां पाई जाती हैं वो यहाँ पर गोल्डन कलर की पाई जाती हैं, सोने के कलर की। तो इन दो चीजों के लिए काफी फेमस नेशनल पार्क है, ओके। इसके अलावा इनॉग्रेटेड किया गया था इसे 27 दिसंबर 1987 में, ये भी आप लोग हल्का सा आइडिया होना चाहिए। पर लेकिन ये जो दो बातें हैं ये जरूर आप लोगों को पता होना चाहिए। और एरिया कौन सा है, ये है गायरो हिल। आप लोगों ने सुना होगा कि जो पर्टिकुलर एरिया में जहां पर बहुत ज्यादा बारिश होती है तो गायरो जैंता, इन सबके बारे में आप लोगों ने सुना होगा, खासी गायरो जैंता तीनों जो हिल है, इसी के पास में आप लोगों को पता होगा चेरापूंजी, ठीक है, जहां पे सबसे ज्यादा वर्ल्ड में बारिश होती है, तो वही पर्टिकुलर एरिया के बारे में बात कर रहा हूं, ओके। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पर यह नोकरेक नेशनल पार्क, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर भी आप लोग स्टार लगा लीजिए। इंपॉर्टेंट क्यों है वो आप लोगों को अभी देखने को मिलेगा। पहले पर्टिकुलर लोकेशन देखिए, उसके बारे में आगे देखते हैं। बात की जा रही है यहाँ पर नोकरेक नेशनल पार्क के बारे में, क्यों? क्योंकि नाइन ये यहाँ पे देखने को मिलेगा, इसको यूनेस्को में एडिट किया गया था इसको एज ए बायोस्फीयर रिजर्व। तो यूनेस्को का अगर पार्ट है कोई तो आप लोगों को उसके बारे में पता होना चाहिए। और हॉट स्पॉट बायोडाइवर्सिटी, बायोडाइवर्सिटी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। स्टेब्लिश किया गया था 1986 में। और वेस्टर्न जो गायरो हिल है वहां पर पर्टिकुलर आप लोगों को यहाँ पर इसकी लोकेशन देखने को मिलेगी।
नेक्स्ट स्टेट है आप लोगों के सामने, ये है सिक्किम। पहले आप लोग थोड़ा सा मैप में निहार सकते हैं, ये देख सकते हैं यहाँ पर सिक्किम हो गया। थोड़ा सा जूम करके अगर आप लोगों को दिखाया जाए, ये देखिए ये पर्टिकुलर जो रेड बाउंड्री है आप लोगों के सामने, ये है सिक्किम। सिलीगुड़ी कॉरिडोर, कई बार आप लोगों ने सुना होगा चिकन नेक के बारे में, जो कि काफी कम एरिया है और ये काफी भूटान का जो यहाँ पर जो साइड वाला एरिया सिक्किम और भूटान के बीच में काफी फेमस डोकलाम सेक्टर, जिसके आमने सामने खड़ी थी यहाँ पर इंडिया और चाइना की आर्मी, ये वही पर्टिकुलर एरिया है। तो हल्का सा आइडिया होना चाहिए, न्यूज में भी कई बार रहता है। इसकी जो वैली है, हाँ जो ये वैली है यहाँ पर जो सिक्किम और भूटान के बीच में, इसका नाम आप लोग बता सकते हैं, क्योंकि मैंने जब आप लोगों को डिस्कस करता था नैनो मैगजीन वाली वीडियो, उसमें मैंने बहुत बार ये डिस्कस किया टॉपिक, तो इसके बारे में आप लोग बता सकते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर यह कंचनजंगा नेशनल पार्क। इसके ऊपर भी आप लोग कई सारे स्टार लगा लीजिए, काफी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। जिनके ऊपर मैंने आप लोगों को स्टार लगाने के लिए बोला है ना, वो थोड़ा सा आप लोग ढंग से ध्यान देकर चलिएगा, क्योंकि उससे आप लोगों को क्वेश्चन पूछने के ज्यादा चांसेस हैं। तो बात करते हैं यहाँ पर इसको कंचनजुंगा बोला जाता है या फिर जुंगा, दोनों एक ही तरीके से प्रोनाउंस किया जाता है, वैसे हल्का सा डिफरेंस स्पेलिंग में है। यहाँ पर एक बायोस्फीयर रिजर्व है। इसके अलावा नेशनल पार्क आप लोगों को नजर आएगा और इसके अलावा यहाँ पर आप लोगों के लिए जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है वो है ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट, ठीक है। इसको लिस्ट किया गया लेटेस्ट अभी 2016 में, किसके लिए? मिक्स्ड हेरिटेज साइट, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। मिक्स का मतलब क्या होता है? मिक्स का मतलब होता है यहाँ पर दोनों तरीके से नेचुरल और कल्चरल जो इंपॉर्टेंस होती है वो दोनों तरीके की बातें जब किसी पर्टिकुलर हेरिटेज साइट में आ जाती है तो उसको मिक्स्ड हेरिटेज साइट बुलाते हैं। ये यहाँ पर फर्स्ट इंडिया की मिक्स्ड हेरिटेज साइट है, ठीक है, इसलिए भी थोड़ा इसकी इंपॉर्टेंस ज्यादा है। तो ये कुछ बातें हैं जो आप लोगों से पूछी जा सकती हैं, तो हल्का सा आइडिया इसके बारे में आप लोग लग सकते हैं। ये यहाँ पर पर्टिकुलर एरिया हो गया, ठीक है, जिसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। और नेक्स्ट आप लोग थोड़ा सा हल्का सा ये भी याद रख सकते हैं, यहाँ पर माउंटेन कंचनजंगा का नाम आप लोगों ने सुना होगा, यहाँ पर गौचला पास भी है, इसका भी नाम आप लोग याद रखते हैं, ये भी आप लोगों को यहीं पर ही नजर आएगा। ये है यहाँ पर राजस्थान। तो राजस्थान के बारे में भी जानते हैं और इसको यहाँ पर आगे लेकर चलते हैं। तो राजस्थान को पहले एक बार आप लोग मैप में निहार लीजिए ताकि आप लोग इसको अच्छे से कनेक्ट कर सकें। तो ये हो गई हमारी प्यारी पृथ्वी, हमारी प्यारी पृथ्वी में ही हो गया हमारा प्यारा भारत बीचों बीच। इसको थोड़ा जूम करके आप लोग देखोगे तो आप लोग यहाँ पर राजस्थान नजर आएगा। ये आप लोग देखते हैं राजस्थान वाला एरिया देख सकते हैं यहाँ पर। तो आज इस पोर्शन पर हम लोग कवर करने वाले हैं और खासकर इंटरनेशनल बाउंड्री भी आप लोग यहाँ पर नजर आएगी जो कि पाकिस्तान के साथ में कनेक्ट है। चलिए यहाँ से एक क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लेता हूँ, राजस्थान को कितने स्टेट टच करते हैं, स्टेट की कौन कौन से स्टेट की बाउंड्री टच करती है, ये कमेंट बॉक्स में आप लोग क्वेश्चन का आंसर दीजिए। बाकी देखते हैं अभी यहाँ पर राजस्थान के बारे में जानते हैं। तो राजस्थान आप लोगों को पता है मरुस्थल यानी कि रेगिस्तान के लिए काफी फेमस है हमारी कंट्री में, तो एक इसके बारे में भी आप लोगों का आइडिया होना चाहिए। तो आज का पहला जो नेशनल पार्क है उस पर नजर डालते हैं। पहला नेशनल जो पार्क निकल के यहाँ पर आ रहा है, तो बात की जा रही है दर्रा नेशनल पार्क के बारे में। तो सबसे पहले आप लोगों को location पता होनी चाहिए। ये देख सकते हैं location आप लोगों के सामने यहाँ पर मैप में। तो इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें जानते हैं नेशनल पार्क के बारे में। सबसे पहले ये बनाया कब गया था, स्टेब्लिश कब किया गया था, तो 2004 में इसको स्टेब्लिश किया गया था और इसके अंदर आप लोगों को तीन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी नजर आएंगी। पहला क्या है यहाँ पर, पहला है दर्रा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, दूसरा है चंबल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और तीसरा है जवाहर सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो क्वेश्चन आप लोगों से डायरेक्ट ये भी पूछा जा सकता है कि जो दर्रा नेशनल पार्क है उसके अंदर कितनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आती है, तो तीन आप लोगों को नाम दे दिए जाएंगे और चौथा आप लोगों को ये दिया जाएगा नाम कि कौन सा नहीं है यहाँ पर। तो ऐसे भी क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है, तो हल्का सा आप लोग इसके बारे में आइडिया रख सकते हैं। तो यहाँ पर तीन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आप लोगों को देखने को मिलेगी और जो स्टैब्लिश किया गया था इसको 2004 में स्टैब्लिश किया गया था। पहले इसका नाम राजीव गांधी नेशनल पार्क रखा गया था, पर लेकिन बाद में इसको चेंज कर दिया गया भारतीय जनता पार्टी के द्वारा। तो ये भी एक फैक्ट है जो आप लोग यहाँ पर आइडिया रख सकते हैं। बाकी आप लोग देखते हैं यहाँ पर ये एशियाटिक लाइन लायन हो गया, यहाँ पर कई सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगा, किसी पर्टिकुलर एरिया में पाई जाती हैं, तो ये भी आप लोग यहाँ पर इससे कनेक्ट कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट कौन सा है यहाँ पर। नेक्स्ट है यहाँ पर यह है डेजर्ट नेशनल पार्क। लोकेशन आप लोग देखते हैं, ये होगी पर्टिकुलर लोकेशन। इसके बारे में आप आगे जानते हैं क्या क्या बातें हैं। और अगर लोकेशन की बात आप लोग ध्यान से थोड़ा देखें तो आप लोग देखते हैं यहाँ पर साइड में पाकिस्तान हो गया और ये वाला जो एरिया है यहाँ पर इसको जैसलमेर बुलाया जाता है। तो जैसलमेर वाला रीजन हो गया और यहाँ पर इस रीजन में आप लोगों को देखने को मिलेगा हमारी कंट्री का जो थार डिजर्ट है वो भी आप लोग यहाँ पर नजर आएगा, यानी कि जो मरुस्थलीय एरिया है यहाँ पर थार डेजर्ट वाला वो आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो उसमें ये नेशनल पार्क है और खासकर आप लोग यहाँ पर इसके बारे में ये पता होना चाहिए कि काफी बड़ा नेशनल पार्क है ये एरिया वाइज अगर आप लोग इसको देखेंगे तो इस पर्टिकुलर एरिया को, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पर इसके बारे में, तो इसके बारे में जो जिक्र किया जा रहा है अगर देखेंगे आप लोग यहाँ पर तो सैंड दून आप लोग यहाँ पर नजर आएगा, लगभग 20% जो नेशनल पार्क होता है उसका। डेजर्ट जो नेशनल पार्क है ये one of the largest national park है जिसको स्टेब्लिश किया गया था 1981 में, यहाँ पर इसको स्टेब्लिश किया गया था। तो पर्टिकुलर एरिया का, काफी आप लोग को देखने को मिलेगा यहाँ पर। अलग अलग तरीके की जो माइग्रेटरी बर्ड होती है, जैसे यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिला टाउन ईगल, यहाँ पर ये बाज आप लोगों को देखने को मिल रहा है। तो इस तरह की चीजों के लिए ये फेमस है यहाँ पर पर्टिकुलर एरिया में आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसके अलावा जब बात करते हैं राजस्थान की तो आप लोगों को एक पक्षी के बारे में और याद, याद रखना है, ये है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। तो इसके बारे में जरूर याद रखना है क्योंकि इसके बारे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट इसलिए है, ये या तो इंडिया में पाया जाता है या फिर पाकिस्तान में पाया जाता है। इंडिया और पाकिस्तान में, और मैक्सिमम जो जनसंख्या आप लोगों को देखने को मिलेगी वो इंडिया में पाया जाता है। तो इसके हिसाब से भी यहाँ पर आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ओके, तो ये भी कुछ बातें हैं जो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। आगे चलते हैं, आइए चलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट नेशनल पार्क की ओर। इसका नाम है केवलादेव नेशनल पार्क। काफी इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, इससे क्वेश्चन बनने के चांसेस आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं। लोकेशन आप लोगों की हो गई यहाँ पर राजस्थान में ही है ये नेशनल पार्क भी। इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप जान लेते हैं कि क्या क्या है इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन इसके बारे में। केवलादेव नेशनल पार्क इसको बोला जाता है, इसके अलावा इसको केवलादेव, इसको घाना नेशनल पार्क भी बोला जाता है, इसके अलावा इसको भरतपुर बर्ड सेंचुरी बोला जाता है। अगर तीनों में से कोई भी नाम आप लोगों के सामने आए तो इसका मतलब इसी के बारे में बात की जा रही है। फेमस किस लिए? पक्षियों के लिए। तो एवियन एवियन फ्योना आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर इसके लिए फेमस सेंचुरी भी है और थाउजेंड्स ऑफ बर्ड्स आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगी, स्पेशली जब यहाँ पर सर्दियां आती हैं उस टाइम पर, ठीक है। डिक्लेयर किया गया था यहाँ पर, ये एक तरीके से आप लोगों को देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो नेशनल पार्क इसको डिक्लेयर किया गया, सेंचुरी तो डिक्लेयर किया गया था इसको 1971 में, और जो नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया था इसको वो किया गया था 1982 में। तो यहाँ पर इसको सही कर दूंगा मैं यहाँ पर।
ये यहाँ पर नेशनल पार्क जो डिक्लेयर किया गया था इसको 19 इसको 1982 में और सेंचुरी डिक्लेयर किया गया था 1971 में, ठीक है। ये इसको जब पीपीटी आप लोग डाउनलोड करेंगे तो इसको यहाँ पर सही कर दूंगा, तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। इसके अलावा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए बन जाता है। ये क्या है? ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट। जी हाँ, वर्ल्ड हेरिटेज साइट आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पर इसके अंदर आप लोगों को ये देखने को मिलेगा जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है ये है, ये मैन मेड और मैन के द्वारा मैनेज किया गया वेटलैंड। वेटलैंड कोई भी आप लोग बोल सकते हैं, जैसे आप लोग लेक का नाम वेटलैंड दे सकते हैं, या फिर नॉर्मली आप लोगों को जहां भी पानी दिखता है, जैसे नॉर्मली जो चावल का जो धान का खेत होता है उसको वेटलैंड बोल देते हैं आज की डेट में, ठीक है। तो ये भी यहाँ पर है और वो भी मैन मेड है, ठीक है। नेशनल पार्क भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से यहाँ पर इसके बारे में इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन पूछी जा सकती है। डार्टर यहाँ पर ये पक्षी है, इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो आप लोगों को इसके बारे में पता होना चाहिए। आगे चलते हैं अब। नेक्स्ट जो नेशनल पार्क है ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। बात की जा रही है रणथंभौर नेशनल पार्क के बारे में। लोकेशन आप लोग यहाँ पर देखते हैं, ये होगी पर्टिकुलर लोकेशन जो कि आप लोगों को राजस्थान में देखने को मिलेगी। अगर रणथंभौर नेशनल पार्क की जगह आप लोगों से दूसरा नाम भी बोला जाए जिसको कहते हैं पहले यहाँ पर इसको सवाई माधोपुर गेम सेंचुरी के नाम से भी पुकारा जाता था 1955 में, अगर आप लोगों को देखने को मिलेगा इसको इसके नाम से स्टेब्लिश किया गया था। लेकिन आगे चल के फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा आप लोगों को देखने को मिलेगा 1973 में जो प्रोजेक्ट टाइगर चलाया गया था, प्रोजेक्ट टाइगर डिक्लेयर किया गया था यहाँ पर, वो भी आप लोग यहाँ पर इसका पार्ट नजर आएगा। और आगे चल के फिर इसको नेशनल पार्क का दर्जा दे दिया गया 1980 में। तो इस तरीके से कुछ बातें आप लोग इसके बारे में याद रख सकते हैं। तो देखिए होता क्या है, नॉर्मली आप लोगों से कई बार आज की डेट में जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं थोड़ा डिफरेंट तरीके से पूछे जा रहे हैं। आप लोगों को इस तरीके से पूछ लिया जा रहा है कि जैसे कि आप लोगों को देखने को मिलेगा कोई दूसरा अगर उसका नाम है जो कि लोकली फेमस है वो भी आप लोगों से पूछ लिया जाएगा। रणथंभौर नेशनल पार्क ने बोल के सवाई माधोपुर गेम सेंचुरी के नाम से आप लोगों से पूछा जा सकता है कि कहां पर लोकेटेड है ये। तो इस तरीके से भी आप लोग याद रख सकते हैं। पहले यहां पर माधोपुर गेम सेंचुरी बनाया गया 1955 में, फिर आगे चल के 1980 में इसको नेशनल पार्क का दर्जा दे दिया गया। और प्रोजेक्ट टाइगर आप लोगों को जरूर याद रखना है, जिसको सेव करने के लिए यहाँ पर चलाई गई ये मुहिम थी एक तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इंदिरा गांधी जी के टाइम पर, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं जो आप लोगों के इंपॉर्टेंट हो सकती है। और इसी के साथ में यहाँ पर ये आप लोगों को नॉर्थ इंडिया का लार्जेस्ट यहाँ पर आप लोगों को नजर आएगा, जो कि ये एक नेशनल पार्क है, ठीक है। आइए अब आगे बढ़ते हैं। और नेक्स्ट जो पर्सन है यहाँ पर ये है सरिस्का नेशनल पार्क, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। लोकेशन आप लोग यहाँ पर देखते हैं, ये है पर्टिकुलर लोकेशन जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, सरिस्का नेशनल पार्क या फिर आप लोग सरिस्का टाइगर रिजर्व भी आप लोगों ने सुना होगा। यहाँ पर जो टाइगर प्रोजेक्ट है वो स्टार्ट किया गया था 1978 में, यानी कि आगे चल के यहाँ पर टाइगर जो यहाँ पर प्रोजेक्ट है उसको स्टार्ट किया गया था 1978 में। स्टार्टिंग में ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आप लोगों को देखने को मिलेगी, बाद में चल के इसको कन्वर्ट कर दिया गया था नेशनल पार्क में लगभग 1990 में, और ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी स्टेब्लिश की गई थी 1955 में, ठीक है। तो ये कुछ बातें। इसके अलावा यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है यहाँ पर जो कि सुप्रीम कोर्ट का एक डिसीजन है।
देखिए क्या बात होती है, माइनिंग की जाती है यानी खुदाई की जाती है, वहां से कई तरीके की चीजें निकाली जाती है, जैसे यहाँ पर मार्बल निकाला जाता है इस पर्टिकुलर एरिया से। सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के बाद भी यहाँ पर जो कि बैन कर दी गई थी माइनिंग, फिर भी यहाँ पर कंटिन्यू आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिसकी वजह से इन्वायरमेंट पर इंपैक्ट पड़ता है। जैकॉल आप लोग यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर पर्टिकुलर जो पशु भी यहाँ पर इस तरीके देख सकते हैं आप लोगों के सामने। और यही कंडीशन आप लोग केरला में देख सकते हैं। केरला में कई बार त्रासदी आप लोगों को देखने को मिलती है, तो रीजन यही है वहां पर कि यहाँ पर जो मना करने के बावजूद भी वहां पर इलीगल जो एक्टिविटी चलती रहती है उसकी वजह से चीजें देखने को मिलती है। अगर मिनरल की बात करें तो कॉपर काफी अच्छे से लेवल पे यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, इस पर्टिकुलर एरिया में पाया जाता है। अगले स्टेट पर नजर डालते हैं, ये है हमारा वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल को एक बार मैप में निहार लीजिए। ये देखिए, ये पर्टिकुलर एरिया आप लोगों को नजर आ रहा होगा, रेड रेड, थोड़ा जूम करके देखते हैं। ये है वेस्ट बंगाल वाला एज रीजन जिसको हम लोग कवर करने जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं, आप लोग चलिए यहाँ पर इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन बताइए, वेस्ट बंगाल वाले एरिया को कितने स्टेट टच करते हैं, कम से कम ये बातें तो कुछ आप लोग याद रख ही सकते हैं। आइए फर्स्ट नेशनल पार्क देखते हैं जो कि वेस्ट बंगाल का है। तो जो यहाँ पर है ये सिंगलीला नेशनल पार्क, आप लोगों को यहाँ पर नजर आ रहा होगा। ये लोकेशन आप लोग देखते हैं कौन सा एरिया है, ये दार्जिलिंग वाला एरिया है जो काफी न्यूज में भी रहता है कई बार प्रोटेस्ट के रीजन से और अलग अलग रीजन की वजह से। तो इस पर्टिकुलर रीजन को आप लोग देखते हैं। तो सिंगलीला नेशनल पार्क के बारे में अगर आप लोग यहाँ पर जानने को मिलेगा तो कई सारी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है। सबसे पहले तो दार्जिलिंग वाले रीजन में आप लोगों को देखने को मिलेगा और स्टार्टिंग में, अभी इसको बाद में नेशनल पार्क बोला गया, स्टार्टिंग में ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाया गया इसको उन्नीस सौ छियासी में, बाद में चल के इंडियन नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया इसको 1992 में, यानी कि उन्नीस सौ बानवे में। और यहाँ पर कहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये सिंगलीला रिज है, तो इसके पास में आप लोगों को दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट में आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगा वेस्ट बंगाल में, ठीक है। तो ये एरिया है जहां पर आप लोग याद रख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप लोग देखते हैं ये लेपर्ड भी यहाँ पर पाया जाता है पर्टिकुलर, आप लोग देखते हैं यहाँ पर इस पर्टिकुलर एरिया में अगर आप लोग देखेंगे तो, जिसका नाम है क्लाउडेड लेपर्ड, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं, लोकेशन जरूर याद रखिएगा। अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो आज का काफी इंपॉर्टेंट पोर्शन है ये है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश आज का सबसे बड़ा पोर्शन आप लोग बोल सकते हैं। तो मध्य प्रदेश को कंप्लीटली कवर करते हैं एक एक करके, मध्य प्रदेश में देखते हैं क्या क्या चीजें हैं। तो पहले आप लोग मध्य प्रदेश को एक बार मैप में निहार लीजिए। लोकेशन आप लोगों को मध्य प्रदेश की देखने को मिलेगी इंडिया के बीच को बीचों बीच, बिल्कुल शानदार तरीके से मिडिल में आप लोग बोल सकते हैं। यहाँ पर इंडिया के जो मध्य प्रदेश स्टेट है देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर आसपास वाला रीजन देखिए, यहाँ पर कहीं पर भी ये यहाँ पर इंटरनेशनल लेवल पर किसी को टच करता हुआ नहीं नजर आता है और ना ही यहाँ पर आप लोगों को किसी ओशन से टच करता हुआ नजर आएगा, यानी कि एक लैंड लॉक एरिया आप लोगों को नजर आएगा अगर बात करें मध्य प्रदेश की पर्टिकुलर। तो आइए मध्य प्रदेश का फर्स्ट नेशनल पार्क देखते हैं। तो बात करते हैं यहाँ पर बांधवगढ़ नेशनल पार्क के बारे में। लोकेशन जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर नहीं सॉरी मध्य प्रदेश के आप लोगों को बिल्कुल यहाँ पर इस साइड में देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं, इसके बारे में इंफॉर्मेशन जानते हैं, इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन क्या क्या है। अगर बात करें आप लोगों को इसके बारे में तो मध्य प्रदेश में ये आप लोगों को उमरिया डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगा, ठीक है। इसी के साथ में दो चीजें आप लोग और याद रखते हैं। अगर बात करें यहाँ पर फॉरेस्ट एरिया की तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा उमरिया और इसके अलावा यहाँ पर है कतनी फॉरेस्ट एरिया। ये दो फॉरेस्ट एरिया जो यहाँ पर कवर करते हुए आप लोगों को नजर आएंगे। और इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन वो ये है कि आप लोगों को यहाँ पर टाइगर की जो पॉपुलेशन है वो काफी शानदार लेवल पर आप लोगों को देखने को मिलेगी, यानी कि बोला जा सकता है one of the highest population आप लोग बोल सकते हैं इंडिया में, जो आप लोग यहाँ पर टाइगर की जो पॉपुलेशन नजर आएगी। और यहाँ पर हिस्टोरिकली भी थोड़ा इसका इंपॉर्टेंस माना जाता है। अगर इसकी आप लोग बात करें यानी कि जब बात करते हैं श्री राम जी के बारे में तो श्री राम जी को जब बोला गया था वनवास में तो उसका भी थोड़ा कनेक्शन आप लोग यहाँ पर इस नेशनल पार्क से बोला जाता है, यानी कि हिस्टोरिकली भी थोड़ा इसको कनेक्ट करके देखा जा सकता है। तो इस नेशनल पार्क का आप लोग नाम याद रखते हैं, पूछा जा सकता है किस एरिया में है आप लोगों को, और पर्टिकुलर यहाँ पर कभी इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया तो 1968 में इसको नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया। और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ज्यादा चीज क्या पाई जाती है तो टाइगर आप लोग याद रखते हैं, टाइगर की पॉपुलेशन काफी अच्छी खासी आप लोग यहाँ पर देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट जो नेशनल पार्क है यहाँ पर यह है Mandla plant fossil national park, आप लोगों को देखने को मिलेगा। यहाँ पर नाम भी उसी के नाम पर रखा गया है, फोसिल्स आप लोग यहाँ पर नॉर्मली देखने को मिलेगा। फोसिल्स का मतलब क्या होता है, जो जीवाश्म पाए जाते हैं, आप लोगों को जो अवशेष देखने को मिलेंगे, तो उसके नाम पर इसका नेशनल पार्क का नाम रखा गया है। हालांकि एक और नाम आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगा, तो location पहले आप लोग देख लीजिए, अब दूसरे नाम के बारे में जानते हैं। इस नाम से पुकारा जाता है, यहाँ पर दूसरा नाम भी आप लोग याद रखिएगा, यहाँ पर यह Dindori plant fossil national park situated कहां पर है, यह दिंदोरी डिस्ट्रिक्ट में मध्य प्रदेश में आप लोगों को नजर आएगा। और अगर बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर बात की जा रही है, इस तरीके से अवशेष देखने को मिलेगा, ये देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, इस तरीके से अवशेष पाए जाते हैं यहाँ पर। तो नेशनल जो पार्क है ये प्लांट आप लोगों को फोसिल फॉर्म की यहाँ पे आप फॉर्म में आप लोगों को देखने को मिलेगा। स्टेब्लिश कब किया गया था, इसको 1983 में स्टेब्लिश किया गया था। तो देखिए कई बार आप लोगों से अलग अलग जो नाम से चीजें पूछी जाती है ना, तो उनका नाम जरूर याद रखिएगा, क्योंकि इस तरीके से अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप लोग को अगर आइडिया रहेगा तो आप लोग आंसर दे पाएंगे, अगर आइडिया नहीं रहेगा तो फिर आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। इसलिए सेकंड नाम आप लोग जरूर याद रखना है किसी भी एक नेशनल पार्क का, जो खासकर अगर उस टाइम पर न्यूज में है, ठीक है, अगर उस टाइम पर न्यूज में है तो आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, अगर न्यूज में नहीं है तो फिर एक बार को आप लोग उसको इग्नोर कर सकते हैं। नेक्स्ट जो नेशनल पार्क है यहाँ पर टाइगर रिजर्व आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये है कान्हा टाइगर रिजर्व। ये पर्टिकुलर ये वाला एरिया आप लोग देखते हैं यहाँ पर, ये location आप लोगों के सामने। अगर इसके बारे में आप लोगों को देखने को मिलेगा Kanha tiger reserve also called इसको कान्हा नेशनल पार्क, तो दोनों ही नाम से पुकारा जाता है, तो याद रखिएगा इसके बारे में। लार्जेस्ट नेशनल पार्क आप लोगों को मध्य प्रदेश में नजर आएगा, ठीक है, यानी कि हार्ट ऑफ द India देखने को मिलेगा, यानी कि बीचों बीच में आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसके साथ में अगर बात करें नेशनल पार्क के बारे में तो इसको क्रिएट किया गया था फर्स्ट जून 1955 में, और बाद में इसको, इसको 1973 में कान्हा टाइगर रिजर्व की फॉर्म में आप लोगों को देखने को मिलेगा, जब टाइगर प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया था। तो जब टाइगर प्रोजेक्ट के बारे में आप लोग इसलिए हल्का सा आइडिया रख सकते हैं, क्योंकि हमारी कंट्री में नॉर्मली देखने को मिलेगा टाइगर की पॉपुलेशन को किस तरीके से प्रोटेक्ट किया जाता है, उसकी, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पर इसको स्टार्ट किया गया था, ठीक है। इसके बारे में हल्का सा आइडिया आप लोग जरूर रखिएगा। स्टेब्लिश कब किया गया था ये बातें भी कई बार पूछी जाती है अगर न्यूज में होता है तो। इसके अलावा यहाँ पर स्पेशल आप लोग देखते हैं, यहाँ पर ये इंडियन वाइल्ड डॉग देखने को मिलेगा, इसको यहाँ पर उसुरी ढोले भी, ढोले भी बोला जाता है, ठीक है। तो ये भी कुछ आइडिया आप लोग हल्का सा रख सकते हैं। नेक्स्ट पोर्शन देखते हैं यहाँ पर, ये नेक्स्ट है यहाँ पर तो माधव नेशनल पार्क की पहले आप लोग location देखिए, ये होगी पर्टिकुलर location आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगी, उत्तर प्रदेश के काफी पास में आप लोग इस एरिया को बोल सकते हैं। इसके बारे में अगर पहले तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए Madhav national park, Madhav national park जो है यहाँ पर ये शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट में मध्य प्रदेश में आप लोगों को देखने को मिलेगा। और जो इसका नाम रखा गया है यह है माधव राव सिंधिया, यानी कि माधव राजा जो थे यहाँ पर ग्वालियर के जो राजा थे उनके नाम पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिनके नाम पर इसका नाम रखा गया था। ओके, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा जा सकता है आप लोगों से कि ये इस तरीके से कि किसके नाम पर इसका नाम रखा गया है। तो इस तरीके से हल्का आइडिया से आप लोग रख सकते हैं। अगर बात करें स्टेब्लिशमेंट की तो ये उन्नीस सौ अट्ठावन में इसको स्टेब्लिश किया गया था। एरिया बाय अब एरिया आप लोगों को बताई दिया है। ब्लैक डक आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये वही है जिसके नाम पर, मारे जाने के नाम पर सलमान खान को अभी आप लोगों को देखने को मिलता है, जिसके ऊपर केस के बारे में बात आती है सलमान खान के, तो ये उसी हिरन की बात यहाँ पर की जा रही है, ठीक है। तो इसलिए भी आप लोग इसके बारे में याद रख सकते हैं। नेक्स्ट जो यहाँ पर यह पन्ना नेशनल पार्क, आप लोगों ने सुना होगा पन्ना की तमन्ना है कि हीरा मुझे मिल जाए, तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं उसके तरीके से इसको याद रख सकते हैं। लोकेशन यहाँ पर आप लोगों के सामने जो पर्टिकुलर एरिया है इसके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आप लोगों के सामने है, वो क्या क्या है, वो इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन यहाँ पर है। ये लोकेशन आप लोगों को बताई दी है, ये पर्टिकुलर लोकेशन है पन्ना नेशनल पार्क जो आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये यहाँ पर ये छतरपुर डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश का स्टेब्लिश किया गया था 1981 में और डिक्लेयर किया गया था इसको टाइगर रिजर्व 1994 में। इसके अलावा बायोस्फीयर रिजर्व इसको डिक्लेयर किया गया आगे चल के 2011 में। ये पर्टिकुलर जो चीजें हैं इसके आप लोग हल्का सा इसके बारे में आइडिया रख सकते हैं। पन्ना आप लोगों को देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश वाले रीजन में, जो मैंने आप लोगों को अभी बताया। इसके अलावा जो फेमस है यहाँ पर ये इस तरीका जो स्पोर्टेड हल्के हल्के चित्ते आप लोगों को देखने को मिलेंगे, तो यहाँ पर ये चितल स्पोर्टेड डियर, ठीक है, तो इसके बारे में भी आप लोग हल्का सा याद रखते हैं। ये पन्ना नेशनल पार्क में आप लोगों को देखने को मिलता है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो नेशनल पार्क है यहाँ पर ये पेंच नेशनल पार्क, ये भी आप लोगों को मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा। ये लोकेशन आप लोग देखते हैं नीचे वाले एरिया में आप लोगों को यहाँ पर इसकी लोकेशन नजर आएगी। इसके बारे में अगर कुछ बातें आप लोगों को बोली जाए तो आप लोग देखते हैं ये सियोनी और छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश में इसकी आप लोगों को लोकेशन नजर आएगी। नेशनल पार्क जो आप लोगों को देखने को मिलेगा स्टेटस दिया गया 1975 में, यानी कि जब हमारी कंट्री में आपातकाल लगा था, यानी कि इमरजेंसी लगी थी, उस टाइम पर इसको इसका दर्जा दिया गया। 1992 में जाकर फिर इसको टाइगर रिजर्व के तरीके से स्टेब्लिश कर दिया गया। और फिर आगे ये आप लोगों को देखने को मिलेगा फेमस कहीं की है, राफ्टिंग के लिए काफी फेमस है ये। ओके, 2011 में आप लोगों को देखने को मिलेगा best manage best management award भी दिया गया यहाँ पर, यानी कि अच्छे तरीके से इसको मैनेज किया जाता है। ठीक है, लोकेशन आप लोगों को यहाँ पर बता ही दी गई है इस पेंच नेशनल पार्क की। इस तरीके यहाँ पर थोड़ा जानवर भी आप लोग याद रखते हैं जिसका नाम है पोर्कुपाइन, ठीक है ना, पोर्कुपिन या पोर्कुपाइन जो भी आप लोग बोले यहाँ पर, तो इसका हल्का सा आइडिया आप लोग रखते हैं। ये कहां पर है, पेंच नेशनल पार्क में आप लोगों को देखने को मिलता है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर यह है सतपुड़ा नेशनल पार्क। अगर आप लोग लोकेशन देखेंगे तो ये आप लोग देखते हैं यहाँ पर मध्य प्रदेश में आप लोगों को लोकेटेड नजर आएगा। अगर इसकी पर्टिकुलर अगर आप लोग डिस्ट्रिक्ट देखेंगे तो होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में आप लोगों को ये नजर आएगा। इसको सतपुड़ा टाइगर रिजर्व के नाम से भी पुकारा जाता है और होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में आप लोगों को देखने को मिलेगा। स्टेब्लिश किया गया था 1981 में। सतपुड़ा रेंज आप लोगों ने सुना होगा। सतपुड़ा रेंज आप लोगों ने नॉर्मली मैप में मैं आप लोगों को दिखाता भी हूँ, जब आप लोगों को the hindu वगैरह डिस्कस किया जाता है, करंट अफेयर की वीडियो आती है, तो मैप में जो क्वेश्चन पूछा जाता है तो सतपुड़ा रेंज आप लोगों को यहाँ पर नजर आती होगी, तो उसके बारे में हल्का सा आइडिया आप लोग जरूर रखिएगा। देख सकते हैं यहाँ पर मैप में भी आप लोग नॉर्मली ये देखिए यहाँ पर ये हो गया सतपुड़ा, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप लोग देखते हैं यहाँ पर मध्य प्रदेश में हो गया। विंध्या रेंज भी आप लोग यहाँ पर देखते हैं। तो ये जो कुछ बातें हैं आप लोग याद रखा कीजिए। वैसे आप मैं आप लोग कई बार ये मैप दिखा देता हूँ जब हम लोग करंट अफेयर डिस्कस करते हैं, तो उसके बेस पर भी आप लोगों को हल्का सा तो आइडिया आ ही रहा होगा। अगर नहीं आ रहा है तो थोड़ा सा आप लोग ये चीजें जैसे भी सुनते हैं तो उसके बारे में हल्का सा जाना कीजिए और एक बार उसको मैप में जाकर निहार लिया कीजिए, ताकि लंबे समय तक ये चीजें आप लोग को याद रहे। अगर यहाँ पर एक जानवर की बात करें तो आप लोग याद रखते हैं इंडियन मुंट जैक, ठीक है ना, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा थोड़ा नील गाय टाइप का आप लोग इसको बोल सकते हैं। तो इसके बारे में हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। नेक्स्ट नेशनल पार्क देखते हैं। नेक्स्ट नेशनल पार्क है हमारा ये है one Vihar national park. Location आप लोगों के सामने एग्जैक्ट ही यहाँ पर लोकेशन है जहां पर ये लोकेटेड है, मध्य प्रदेश के लगभग सेंट्रल में आप लोग बोल सकते हैं। One Vihar national park importance क्या है, इसकी इंपॉर्टेंस ये है भोपाल में आप लोगों को देखने को मिलेगा। चलिए भोपाल का जब भी नाम आता है आप लोगों को भोपाल गैस ट्रेजेडी के बारे में आप लोगों को नाम याद आता होगा। आप लोग ये बताइए भोपाल गैस ट्रेजेडी कब हुई थी, ठीक है ना। तो उसके बारे में हल्का सा आइडिया आप लोग रखते हैं, कौन सी गैस वहां पर निकली थी। ये बातें तो आप लोगों से हर एक क्वेश्चन में घुमा फिरा के पूछ ली जाती है। कुछ ऐसे स्टेटिक पोर्शन है जो आप लोग रट, आप लोग एक तरीके से रट लिया बोलिए, याद रख लिया बोलिए, जो भी चीजें आप लोग को हमेशा याद रखनी चाहिए। वन विहार नेशनल पार्क आप लोगों को यहाँ पर मध्य प्रदेश में भोपाल में नजर आएगा। वन विहार डेवलप किया गया था, मैनेज किया जाता है मॉडर्न जियोलॉजिकल पार्क की तरीके से और डिक्लेयर किया गया था नेशनल पार्क 1979 में। घड़ियाल आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा जो कि यहाँ पर पाया जाता है, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं जो आप लोग इसके बारे में हल्की सी आइडिया रख सकते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं आप। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर Sanjay national park. Sanjay national park की लोकेशन आप लोग देखिए, इंपॉर्टेंस इसकी क्या है, ये आप लोगों को दो स्टेट में नजर आएगा। मध्य प्रदेश के बॉर्डर आप लोग देखते हैं और आगे भी इसके बारे में बात करेंगे दूसरा कौन सा साइड में यहाँ पर स्टेट है। वैसे मैप प्रैक्टिस आप लोगों ने की होगी तो पता होगा। तो यहाँ पर देखिए ये वाला एरिया हो गया छत्तीसगढ़, ठीक है ना। तो छत्तीसगढ़ में और मध्य प्रदेश में दोनों में आप लोगों को देखने को मिलेगा। कुछ एरिया यहाँ पर जैसे सिंगरौली डिस्ट्रिक्ट हो गया और यहाँ पर कोरिया या फिर यहाँ पर सिंधी डिस्ट्रिक्ट एरिया हो गया, ये मध्य प्रदेश का आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो अगर कोई कॉमन नेशनल पार्क है उसके पूछे जाने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, तो उसको आप लोग जरूर याद रखिएगा, उससे क्वेश्चन भी बन जाते हैं आप लोगों के लिए। तो यहाँ पर ये एक कॉमन नेशनल पार्क है जो कि छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में आप लोगों को नजर आएगा। स्टेब्लिश जो किया गया था एज ए नेशनल पार्क, इसको 1981 में यहाँ पर इसको स्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। और कई तरीके फ्लोरा एंड फ्यूना आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जिस तरीके से आप लोग यहाँ पर देखते हैं ये भी यहाँ पर पाया जाता है इस तरीके का डियर, ठीक है, सांभर डियर आप लोग इसको बोल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला स्टेट देखते हैं यहाँ पर जिसका नाम है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ स्टेट में आप लोगों को एक फेमस चीज आप लोग याद रखते हैं, यह है छत्तीसगढ़, यह है यहाँ पर चित्रकूट वाटरफॉल, यह है चित्रकूट फॉल, ठीक है ना। तो जो पानी का फॉल आप लोग यहाँ पर नजर आएगा, इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। लोकेशन देख लेते हैं छत्तीसगढ़ के, यहाँ पर बीचों बीच आप लोगों को देखने को मिलेगा, हमारा प्यारा भारत हो गया बीचों बीच, और यहाँ पर आप लोग आएंगे तो यहाँ पर आप लोग देखिए ये हो गया छत्तीसगढ़, ठीक है, जिसको यहाँ पर मध्य प्रदेश से काटकर निकाला गया था, तो ये भी बात आप लोग याद रख सकते हैं। इसके बारे में जानते हैं अभी कौन कौन सा नेशनल पार्क आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा। चित्रकूट फॉल के बारे में जरूर याद रखिएगा। बात करते हैं यहाँ पर इंद्रावती नेशनल पार्क के बारे में। लोकेशन छत्तीसगढ़ में आप लोग देखते हैं ये वाली पर्टिकुलर लोकेशन होगी जहां पर ये नेशनल पार्क पाया जाता है। इसके बारे में इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन जानते हैं क्या क्या है। तो यहाँ पर इंद्रावती नेशनल पार्क के बारे में अगर जाने तो यहाँ पर जो फेमस है यहाँ पर पॉपुलेशन देखने को मिलेगी, यहाँ पर खासकर किसकी वाइल्ड रेयर बफेलो आप लोग यहाँ पर नजर आएगी, यानी कि वाइल्ड भैंस आप लोग इनको बोल सकते हैं। इंद्रावती अगर नेशनल पार्क की जिक्र करें यहाँ पर तो बीजापुर डिस्ट्रिक्ट में आप लोगों को देखने को मिलेगा। स्टेब्लिश किया गया था नाइनटीन में, यानी कि इमरजेंसी के ड्यूरेशन में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। इंद्रावती नेशनल पार्क आप लोग एक finest and the most famous wild life park of Chhattisgarh का आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो कुछ बातें हैं जो आप लोग इसके बारे में याद रखते हैं। और नियर बाय किसके ये इंदिरा, जो यहाँ पर इंद्रावती रिवर है उसके पास में आप लोगों को देखने को मिलेगा ये, तो इससे भी आप लोग इसको कनेक्ट कर सकते हैं। आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो यहाँ पर नेशनल पार्क है ये है कंगर घाटी नेशनल पार्क। location आप लोगों के सामने है, कहां पर है ये, ये देख सकते हैं यहाँ पर location बिल्कुल आप लोगों के सामने है। इसके बारे में बात करते हैं अभी। कंगर घाटी जो नेशनल पार्क है ये आप लोगों को इसको दूसरे नाम से पुकारा जाता है, कंगर वैली नेशनल पार्क के नाम से भी इसको पुकारा जाता है। नेशनल पार्क की तरीके से स्टेब्लिश किया गया था 1982 में। और इसके अलावा यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा जो नेशनल पार्क है ये बस्तर रीजन यानी कि जो माओइस्ट अफेक्टेड रीजन है यहाँ पर हमारी कंट्री का, उस वाले रीजन में आप लोगों को देखने को मिलेगा। डेंसली आप लोगों को काफी एक तरीके से यहाँ पर डेंस आप लोगों को काफी देखने को मिलेगा। नेशनल पार्क जो है काफी अच्छा खासा यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसके अलावा बायोडाइवर्सिटी यानी कि काफी अच्छी डेंस बायोडाइवर्सिटी, और इसके साथ में आप लोग ये नाम याद रखिएगा, ये यहाँ पर बस्तर हिल मैना, ठीक है ना, तो ये यहाँ पर फेमस है यहाँ पर इस पर्टिकुलर एरिया में जहां पर ये पाया जाता है। आप लोग को देखने को मिलेगा यहाँ पर इस तरह की चीजें कई बार पूछ ली जाती हैं। होम है बहुत सारी इस तरीके की, तो डायरेक्ट जो पक्षी पर्टिकुलर फेमस अगर कोई नाम दिया जा रहा है तो वो याद रखिएगा। बाकी वाटरफॉल वगैरह और कई सारी चीजें आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगी, वो सारी इंटरेस्टिंग चीजें हैं। तो ये कुछ मेन मेन पॉइंट है जिनके बारे में तो कम से कम आप लोग का आइडिया होना ही चाहिए। अगला जो स्टेट है यहाँ पर ये है झारखंड। झारखंड के लिए यहाँ पर देखते हैं क्या क्या चीजें हैं यहाँ पर। सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले ये है यहाँ पर, ये यहाँ पर दसम फॉल, ठीक है, तो झारखंड में काफी फेमस है, इसके बारे में याद रखते हैं। पहले एरिया देख लेते हैं झारखंड है कहां पर, ठीक है। location आप लोग देखिए, ये हो गया झारखंड वाला स्टेट, ये देखिए यहाँ पर, ठीक है, ऊपर यहाँ पर बिहार हो गया, ये देखिए यहाँ पर हो गया झारखंड। आप लोगों को ये बताना है झारखंड जो स्टेट है वो कब बनाया गया था, ये है आप लोगों के लिए क्वेश्चन। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर जो है यहाँ पर ये पहला यहाँ पर बेतला नेशनल पार्क, ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, location आप लोग याद रखते हैं, यहाँ पर हो गया। हल्की सी कुछ बातें हैं जो आप लोग इसके बारे में याद रखते हैं। ये यहाँ पर क्या है, बेतला नेशनल पार्क आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये एक नागपुर प्लेटू में, छोटा नागपुर प्लेटू, जो कि मैंने आप लोगों को अभी मैप भी दिखाया था, छोटा नागपुर प्लेटू आप लोग यहाँ पर देखते हैं। ये देखिए यहाँ पर ये वाला एरिया हो गया, ठीक है, तो इसमें आप लोग यहाँ पर नजर आ रहा है, तो इस पर्टिकुलर एरिया में आप लोग इसको देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप लोगों को इसको जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर यह है पलामू डिस्ट्रिक्ट झारखंड में देखने को मिलेगा और 1989 में इसको स्टेब्लिश किया गया था। बाकी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पर आप लोगों को इसके बारे में कुछ नहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बस हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं नाम के नाम से ही। ओके, आगे चलते हैं। अपना जो नेक्स्ट स्टेट है ये है उड़ीसा। उड़ीसा आप लोग देखते हैं यहाँ पर, उड़ीसा आप लोग देखिएगा जरूर। उड़ीसा के बारे में अगर बात करें यहाँ पर तो क्या है यहाँ पर फेमस है यहाँ पर, तो उसके बाद में बाद में बात करेंगे। पहले यहाँ पर पहले आप लोग देख लीजिए उड़ीसा की location. ये देखिए यहाँ पर उड़ीसा, ठीक है, उड़ीसा यहाँ पर देखते हैं, थोड़ा सा और जूम कर लेते हैं यहाँ पर। अब आप लोग यहाँ पर देखते हैं आराम से, ठीक है। तो पर्टिकुलर यहाँ पर कोस्टल एरिया हो गया हमारी कंट्री में, टोटल मिलाकर नाइन कोस्टल एरिया में से एक कोस्टल एरिया है आप लोगों के सामने उड़ीसा। तो उड़ीसा के बारे में याद रखिएगा। उड़ीसा में देखते हैं कौन कौन से नेशनल पार्क हैं। इसमें आप लोगों को दो नेशनल पार्क नजर आएंगे।
तो यहाँ पर जो है ये भटकर्णिका नेशनल पार्क, आप लोगों के सामने यहाँ पर भटकर्णिका नेशनल पार्क देखने को मिलेगा। लोकेशन बिल्कुल कोस्टल एरिया पे आप लोगों को देखने को मिलेगी इसकी। इसके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं यहाँ पर क्या क्या है। भटकर्णिका नेशनल पार्क जो लोकेटेड है ये है यहाँ पर केंद्रापारा डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पर उड़ीसा में आप लोगों को देखने को मिलेगा। नेशनल पार्क का जो दर्जा दिया गया था इसको 1998 में इसका दर्जा गया था 16 सितंबर को, और ये एक रामसर साइट भी है। वेटलैंड कन्वेंशन के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, तो इसको इसका भी दर्जा दिया गया था 2002 में। तो इस तरीके से अगर थोड़ा सा कोई डिफरेंस हो वहां पर कहीं पर तो उसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। इसके अलावा आप लोग यहां पर नजर आएगा यह है गिरीमाथा बीच। ये वही बीच है जहां पर जो कछुए होते हैं सीजन टू सीजन यहां पर अपने बच्चों को जन्म देने आते हैं, और कई बार न्यूज में भी रहता है। काफी ह्यूज लेवल यहां पर आप लोगों को संख्या देखने को मिलती है, कछुए जो होते हैं यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर इंडियन रॉक पैथोन, ये यहाँ पर इस तरीके का सांप आप लोगों को देखने को मिलेगा जो कि पाया जाता है। तो कहां पर है ये? उड़ीसा में इसकी लोकेशन है। नेक्स्ट बात की जा रही है सिमलीपाल नेशनल पार्क के बारे में, काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में तो आप लोगों को याद रखना ही है। लोकेशन आप लोगों के सामने यहाँ पर। अब बात कर लेते हैं इसके बारे में क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो आप लोगों को एरिया पता होना चाहिए, उड़ीसा में आप लोगों को मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में ये देखने को मिलेगा और सेकंड लार्जेस्ट नेशनल पार्क है हमारी कंट्री का। इसके अलावा ये पार्ट है यहाँ पर सिमलीपाल, ये है कुलिदहा, कुलिदा, ये ये कुलिदा हर्दगढ़ एलिफेंट टाइगर रिजर्व, ठीक है, वो elephant reserve, sorry tiger reserve नहीं, पॉपुलरली जिसको बोला जाता है मयूरभंज एलिफेंट रिजर्व, ठीक है। तो दोनों इसी के ही नाम है यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे तो, तो दोनों नाम आप लोगों को हल्का सा आइडिया रख सकते हैं, दो तीन बार पढ़ लीजिएगा। पहला हो गया सिमलीपाल कुलदीहा हदगढ़ एलिफेंट एलिफेंट रिजर्व और दूसरा मयूरभंज, ठीक है। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन वो क्या है, वो यहाँ पर ये यूनेस्को वर्ल्ड जो नेटवर्क है उसके द्वारा इसको बायोस्फीयर रिजर्व 2009 में दर्जा दिया गया, ठीक है, और स्टेब्लिश किया गया था इसको 1980 में। तो ये बातें हैं। गुर यहाँ पर इस तरीके की आप लोगों को भैंसा टाइप का देखने को मिलेगा जो पाया जाता है, इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोगों के लिए क्वेश्चन अगर कोई बनता है तो हल्का सा आइडिया आप लोग रख के चलिए जरूर, अगर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जाए तो। और जो यहाँ पर नाम लिखे गए हैं, तीन नाम है यहाँ पर, ठीक है, तीनों के नाम अलग अलग देख सकते हैं आप लोग। सिमलीपाल टाइगर रिजर्व, इसके अलावा यहाँ पर यह है कुलदहा, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये क्या है, ये एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और इसके साथ में जो हदगहा यहाँ पर बोला गया है ये आप लोगों को एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मिलेगी। तो तीनों यहाँ पर इस तरीके से मिले हुए हैं, तो इसका भी नाम आप लोग याद रखते हैं। थ्री प्रोटेक्टेड एरिया है यहाँ पर ये, ठीक है। तो अगर कभी आप लोगों के माइंड में कोई कंफ्यूजन है तो कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए। तो जो नेक्स्ट स्टेट है आप लोगों का ये है यहाँ पर वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल को एक बार मैप में निहार लीजिए, उसके बारे में हम लोग फिर आगे देखेंगे। ये हो गया हमारा प्यारा भारत। यहाँ पर आप लोगों को ये जो रेड वाला पोर्शन दिख रहा होगा बीचों बीच, ये देखिए, ये है हमारी कंट्री का जो पोर्शन है वेस्ट बंगाल वाला पोर्शन। तो इसमें जो जो भी नेशनल पार्क आप लोगों को देखने को मिलेंगे इस वाले को हम लोग कवर करने वाले हैं, ठीक है। कैपिटल क्या हो गई, कैपिटल हो गई कोलकाता, ओके। तो आइए चलते हैं। तो जो फर्स्ट नेशनल पार्क आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा ये है यहाँ पर सिंगलीला नेशनल पार्क। लोकेशन आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये है इसकी पर्टिकुलर लोकेशन जहां पर ये सिचुएटेड है। आइए इसके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन जानते हैं अब।
तो जो सबसे पहली बात है वो तो आप लोगों को लोकेशन याद रखनी है, काफी इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों के सामने है। कहां पर है ये लोकेशन? ये है दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट में। दार्जिलिंग जहां की आप लोगों को चाय फेमस है। हमारी कंट्री में जो दार्जिलिंग की टी है उसको आप लोगों को पता होना चाहिए, वो जो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन है उसका भी दर्जा इसको मिला हुआ है, काफी इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए। ये वेस्ट बंगाल में आप लोगों को देखने को मिलता है। कहां पर है ये? यहाँ पर है ये सिंगलीला रिज, रिज मानी चोटी, ठीक है। तो ये लोकेशन आप लोगों को देखने को मिलेगी। और इसको स्टार्टिंग में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर किया गया था 1986 में, और फिर आगे चल के 1992 में यानी कि उन्नीस सौ बानवे में इसको इंडियन नेशनल पार्क का दर्जा दे दिया गया था। फेमस क्या है यहाँ पर? ये है क्लाउडेड लेपर्ड, जो आप लोगों को यहाँ पर पिक्चर में दिख रहा है, ये यहाँ पर पर्टिकुलर फेमस है। आइए आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो नेशनल पार्क है आप लोगों का यह है बक्सा। तो बक्सा नेशनल पार्क के बारे में जिक्र किया जा रहा है। लोकेशन आप लोगों के सामने यहाँ पर यह है, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा कहां पर? वेस्ट बंगाल में। वेस्ट बंगाल में ये ऊपर भूटान आप लोगों को नजर आ रहा होगा, तो भूटान के जस्ट नीचे आप लोगों को यहाँ पर ये लोकेशन देखने को मिल रही होगी। तो सदर्न ऑफ भूटान भी आप लोग लोकेशन बोल सकते हैं। कुछ इंटरेस्टिंग बातें इसके बारे में जान लेते हैं। बक्सा नेशनल पार्क जो है वेस्ट बंगाल में देखने को मिलता है, बक्सा की जो हिल है वहां पर, और सदर्न भूटान के सदर्न में देखने को मिलेगा, यानी कि भूटान के साउथ में देखने को मिलेगा। इसको वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के द्वारा इसको डिक्लेयर किया गया था intended to constitute Buxa national park 1992 में, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, सीविएट जो यहाँ पर ये जानवर है ये काफी फेमस है जो पर्टिकुलर लोकेशन में पाया जाता है। और हाँ, हिस्ट्री में आप लोगों ने पढ़ा होगा बक्सर की लड़ाई, ठीक है ना। तो बक्सर के साथ में इसको आप लोगों को कंफ्यूज नहीं करना है, क्योंकि बक्सर आप लोगों को वेस्ट बंगाल में नहीं, बक्सर आप लोगों को बिहार में देखने को मिलता है। अच्छा ये बताइए, चलिए इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बन जाता है, बक्सर की लड़ाई कब हुई थी? नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। आगे चलता हूं। नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पर गुरुमारा नेशनल पार्क। लोकेशन आप लोगों के सामने है वेस्ट बंगाल में, यहाँ पर एग्जैक्ट जो आप लोगों को सिक्किम के नीचे थोड़ा आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग बातें जानते हैं। गुरुमारा नेशनल पार्क नॉर्मली आप लोगों को देखने को मिलेगा वेस्ट बंगाल में। इसके अलावा जो फेमस है ये प्राइमरली ये इंडियन जो राइनोज है, ठीक है, जिनको आप लोग गेंडा भी बोलते हैं, तो ये यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। यानी कि greater one horn rhino rhinoceros आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे। और अगर बात करें यहाँ पर ministry of environment and forest के द्वारा 2009 में इसको प्रोटेक्टेड एरिया भी यहाँ पर डिक्लेयर किया गया था, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं जो आप लोगों को इसके बारे में पता होनी चाहिए, ये जरूर याद रखिएगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के बन जाते हैं, पर्टिकुलर एरिया में क्या फेमस है और कहां पर ये नेशनल पार्क सिचुएटेड है। नेक्स्ट यहाँ पर आप लोगों के सामने न्योरा वैली नेशनल पार्क, ये भी आप लोगों को वेस्ट बंगाल में देखने को मिलेगा। लोकेशन आप लोगों के सामने है। इंटरेस्टिंग बात क्या है इसके बारे में, न्योरा वैली नेशनल पार्क जो है यहाँ पर ये स्टेब्लिश किया गया था 1986 में, और काफी रिच ये जो आप लोगों को बायोलॉजिकल जोन देखने को मिलेगा, यानी कि फ्लोरा एंड फ्यूना, यानी कि पशु पक्षी और पेड़ पौधे बहुत ज्यादा आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे। क्लिंगपोंग जो डिस्ट्रिक्ट है वेस्ट बंगाल का, वहां पर ये सिचुएटेड है क्लिंगपोंग डिस्ट्रिक्ट, ओके। और जो फेमस है यहाँ पर यह है रेड रेड पेंडा, ठीक है, रेड पांडा आप लोग बोल सकते हैं इसको, तो इसके लिए फेमस है। तो पूछा जा सकता है कि नेओरा जो वैली नेशनल पार्क है वो किसके लिए फेमस है, तो यह है रेड पांडा के लिए। तो ये आप लोग इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग जरूर याद रखिएगा। और कलिंगपोंग वेस्ट बंगाल का डिस्ट्रिक्ट है, तो वहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट काफी इंपॉर्टेंट है, अगर आप लोगों को यहाँ से वेस्ट बंगाल से क्वेश्चन आएगा तो इससे आप लोगों को काफी चांसेस है क्वेश्चन आने के। बात की जा रही है सुंदरबन नेशनल पार्क के बारे में। लोकेशन आप लोगों के सामने है, यहाँ पर आप लोगों ने सुंदरबन डेल्टा का भी नाम सुना होगा, वो भी आप लोगों को यहीं पर देखने को मिलता है। गंगा, ब्रह्मपुत्रा और इसके अलावा आप लोगों को मेघना जो मिलकर डेल्टा बनाती है उसको बोलते हैं सुंदरबन डेल्टा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो बात की जा रही है इसके बारे में, ये आप लोगों को नेशनल पार्क, ये आप लोगों को नेशनल पार्क के साथ में यहाँ पर आप लोगों को टाइगर रिजर्व और बायोस्फीयर रिजर्व भी देखने को मिलेगा जो कि वेस्ट बंगाल में सिचुएटेड है। फोर मई 1984 में इसको नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था और यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का भी दर्जा दिया गया इसको 1987 में, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पर इसको कंसिडर किया जाता है world network of biosphere reserve जो कि man and the biosphere reserve की लिस्ट में आता है और 2001 में इसको इस लिस्ट में रखा गया था। तो ये तो इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो कि आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। इसी के साथ में यहाँ पर आप लोगों से जो रिलेटेड एनिमल है ये है बंगाल टाइगर, काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप लोग जरूर याद रखिएगा। ये बंगाल टाइगर पर्टिकुलर इसी के नाम पर आप लोगों को देखने को मिलता है, तो इससे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये भी सुंदरबन नेशनल पार्क में आप लोगों को देखने को मिलता है। ओके, तो ये कुछ बातें थी इसके बारे में, आगे चलते हैं। नेक्स्ट और लास्ट जो नेशनल पार्क है वेस्ट बंगाल का, ये है यहाँ पर जल्दापारा नेशनल पार्क। एक सिचुएशन आप लोगों के सामने है यहाँ पर, ये लोकेशन है आप लोगों की वेस्ट बंगाल के अंदर जो कि आप लोगों के सामने है। इसके अलावा क्या क्या बातें यहाँ पर आप लोगों को याद रखनी है। सबसे पहला आप लोगों को देखने को मिलेगा जो सिचुएटेड है यहाँ पर ईस्टर्न हिमालय, ईस्टर्न हिमालय में आप लोगों को देखने को मिलेगा फुट हिल में। इसी के साथ में वेस्ट बंगाल आप लोगों को लोकेशन होगी। और रिवर इंपॉर्टेंट यहाँ पर कौन सी है, ये है यहाँ पर तोरसा रिवर। तोरसा रिवर के पास में ये देखने को मिलेगा। मई 2012 में इसको डिक्लेयर किया गया था एज ए नेशनल पार्क। और राइनोज आप लोगों को यहाँ पर भी देखने को मिलेंगे, ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है, इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। ओके, तो ये है नेशनल पार्क जो कि आखिरी नेशनल पार्क था वेस्ट बंगाल का। नेक्स्ट स्टेट देखते हैं। आइए अब आप लोगों को गुजरात की सैर पर लेकर चलता हूं, गुजरात की यात्रा पर लेकर चलता हूं। पहले आप लोग एग्जैक्ट निहार लीजिए कि गुजरात कहां पर है। बीचों बीच आप लोगों को भारत देखने को मिल रहा है, हमारा प्यारा भारत, और यहाँ पर वेस्टर्न साइड में आप लोगों को गुजरात नजर आएगा। ये देखिए एग्जैक्ट जो रेड लोकेशन है आप लोगों के सामने, ये गुजरात आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो अब देखेंगे हम लोग गुजरात में कौन कौन सा यहाँ पर नेशनल पार्क आप लोगों को देखने को मिलता है। ओके, तो आइए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कौन कौन सा नेशनल पार्क है जिसकी कैपिटल आप लोगों को गांधीनगर देखने को मिलेगी। तो जो पहला यहाँ पर नेशनल पार्क है ये वंसदा नेशनल पार्क। लोकेशन आप लोगों को यहाँ पर सदर्न एरिया में देखने को मिलेगा, गुजरात के एग्जैक्ट जो लोकेशन है आप लोगों के सामने। ठीक है, ये है यहाँ पर नवसारी डिस्ट्रिक्ट गुजरात में। देख लेते हैं एग्जैक्ट क्या क्या इसके बारे में कुछ बातें आप लोगों के सामने। तो वंसदा, वंसदा को यहाँ पर बंसदा भी बोला जाता है, तो दोनों ही नाम से आ जाए, वी से या फिर बी से, तो आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। कई बार ऐसा कंफ्यूजन डाल दिया जाता है। तो ये आप लोगों को गुजरात में देखने को मिलेगा, सदर्न गुजरात में स्टेब्लिश किया गया था इसको 1979 में एज ए नेशनल पार्क। इसी के साथ में जो यहाँ पर फेमस है ये है स्क्वेरल, यानी कि गिलहरी आप लोगों को देखने को मिलेगी, जो कि पर्टिकुलर एरिया में इस कलर की गिलहरी जो कि फेमस है। ठीक है, तो ये था। आइए आगे बढ़ते हैं।
बात की जा रही है यहाँ पर ब्लैक बक नेशनल पार्क के बारे में। इंटरेस्टिंग है क्योंकि यहाँ पर एक जानवर के नाम पर इसका नाम रखा गया है और location आप लोगों के सामने है यहाँ पर ब्लैक बक नेशनल पार्क की। आइए आगे इसके बारे में जानते हैं कुछ बातें। तो ब्लैक बक जो नेशनल पार्क रखा गया है, ये रखा गया यहाँ पर, ये जो हिरन है ये आप लोगों के सामने है, ब्लैक बक जो आप लोगों को देखने को मिल रहा है, तो इसके नाम पर इस नेशनल पार्क का नाम रखा गया है। क्वेश्चन डायरेक्ट आप लोगों से बन सकता है। इसके अलावा वेलावदार सिचुएटेड देखने को मिलेगा नेशनल पार्क वेलावदार वाले रीजन में, और जो कि आप लोगों को यहाँ पर जो रीजन में, और आप लोग यहाँ पर कई बार डिस्ट्रिक्ट भी आप लोगों से पूछ लिए जाते हैं अगर आप लोग पर्टिकुलर किसी स्टेट के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर गुजरात का, यह है भावनगर डिस्ट्रिक्ट वेलावदार वाले रीजन में आप लोगों को ब्लैक बक नेशनल पार्क देखने को मिलेगा, जिसको 1976 में ये यहाँ पर नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था। इसके अलावा भाल रीजन भी आप लोग याद रखते हैं सौराष्ट्र वाला, ठीक है। तो ये है आप लोगों के सामने exact location और ये जरूर याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। आगे चलते हैं, बात की जा रही है यहाँ पर गिर फॉरेस्ट नेशनल पार्क के बारे में। location आप लोगों के सामने है यहाँ पर, ये पर्टिकुलर एरिया आप लोगों को देखने को मिलेगा। नीचे आप लोगों को यहाँ पर दीव भी देखने को मिल रहा है और अरेबियन सी यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। तो इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन। जो गिर नेशनल पार्क है इसको गिर फॉरेस्ट नेशनल पार्क भी बुलाया जाता है और यहाँ पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। और इसका दूसरा नाम सारन के, इसको सासन के नाम से भी आप लोग याद रख सकते हैं, S A S N, Sasan Gir के नाम से भी आ जाए तो कंफ्यूज नहीं होना है। Forest and the wildlife sanctuary जो आप लोगों को तलाला गिर इन गुजरात में देखने को मिलेगा, स्टेब्लिश किया गया था 1965 में। एशियाटिक जो लायंस है ये आप लोगों को यहाँ पर फेमस देखने को मिलेगा, पर्टिकुलर कहां पर, गिर फॉरेस्ट नेशनल पार्क के अंदर में। तो ये जरूर आप लोग याद रखिएगा जो स्पेशल किसी जानवर के बारे में बताया जा रहा है, क्योंकि पर्टिकुलर नेशनल पार्क स्टेट पूछ लेते हैं कौन से राज्य में है और यहाँ पर जानवर का नाम दे देंगे, कई बार मैच करने के लिए आता है तीन चार का, तो आप लोगों को कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए उसके बारे में। नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पर मरीन नेशनल पार्क, और आप लोग मरीन के नाम से ही जान सकते हैं यहाँ पर ये पानी से रिलेटेड यहाँ पर बात की जा रही है। तो ऐसे ही कुछ आप लोग यहाँ पर जानवर या फिर आप लोगों को ऐसे मछली वगैरह कोई देखने को मिलेगी जो कि पर्टिकुलर एरिया में फेमस है। ये पर्टिकुलर एरिया की location आप लोग देखते हैं, ये क्या है यहाँ पर, ये है गल्फ ऑफ कच्छ। तो गल्फ ऑफ कच्छ में आप लोगों को मरीन नेशनल पार्क देखने को मिलता है। क्या क्या बातें इसके बारे में जो फेमस यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, यह है जेलीफिश। तो मरीन नेशनल पार्क में जो फेमस है जेलीफिश, डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए बन सकता है। इसके अलावा जो location है यह है देवभूमि द्वारिका। द्वारिका आप लोगों ने सुना होगा india में चार धाम है, ठीक है। तो चार धाम कहां कहां पर है उनका भी नाम आप लोग याद रख लीजिए। नॉर्थ में हो गया बद्रीनाथ, गुजरात में आप लोगों को द्वारिका, उड़ीसा में पुरी और साउथ में रामेश्वरम। तो ये चार धाम में से एक है क्या यहाँ पर द्वारिका। तो इसके साथ में आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। और जो चार धाम नॉर्थ india में ही है वो आप लोग जानती है, उनके बारे में इनको आप लोगों को कंफ्यूज नहीं करना है। मैं आप लोगों को पूरे कंट्री के बारे, बात, बारे में बात करता हूं, वरना फोर आप लोगों को वही पता होगा जिसे उत्तराखंड में यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ, वो अलग है, वो छोटा चार धाम है। अगर बड़े चार धाम की बात की जाए तो आप लोगों को देखने को मिलेगा बद्रीनाथ, द्वारका, पुरी और रामेश्वरम। तो इसमें आप लोगों को कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए।
1982, 1982 में इसको डिक्लेयर किया गया था, मरीन नेशनल पार्क का दर्जा इसको दिया गया था। पहले आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा 1972 में इसको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत यहाँ पर इसको इसको आप लोग डिक्लेयर देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं जो इसके बारे में आप लोगों को पता होनी चाहिए। गल्फ ऑफ कच्छ ये याद रखिएगा, डायरेक्टली पूछा जा सकता है। और देवभूमि द्वारका ये इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट है, इसके बारे में भी आप लोगों को आइडिया होना चाहिए। तो ये था यहाँ पर आखिरी नेशनल पार्क। अब आप लोगों को लेकर चलता हूं महाराष्ट्र के अंदर। तो महाराष्ट्र में कौन कौन से नेशनल पार्क है, पहले आप लोग महाराष्ट्र की लोकेशन एक बार निहार लीजिए ताकि आप लोग कनेक्ट कर सकें। बीचों बीच आप लोगों को लोकेशन यहाँ पर नजर आ रही हुई, जो रेड वाला एरिया है, जूम करके देखते हैं पर्टिकुलर एरिया में कहां कहां पर आप लोगों को ये सिचुएटेड है। तो ये हो गया महाराष्ट्र, ठीक है। कैपिटल हो गई यहाँ पर मुंबई, याद रखिएगा। तो पर्टिकुलर एरिया आप लोगों के सामने है। तो देखते हैं यहाँ पर कौन कौन सा नेशनल पार्क है। तो बात करते हैं यहाँ पर चंदोली नेशनल पार्क। लोकेशन आप लोगों के सामने है यहाँ पर महाराष्ट्र के अंदर में, ये है चंदोली नेशनल पार्क की लोकेशन। इसी के साथ में इसके बारे में कुछ बातें जान लेते हैं। यहाँ पर चंदोली नेशनल पार्क को नेचुरल वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया है, ठीक है। तो इसलिए आप लोगों से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। नेशनल पार्क की अगर बात करें, ये सतारा, कोल्हापुर और इसके अलावा यह सांगली डिस्ट्रिक्ट में महाराष्ट्र में, यानी कि तीन डिस्ट्रिक्ट में ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसको 2004 मई में इसको एस्टेब्लिश किया गया था और अगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें तो इसको 1985 में as a wildlife sanctuary declare किया गया था। लिजार्ड चंदोली नेशनल पार्क में इस कलर की आप लोगों को देखने को मिलती है, तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। और ये इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पर वर्ल्ड हेरिटेज साइट की जब बात आ जाती है तो उस पर आप लोग थोड़ा सा ज्यादा फोकस दिया कीजिए। बात की जा रही है यहाँ पर गुगमल नेशनल पार्क के बारे में। लोकेशन है यहाँ पर आप लोगों के सामने एग्जैक्ट यहाँ पर, यह है महाराष्ट्र के अंदर। और अगर इसके बारे में और कुछ बातें करें गुगमल नेशनल पार्क, तो गुगमल नेशनल पार्क जो ये यहाँ पर सिचुएटेड है कहां पर, ये 1974 में महाराष्ट्र में इसको नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था और महाराष्ट्र के ये अमरावती डिस्ट्रिक्ट में आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसके अलावा ये मलघाट जो, मलघाट जो टाइगर रिजर्व है यहाँ पर, उसका पार्ट आप लोगों को ये देखने को मिलेगा। तो ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है कि किस टाइगर रिजर्व का ये पार्ट है, तो मलघाट टाइगर रिजर्व आप लोग याद रखते हैं, मलघाट टाइगर रिजर्व, ठीक है। तो ये भी पूछा जा सकता है कहां पर है, तो ये भी आप लोगों को महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा। ये जो जानवर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है इसको रेटल के नाम से पुकारा जाता है और बेजर, डी यहाँ पर साइलेंट है तो ये भी याद रखिएगा, दोनों ही नाम से इसको पुकारा जाता है। ये पर्टिकुलर कहां पर देखने को मिलता है, ये इस, इस नेशनल पार्क के अंदर आप लोगों को देखने को मिलता है जो कि महाराष्ट्र में सिचुएटेड है। आगे चलता हूं, नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है नावगान, नावगांव, ये नावेगांव नेशनल पार्क यानी कि नया गांव, आप लोगों को नाम से भी यहाँ पर देखते हैं। ये नेशनल पार्क महाराष्ट्र में आप लोगों को यहाँ पर लोकेशन एग्जैक्ट देखने को मिलेगी। इंटरेस्टिंग है यहाँ पर, अभी आप लोगों के सामने देखते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर कहां पर है ये गोंडिया डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र में जो है नावेगांव नेशनल पार्क। नावेगांव का मैंने मीनिंग अभी आप लोगों को बता ही दिया, जो कि बात की जा रही है नए यानी कि नावे होता है यहाँ पर न्यू मराठी में और गांव का मतलब विलेज। तो इसको स्टेब्लिश किया गया था 1975 में। ये काफी इंटरेस्टिंग है यहाँ पर। ये देखिए, ये आप लोगों के सामने है डियर, और कैसा इसका आप लोग वो देखिए, ये बिल्कुल माउस यानी कि चूहे के जैसा आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो चूहे के जैसा जो यहाँ पर जो हिरन पाया जाता है माउस डियर, ये यहाँ पर आप लोगों को एक स्पेशल एनिमल देखने को मिलेगा, तो इसके बारे में आप लोग याद जरूर रखिएगा। यह है नावे गांव यानी कि नया गांव नेशनल पार्क जो कि महाराष्ट्र में स्टेब्लिश है और 1975 में इंदिरा गांधी जी के टाइम पर इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया था। नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पर संजय गांधी नेशनल पार्क के बारे में। संजय गांधी, आप लोगों को पता होगा संजय गांधी का, तो संजय गांधी जी के नाम पर ही इसको संजय गांधी नेशनल पार्क रखा गया है, जो कि हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे। ये लोकेशन आप लोग यहाँ पर देखते हैं, इसकी एग्जैक्ट लोकेशन है, तो इसके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन जान लेते हैं। संजय गांधी नेशनल पार्क जो कि मुंबई में आप लोगों को महाराष्ट्र में देखने को मिलता है, इससे पहले इसको ये बोरीवली नेशनल पार्क के नाम से पुकारा जाता था, यानी कि इसका नाम चेंज किया गया। स्टेब्लिश किया गया था इसको 1996 में। और खनेहरी केव यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगी, ये काफी फेमस है। तो ये एग्जैक्ट लोकेशन कहाँ पर है ये, तो ये नेशनल पार्क में खनेहरी केव कहाँ पर है, संजय गांधी नेशनल पार्क, जिसको पहले बोरीवली नेशनल पार्क भी पुकारा, पुकारा जाता था। तो ये कुछ बातें हैं जो आप लोग इसके बारे में याद रख सकते हैं। आगे चलता हूं, नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पर Tadoba national park. Tadoba national park exact location यहाँ पर है, महाराष्ट्र में आप लोगों को देखने को मिलेगा, या फिर आप लोग हमारी कंट्री के बिल्कुल सेंटर में आप लोग लगभग इसको बोल सकते हैं। इसके बारे में बात करते हैं। और हाँ, ये आखिरी नेशनल पार्क है महाराष्ट्र में। ये आप लोगों को देखने को मिलेगा इस तरीका स्टार वाला यहाँ पर कछुआ टोर्टोइज आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये पूछा जाए कहां पर है, तो ये है टाडोबा नेशनल पार्क के अंदर। ये यहाँ पर चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट में महाराष्ट्र में सिचुएटेड है और महाराष्ट्र का ओल्डेस्ट और लार्जेस्ट नेशनल पार्क है, सबसे पुराना और सबसे बड़ा नेशनल पार्क है, जिसको डिक्लेयर किया गया था 1955 में, यानी कि आजादी से जस्ट बाद में ही इसको कुछ टाइम बाद में ही आप लोग देखने को मिलेगा, इसको नेशनल पार्क का दर्जा दे दिया गया था। ये याद रखिएगा, ओल्डेस्ट और लार्जेस्ट महाराष्ट्र में ये नेशनल पार्क है, ठीक है। तो ये बातें हैं, इसके बारे में आइडिया रख सकते हैं। जो अगला स्टेट है यहाँ पर यह है कर्नाटका। कर्नाटका के नेशनल पार्क देखते हैं। पहले एक बार कर्नाटका की एग्जैक्ट लोकेशन आप लोग देख लीजिए। ये देखिए यहाँ पर आप लोगों के सामने है कर्नाटका, जूम करके देखते हैं, ये रेड वाला पोर्शन आप लोगों को नजर आ रहा होगा, ये है कर्नाटका, ठीक है। कर्नाटका के बारे में आप लोग एक कंफ्यूजन में कन, कई बार आप लोगों के कंफ्यूजन में बात आ जाती है। देखिए आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों को टच करता है कर्नाटका। वैसे आप लोगों को ये कई बार जब हम the hindu का डिस्कशन करते हैं और दूसरी वीडियो में ये कई बार आप लोगों को बताया जा चुका है, तो लोकेशन आप लोगों के सामने है। कैपिटल क्या होगी, ये बेंगलुरु आप लोगों को कैपिटल देखने को मिलेगी। इसके नेशनल पार्क देख लेते हैं। तो जी यहाँ पर नेशनल पार्क है, पहला बात की जा रही है यहाँ पर, यह है नागरहोल नेशनल पार्क। लोकेशन आप लोगों के सामने है यहाँ पर एग्जैक्ट, ये आप लोगों को लगभग साउथ में कर्नाटका में देखने को मिलेगा। तो जान लेते हैं इसके बारे में कुछ बातें। तो यहाँ पर नागरहोल नेशनल पार्क को राजीव गांधी नेशनल पार्क के नाम से भी पुकारा जाता है। इसी के साथ में यहाँ पर ये जो दो डिस्ट्रिक्ट हैं कर्नाटका के, वहां पर देखने को मिलेगा, एक है कोडागू और दूसरा है मैसूर। तो दो डिस्ट्रिक्ट में ये सिचुएटेड है कर्नाटका के। और इसी के साथ में ये है यहाँ पर नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व, इसका पार्ट भी है ये, जो कि नागरहोल नेशनल पार्क स्टेब्लिश किया गया था 1988 में। और फेमस कहाँ के हैं, इंडियन लेपर्ड। आप लोगों को यहाँ पर ये लोकेशन आप लोग देखते हैं इसकी, और ये लेपर्ड है, तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा, पूछा जा सकता है डायरेक्ट। और संजय गांधी नेशनल पार्क इसका दूसरा नाम है, इस नाम से भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। और दो डिस्ट्रिक्ट में पड़ रहा है, तो ये कुछ बातें हैं जो आप लोग इसके बारे में याद रख सकते हैं। आगे चलता हूं, नेक्स्ट है यहाँ पर यह है अंसी नेशनल पार्क। कहां पर है, कर्नाटका में। लोकेशन कहां है एग्जैक्ट, ये है एग्जैक्ट लोकेशन। इंटरेस्टिंग है, इसके बारे में कई सारी बातें आप लोगों को जानने को मिलेगी।
इसको अंसी नेशनल पार्क या फिर अंसी टाइगर रिजर्व के नाम से भी पुकारा जाता है। कहां पर देखने को मिलेगा? यह है उतारा कन्नड़ा, ठीक है। तो यहां पर देखने को मिलेगा, उतारा का मतलब है यानी कि नॉर्थ, ठीक है। तो इस तरीके से देख सकते हैं। और इससे पहले अभी रिसेंटली इसका नाम चेंज किया गया, पहले ये था, अब इसका नाम काली टाइगर रिजर्व रखा गया है। रीजन क्या है? रीजन है काली रिवर। काली रिवर आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी जिस जो इसको सराउंडेड करती है, तो इसी के नाम पर इसका नाम चेंज करके अब काली जो यहां पर कर दिया गया है, ये कर दिया गया है काली टाइगर रिजर्व। स्टेब्लिश किया गया था 1987 में और फेमस कहीं के लिए है, ये है एलिफेंट। तो हमारी कंट्री में जो एलिफेंट पाए जाते हैं मैक्सिमम सदर्न इंडिया में आप लोगों ने देखने को मिलेगा, बहुत सारे हाथी पाए जाते हैं। तो उसके बारे में भी आप लोग हल्का सा याद रखिएगा। अंसी या फिर काली किसी भी नाम से आ जाए, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर यह है Bandipur national park. Exact location आप लोगों के सामने है यहाँ पर, ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। ये एग्जैक्ट लोकेशन यहाँ पर आप लोगों के सामने है। तो यहाँ पर थोड़ा सा इसके बारे में आप लोग जरूर याद रखिएगा। तो ये कर्नाटका में सिचुएटेड है, ठीक है, कर्नाटका में सिचुएटेड है। और इसके अलावा ये नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का भी पार्ट है और एक प्रमुख टाइगर रिजर्व आप लोग इसको कर्नाटका के अंदर बोल सकते हैं। स्टेब्लिश किया गया था 1974 में और ब्लैक टेल पाइथन या फिर इंडियन रॉक पाइथन ये यहाँ पर फेमस है, जो कि एक अजगर आप लोग को इस पर्टिकुलर लोकेशन में देखने को मिलता है। तो इसके बारे में भी आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। केरला के बॉर्डर पर लगभग आप लोग इसको बोल सकते हैं सदन में, ठीक है। तो इसके बारे में आइडिया होना चाहिए। आगे चलता हूं। नेक्स्ट है यहाँ पर बानीरघाटा नेशनल पार्क। लोकेशन कहां पर है? लोकेशन आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं बेंगलुरु वाले रीजन के पास में, यानी कि जो कैपिटल है यहाँ पर कर्नाटका की, वहां पर आप लोगों को यह देखने को मिलेगा। Bannerghatta national park near Bangalore Karnataka found किया गया था 1970 में और इसको नेशनल पार्क जो डिक्लेयर किया गया था ये 1974 में डिक्लेयर किया गया था। इसके अलावा 2002 में इसका कुछ पोर्शन आप लोगों को बायोलो यहाँ पर बायोलॉजिकल रिजर्व जो यहाँ पर बन्नेरघट्टा बायोलॉजिकल पार्क जिसको पुकारा जाता है उसमें भी आप लोगों को देखने को मिलता है। व्हाइट टाइगर ये आप लोगों को देखने को मिलता है, या फिर ब्लीच्ड टाइगर आप लोग इसको बोल सकते हैं। ये एग्जैक्ट लोकेशन आप लोगों की कहां पर है? ये है बन्नेरघट्टा नेशनल पार्क में। तो कहां पर पाया जाता है डायरेक्ट आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो लोकेशन जरूर याद रखेगा। और जो पर्टिकुलर एक ये मैं आप लोगों को बताकर चल रहा हूं ना एनिमल का नाम, ये आप लोगों को जरूर याद रखना है क्योंकि इससे डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों को कई बार पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं, यह है Kudremukh national park. Kudremukh national park exact location आप लोगों को यहाँ पर कर्नाटका के अंदर देखने को मिलेगी। इसके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग बातें जान लेते हैं। कुद्रेमुख नेशनल पार्क ये कहां पर है? ये यहाँ पर चिकमंगलूर डिस्ट्रिक्ट जो कि कर्नाटका के अंदर पड़ता है और 1987 में इसको डिक्लेयर किया गया था एज ए नेशनल पार्क। इसके अलावा यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा लंगूर। इस तरीके लंगूर आप लोगों को नॉर्मली अफ्रीका में देखने को मिलते हैं, तो लॉन्ग टेल मकाओ इनको बोला जाता है नॉर्मली। तो ये वाला जो इस तरीके का जो लंगूर है ये भी आप लोगों को इस नेशनल पार्क में देखने को मिलता है। तो इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं।
तो कर्नाटका कंप्लीट, अब चलते हैं गोवा में। आइए आप लोग की गोवा की सैर कराते हैं। तो गोवा में कौन सा नेशनल पार्क है, तो ओनली इकलौता नेशनल पार्क है, उसके बारे में जानेंगे। इससे पहले आप लोग एग्जैक्ट location देखिए गोवा की कहां पर है। ये बीचों बीच आप लोगों को रेड स्पॉट नजर आ रहा होगा, ये है एग्जैक्ट गोवा की location, ये देखिए यहाँ पर, ठीक है, ये है एग्जैक्ट location गोवा की, कैपिटल पणजी देखने को मिलेगी। तो इसके बारे में जानते हैं यहाँ पर एकलौता नेशनल पार्क, जिसका नाम भी यहाँ पर क्या है, भगवान महावीर या फिर मोलेम नेशनल पार्क। ये एग्जैक्ट location है जो कि कर्नाटका के बॉर्डर पर आप लोगों को देखने को मिलती है। तो कुछ बातें जानते हैं इसके बारे में, क्या है इंटरेस्टिंग बातें। तो पहले तो आप लोगों को दो नाम इसके याद रखने हैं, भगवान महावीर या फिर मोलम। तो दोनों के नाम से मोलम, दोनों के नाम से आप लोगों से पूछा जा सकता है इस नेशनल पार्क का नाम, ठीक है। तो कहां पर है ये सिचुएटेड, ये आप लोगों को गोवा में देखने को मिलेगा और ये है सेंगुअम तालुका, ठीक है। तो यहाँ पर तालुक या फिर तालुका आप लोग बोल सकते हैं। तो ये पर्टिकुलर गोवा में 1978 में इसको स्टेब्लिश किया गया था। और यहाँ पर इसके अलावा यह है दूध सागर फॉल भी आप लोग यहाँ पर याद रखते हैं। आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन कई बार इस तरीके के पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो ये कुछ बातें थी जो आप लोगों को गोवा के बारे में पता होना चाहिए। देखिए मुझे लग रहा है कि अगर हम लोग कंटिन्यू करेंगे, पांच स्टेट मैंने कंटिन्यू कर दिए हैं, अगर आगे भी कंटिन्यू करता हूं तो केरला, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, चार राज्य बचे हुए हैं जिनमें काफी नेशनल पार्क हैं। अगर इसको ऐसे ही कंटिन्यू रखता हूं तो मुझे लग रहा है कि एक घंटे से ज्यादा की वीडियो बन जाएगी। I think मुझे इसको डिवाइड कर देना चाहिए। स्टार्टिंग में मुझे लग रहा था कि कवर हो जाएगा, पर लेकिन काफी नेशनल पार्क मिल गए यहाँ पर। तो आगे अब जो दूसरा पार्ट इसका आएगा आप लोग उसको देखिएगा, तो क्योंकि ये काफी लंबा हो जाएगा फिर बोरिंग भी हो जाता है, तो दूसरा पार्ट भी इसका डाल दूंगा। तो पहले इसको एंजॉय कीजिए, फिर अभी इसका आप लोगों को दूसरा पार्ट मिल जाएगा। ओके, तो आज तक के लिए इतना ही। Thanks a lot for listening. जय हिंद। तो आइए नजर डालते हैं अब नेक्स्ट राज्य पे जो कि है तेलंगाना। तेलंगाना में देखते हैं कौन कौन से नेशनल पार्क हैं। उससे पहले एक बार आप लोग location देख लीजिए, एग्जैक्ट तेलंगाना है कहां पर। ये रेड स्पॉट आप लोगों के सामने है, बीचों बीच आप लोगों को लगभग नजर आ रहा होगा। थोड़ा सा जूम करके देखते हैं, ये है तेलंगाना। 2014 में तेलंगाना को आंध्र प्रदेश से अलग कर कर एक अलग राज्य का दर्जा दिया गया था। कैपिटल है हैदराबाद, जो कि यहाँ पर आप लोगों को नजर आ रही होगी, और यह है तेलंगाना राज्य। तो देखते हैं कौन कौन सा नेशनल पार्क है। तो जो फर्स्ट नेशनल पार्क यहाँ पर है यह है Kasu Brahmananda Reddy national park. Exact location यहाँ पर देखते हैं, लगभग आप लोगों को ये, ये साउथ वेस्ट में यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जो कि location है तेलंगाना के अंदर। इसका ये नाम है, इसके अलावा एक और नाम से इसको पुकारा जाता है, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। ये तो है कासु ब्रह्मानंद रेड्डी नेशनल पार्क। इसके अलावा इसको चिरान फोर्ट पैलेस के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो ये भी नाम पूछ लिया जाता है कई बार, लोकल नाम भी आप लोग याद रख सकते हैं। लोकेटेड कहां पर है ये आप लोगों से हिल का नाम पूछा जा सकता है कि जुबली हिल कहां पर है, तो ये आप लोगों को तेलंगाना के अंदर नजर आएगी हैदराबाद में। तो इस तरीके से बने क्वेश्चन तो भी आप लोगों को पता होना चाहिए। नेशनल पार्क का जो ईयर है इसको 1998 में इसको डिक्लेयर किया गया था as a national park. Normally यहाँ पर जो ये देखने को मिलेगा ये है पेंगोलिन, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। कुछ दिनों पहले हम लोगों ने न्यूज़पेपर के डिस्कशन में भी इसके बारे में डिस्कस किया था, आप लोगों को याद होगा, ठीक है। काफी ज्यादा जो इस तरीके के जो, जो इस तरीके आप लोगों को जानवर देखने को मिलेंगे, इनका काफी ज्यादा शिकार किया जाता है आज की डेट में, अलग अलग रीजन की वजह से, कहीं खाने की वजह से तो कहीं दवाइयों की वजह से, जिसकी वजह से घटते हुए जा रहे हैं आज की डेट में हमारी सोसाइटी में।
अगला नेशनल पार्क है, यहाँ पर बात की जा रही है महावीर हरिना, ये आप लोग हिरन बोल सकते हैं, ठीक है। ये है वनस्थली नेशनल पार्क। लोकेशन आप लोगों के सामने है यहाँ पर हैदराबाद के पास आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पर जो ये नेशनल पार्क है। तो कुछ बातें इसके बारे में क्या है यहाँ पर, तो पहले आप लोगों को नाम ही पता होना चाहिए, महावीर हरिना वनस्थली नेशनल पार्क। तो ये हिरन यानी कि जो डियर होते हैं, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा कि नेशनल पार्क, a deer national park भी लोकेटेड इसको बोला जाता है डियर के नाम से भी, जो कि तेलंगाना में हैदराबाद, ठीक है। तो हैदराबाद लोकेशन है और यहाँ पर हैदराबाद सिटी का ये लार्जेस्ट ग्रीन लंग के तरीके से इसे देखा जाता है हैदराबाद सिटी में, यानी कि जो प्योर हवा करने का काम करता है मैक्सिमम, तो काफी ग्रीनरी आप लोग इसको बोल सकते हैं। 1975 इंदिरा गांधी के टाइम पर जब इमरजेंसी लगाई गई थी हमारी कंट्री में, उस टाइम पर इसको नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था। किंगफिशर भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, जो ये चिड़िया है, इसके बारे में भी आप लोग आइडिया रख सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर यह है मुरुगावानी नेशनल पार्क, ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा हैदराबाद के अंदर। ये नॉर्मली माना जाता है, ये आप लोगों को यहाँ पर मृग यानी कि हिरन आप लोगों ने सुना होगा, तो उसी के नाम से यहाँ पर इसका नाम देखते हैं मुरुगावानी नेशनल पार्क, जो कि आप लोगों को ये भी हैदराबाद में देखने को मिलेगा। हैदराबाद तेलंगाना में डिक्लेयर किया गया था 1994 में। और इसके अलावा जैकबिन कुको, ये आप लोग यहाँ पर इस तरीके की चिड़िया है जो देख सकते हैं। इसके अलावा जो स्पॉटेड डियर होते हैं यानी कि जो जो हिरन होते हैं और उन पर वो चित्तेदार जो हिरन होते हैं, ये लगभग आप लोग यहाँ पर 350 यानी कि 350 के करीब आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और लगभग छह लगभग 600 डिफरेंट तरीके के प्लांट्स आप लोगों को इसके अंदर देखने को मिल जाएंगे। तो काफी इंटरेस्टिंग नेशनल पार्क आप लोग इसको भी बोल सकते हैं। चलते हैं अगले राज्य की ओर जिसका नाम है आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश में देखेंगे, पर उससे पहले आप लोग एक बार लोकेशन निहार लीजिए आंध्र प्रदेश की। ये देखिए जो रेड स्पॉट आप लोगों को यहाँ पर नजर आ रहा है, ये है आंध्र प्रदेश। जूम करके थोड़ा देखते हैं, ये है आप लोगों के सामने आंध्र प्रदेश। अगर आंध्र प्रदेश की कैपिटल की बात करें तो अब तक जो कैपिटल है वो है हैदराबाद, पर लेकिन अगले आने वाले कुछ टाइम में आप लोगों को जो इसकी कैपिटल देखने को मिलेगी वो देखने को मिलेगी यहाँ पर अमरावती, ठीक है। तो आने वाले टाइम में अमरावती कैपिटल देखने को मिलेगी, तो उसके बारे में भी आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। फिलहाल के लिए दोनों की कैपिटल एक ही है, आंध्र प्रदेश की भी और तेलंगाना की भी। तो देखते हैं कौन कौन से नेशनल पार्क है इसके अंदर। ये है यहाँ पर श्री वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क, तो कहां पर देखने को मिलेगा? ये आप लोगों को हैदराबाद में देखने को मिला। एग्जैक्ट लोकेशन ये देख सकते हैं, हैदराबाद के साउथ में है ये पर्टिकुलर जो नेशनल पार्क है। इसके साथ में इसके बारे में आप लोगों को कुछ बातें और पता होनी चाहिए। पहला तो इसका नाम आप लोगों को पता होना चाहिए, लोकेशन हैदराबाद में है। इसके अलावा नेशनल पार्क के साथ में बायोस्फीयर रिजर्व कौन सी हिल में आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर जो है ये आप लोग नाम याद रखते हैं, ये है सिचाचलम, ठीक है, जो हिली एरिया है वहां पर, वहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिसको बायोस्फीयर रिजर्व भी डिक्लेयर किया गया था इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा। इसके अलावा ये काफी फेमस है किसके लिए, कई सारे वाटरफॉल आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे, उसके लिए भी काफी फेमस है। जैसे आप लोगों के सामने यहाँ पर ये है टालाकोना, इसके अलावा ये है यहाँ पर गुंडालाकोना, इसके अलावा यहाँ पर है गुंजाना। तो ये कुछ ऐसे नेशनल, ये यहाँ पर कुछ ऐसे वाटरफॉल है जिनका नाम आप लोग याद रख सकते हैं। बाकी सितंबर 1989 में इसको स्टेब्लिश किया गया था। ये एक डिफरेंट तरीके का पक्षी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, इसका नाम है ब्लू फेस मालकोहा और स्मॉल ग्रीन बेल्ड मालकोहा, ठीक है। देख सकते हैं इसकी चोंच भी हरे रंग की है, आंखें भी कुछ कुछ हरी रंग, रंग की नजर आ रही होगी, गाढ़े हरी की। और ये पूरा आप लोग देखते हैं इस तरीके का पक्षी भी यहाँ पर पाया जाता है।
अगला नेशनल पार्क है यहाँ पर, यह है पापी कोंडालू नेशनल पार्क। तो पापी आदमी आप लोगों ने सुना होगा कि पापी आदमी है, क्या क्या वो काम कर रखे हैं, तो इसी तरीके से यहाँ पर पापी के नाम से आप लोग नाम याद रखते हैं। तो location आप लोगों को आंध्र प्रदेश में यहाँ पर एग्जैक्ट आप लोगों के सामने ये location है। कुछ बातें जानते हैं इसके बारे में, नेशनल पार्क के बारे में। इसको पापी कोंडालू नेशनल पार्क और पापी हिल भी पर्टिकुलर एरिया यहाँ पर बोला जाता है। ईस्ट गोदावरी या फिर वेस्ट गोदावरी जो एरिया है वहां पर ये लोकेटेड आप लोगों को नजर आएगा। इसी के साथ में अभी पहले कुछ पार्ट इसका बाहर भी हुआ करता था जो पापी कोंडालू है, पर लेकिन आज की डेट में ये बाहर नहीं रहा है, क्योंकि उस पर्टिकुलर एरिया में आप लोगों ने सुना भी होगा यहाँ पर पोलावरम डैम प्रोजेक्ट काफी लंबे समय से न्यूज में था, तो उसकी वजह से वो वो रास्ता साफ हो गया यहाँ पर। अब ये कंप्लीटली यहाँ पर आप लोगों को इनसाइड देखने को मिलेगा। स्टेब्लिश किया गया था 2008 में इसको स्टेब्लिश किया गया था। गोर या फिर इंडियन बेसन, ये आप लोग इस तरीके जो भैंस या सांड आप लोग बोल सकते हैं यहाँ पर, ये जानवर है जो कि देखने को मिलता है पर्टिकुलर एरिया में, ठीक है। तो location आप लोग जरूर याद रखिएगा, आंध्र प्रदेश के अंदर गोदावरी, ईस्ट गोदावरी और वेस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट के अंदर। नेक्स्ट जो राज्य है हमारा ये है केरला, और केरला और तमिलनाडु पे थोड़ा सा ध्यान से दीजिएगा क्योंकि कई सारी बाढ़ वगैरह और कई सारे आप लोगों को साइक्लोन की वजह से दोनों जो एरिया है काफी न्यूज में रहते हैं, और अगर बाढ़, साइक्लोन या कोई भी ऐसी प्रॉब्लम देखने को मिलती है तो ये राज्य काफी यहाँ पर आप लोगों को इन सब चीजों का नुकसान देखने को मिलता है। तो इसलिए इसके बारे में आप लोग थोड़ा सा ज्यादा फोकस दीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस आप लोगों के काफी ज्यादा बन जाते हैं। Exact location पहले केरला के बारे में देखते हैं, उसके बाद में तमिलनाडु के बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये है केरला, देख सकते हैं ऊपर हो गया कर्नाटका और यहाँ पे हो गया तमिलनाडु, दो बॉर्डर के साथ में टच करता हुआ आप लोगों को नजर आएगा। थोड़ा सा जूम और करके देख लेते हैं, ये आप लोगों के सामने exact location केरला की यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। अगर कैपिटल की बात करें तो तिरुवनंतपुरम आप लोगों को यहाँ पर केरला की कैपिटल नजर आती है। तो यहाँ पर जो नेक्स्ट है अन्नामुडी सोला नेशनल पार्क, ये exact location आप लोगों के सामने केरला में यहाँ पर देखते हैं, लगभग ये कॉर्नर पे देखने को मिलेगा केरला और तमिलनाडु के। तो इस पर्टिकुलर एरिया के बारे में जानते हैं, तो नाम आप लोगों को याद ही रखना है, अन्नामुडी सोला नेशनल पार्क एक प्रोटेक्टेड एरिया है ये वेस्टर्न घाट में। देखिए जब जब वेस्टर्न घाट की बात आती है तो आप लोगों को और भी कई सारी बातें याद रखनी होती है। एक तो वेस्टर्न घाट को हॉट स्पॉट वाला एरिया आप लोगों को देखने को मिलता है, ये हमारी कंट्री में लोकेटेड है वेस्टर्न घाट में, या फिर तो आप लोग नॉर्थ ईस्ट वाला जो रीजन है या फिर हमारी कंट्री का जो नॉर्थ वाला रीजन है, खासकर वो वाला रीजन आप लोगों को यहाँ पर नजर आता है। तो उसके अंदर वेस्टर्न घाट में इदुक्की डिस्ट्रिक्ट में केरला के अंदर आप लोगों को ये नेशनल पार्क देखने को मिलेगा, जिसको 2003 में स्टेब्लिश किया गया था। इसके अलावा जो यहाँ पर कई सारे जो नेशनल पार्क है इन सबको मिलाकर ये आप लोगों सारे जो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है उसके अंदर इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर भी इनको सेलेक्ट किया गया है। खासकर अगर बात करते हैं वेस्टर्न घाट के बारे में बात कर रहा हूं, ठीक है, तो वेस्टर्न घाट के बारे में आप लोग जरूर याद रखिएगा। तो इसलिए यहां से क्वेश्चन आप लोग के बन जाते हैं कई बार। और वेस्टर्न घाट अभी कई कई रीजन की वजह से अभी न्यूज में था, जब से केरला में बाढ़ आई उन सब रीजन की वजह से, क्योंकि उससे पहले दो तीन कमेटी सेटअप की जा चुकी थी। उन कमेटी के सेटअप करने के बाद भी यहाँ पर कि ये कोई भी ऐसा स्टेट गवर्नमेंट ने स्टेप नहीं उठाया ताकि वहां पर उसको कंट्रोल किया जाए, उन रीजन की वजह से भी ये काफी न्यूज में थे, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर है ये नीलागिरी थार, ये इस तरीके का आप लोगों को देखने को मिलेगा, इसको नील गाय आप लोग बोल सकते हैं। वैसे ये इस तरीके का जानवर यहाँ पर पाया जाता है। Exact location आप लोगों के सामने है। आगे चलते हैं।
अगला है नेक्स्ट यहाँ पर यह है Eravikulam national park. Exact location आप लोग यहाँ पर देखते हैं, ये भी साइड में ही आप लोगों को देखने को मिलेगा। लगभग यहाँ पर ये तमिलनाडु है इसके बॉर्डर एरिया में, ठीक है। तो बात क्या की जा रही है, काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। लोकेटेड वेस्टर्न घाट में इदुक्की डिस्ट्रिक्ट, यानी कि जहां पर पहले वाला लोकेटेड था जिस डिस्ट्रिक्ट में, उसी डिस्ट्रिक्ट में आप लोगों को ये देखने को मिलेगा। इसी के साथ में मैंने आप लोगों को बताया था already UNESCO world heritage site का पार्ट है यहाँ पर ये वेस्टर्न घाट का, जो भी आप लोगों को नेशनल पार्क देखने को मिलता है। दो हज़ार तीन में इसको स्टेब्लिश किया गया था। अगर हम लोग इससे पहले वाला जो नेशनल पार्क था उसके बारे में जिक्र करें, ये भी इदुक्की डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगा और 2003 में इसको भी स्टेब्लिश किया गया था। तो इस तरीके से इसके बारे में भी आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं इसके साथ में कंपेयर करने के बाद में। अगर बात करें यहाँ पर जानवर की, तो ये है यहाँ पर नीलगिरी मार्टिन। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर इसको देखते हैं, ये वाला जानवर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है पर्टिकुलर लोकेशन के अंदर में। अगर इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री में आप लोग जाकर देखेंगे तो यहाँ पर बात की जा रही है, यह इराविकुलम राजमाला wildlife sactuaries, जिसको 1975 में डिक्लेयर किया गया था। फिर आगे चल के आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पर इसको नेशनल पार्क बना दिया 2003 में आगे चलने के बाद में। अगला जो नेशनल पार्क है आप लोगों को सिंघम मूवी की याद दिलाने वाला है। बात की जा रही है माथीकेतन सोला नेशनल पार्क। आखिर क्यों सिंघम मूवी की याद दिलाएगा, पहले आप लोग लोकेशन देखिए, ये है exact location. अब बात करते हैं इसके बारे में आगे, जो आप लोगों को वर्ड यहाँ पर देखने को मिल रहा है ये माथी केतन, इसका मतलब होता है माइंड कंफ्यूज, ठीक है ना। जब कहता है ना कि मांझी सटकेल, तो कुछ ऐसा ही देखने को मिलेगा। जब यहाँ पर कोई एंटर करता है इस वाले नेशनल पार्क के अंदर तो वो नॉर्मली रास्ता भूल जाता है, ऐसी बातें बोली जाती है यहाँ पर लोकल लोगों के द्वारा। तो इसीलिए इसके नाम पर ही यहाँ पर माथी केतन, यानी कि जो माइंड कंफ्यूज कर देता है रास्ता भूलने की वजह से जो कोई इसमें एंटर करता है, तो इसी के नाम पर यहाँ पर इसका ये नाम रखा गया है। ये भी लोकेशन क्या है, इदुक्की डिस्ट्रिक्ट में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो माथी केतन सोला नेशनल पार्क इदुक्की डिस्ट्रिक्ट केरला के अंदर नजर आएगा आप लोगों को। नोटिफाइड किया गया था एज ए नेशनल पार्क इक्कीस नवंबर दो हज़ार तीन में, और लोकेशन आप लोगों के सामने है। बात की जा रही है यहाँ पर ब्लैक एंड ऑरेंज, ये ब्लैक रंग भी है आप लोगों के सामने और ऑरेंज कलर भी है। ये है फ्लाई कैचर, ये बर्ड आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है। तो इस तरीके से भी ये भी आइडिया आप लोग रख सकते हैं, ठीक है। तो माइंड कंफ्यूज डायरेक्ट आप लोगों को शब्द देके भी कई बार पूछा जाता है, तो ये शब्द जरूर याद रखिएगा इस तरीके अगर जिसका कोई पर्टिकुलर मीनिंग होता है तो। नेक्स्ट नेशनल पार्क भी काफी इंटरेस्टिंग है, बात की जा रही है पंपादुम सोला नेशनल पार्क, ये भी काफी इंटरेस्टिंग है। ये भी आप लोगों को एक मूवी की याद दिलाएगा, नागिन मूवी की। <laughs> तो लोकेशन आप लोगों के सामने एग्जैक्ट, ये एग्जैक्ट केरला और तमिलनाडु के बॉर्डर पर देखने को मिलेगा। क्या बातें की जा रही है, पहले इसका आप लोग मीनिंग देख लीजिए एक बार। पंपादुम का मतलब है the forest where snake dance, यानी कि जहां पर सांप नाचते हैं वो वाला फॉरेस्ट, इसको बोला जाता है पंपादुम, ठीक है। तो नागिन मूवी में जिस तरीके से सांप नाचते हुए नजर आते हैं, कहने का मतलब यह है जो सांप है यहाँ पर वो डांस करते हुए आप लोगों को देखने को मिलेंगे, उसके नाम पर यहाँ पर इसका नाम रखा गया पंपादुम सोला नेशनल पार्क। और एक इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन हो रहा है कि ये स्मॉलेस्ट यानी कि सबसे छोटा नेशनल पार्क है जो आप लोगों को केरला में देखने को मिलेगा, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। इसके अलावा कहां पर पाया जाता है, यह है प्लानी हिल, प्लानी हिल वाला पर्टिकुलर एरिया है जहां पर आप लोगों को वंदुर्व ये वाला पीक है जहां पर आप लोगों को ये देखने को मिलेगा।
2003 में इसको as a national park establish किया गया था। location आप लोगों को यहाँ पर दिखाई दी। इसके अलावा नीलगिरी वुड पिजन यानी कि कबूतर आप लोगों को इस तरीके यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये जो नाम डिफरेंट आप लोगों को थोड़ा बताया गया, इसका मीनिंग क्या है, इसके बारे में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और सबसे छोटा अगर पूछे कि केरला का नेशनल पार्क कौन सा है तो वो भी दर्जा इसी के नाम पर दर्ज कराया गया है। तो ये भी आप लोगों को हल्का सा आइडिया रखना है। आगे चलता हूं। अगला नेशनल पार्क काफी फेमस है और पेरियार रिवर का भी नाम आप लोगों ने सुना होगा, तो उसके बेस पर भी आप लोग याद रख सकते हैं। पेरियार नेशनल पार्क ये exact location है, ये भी आप लोगों को बॉर्डर एरिया में ही देखने को मिलेगा, तमिलनाडु और केरला वाले रीजन में। इसके अलावा इसके बारे में कुछ और बातें हैं आप लोगों के सामने। पेरियार नेशनल पार्क या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये भी आप लोग देखते हैं, इसके नाम से भी इसको देखते हैं। प्रोटेक्टेड एरिया है ये आप लोगों को जो देखने को मिलेगा नियर, यहाँ पर दो तीन डिस्ट्रिक्ट का भी नाम आप लोग याद रख सकते हैं। तीन डिस्ट्रिक्ट कौन कौन से हैं, जो पहला है यहाँ पर इदुक्की, जो कि हम लोग कई बार डिस्कस चुके डिस्कस कर चुके हैं। इसका अगला है जो है यह कोट्टायम, और जो थर्ड डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर यह है पथना मिथि, मिथिता, ठीक है। तो इसका नाम भी आप लोग याद रख सकते हैं। केरला के अंदर आप लोगों को ये exact location देखने को मिलेगी। कुछ और बातें आप लोग याद रखेगा, ये खासकर अगर एलिफेंट रिजर्व की बात करते हो, टाइगर रिजर्व, तो उसके लिए भी ये आप लोगों को नेशनल पार्क देखने को मिलेगा, जो कि इसके नाम पर भी जाना जाता है। इसके अलावा दो इंपॉर्टेंट रिवर के नाम आप लोग जरूर याद रखिएगा। पहला मैंने पेरियार बता ही दिया आप लोगों को, और दूसरा यहाँ पर Pamba, P A M B A, तो पंबा रिवर भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो ये दो रिवर भी इंपॉर्टेंट है। और बाकी एलिफेंट और टाइगर के लिए मैंने आप लोगों को बताई दिया। स्टेब्लिश किया गया था इसको 1982, यानी कि उन्नीस सौ बयासी में इसको स्टेब्लिश किया गया था। और ये जो यहाँ पर गवर्न किया जाता है ये department of forest and the wildlife Kerala के द्वारा, ठीक है। तो ये तो आप लोगों को पता ही होना चाहिए। तो ये पर्टिकुलर एरिया है, इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। आगे चलता हूँ, नेक्स्ट नेशनल पार्क है, उसके लिए आप लोगों को साइलेंट रहना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग साइलेंट वैली नेशनल पार्क के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, तो इसलिए शोर नहीं मचाना, बिल्कुल शांत रहना है, ठीक है। location आप लोग यहाँ पर देखते हैं, यह है Silent Valley National Park exact location आप लोगों के सामने। मैक्सिमम जितने भी नेशनल पार्क आप लोगों को अब तक देखने को मिले हैं केरला में, वो यहाँ पर तमिलनाडु के बॉर्डर के लगते हुए आप लोगों को देखने को मिले हैं हिली वाले एरिया में। तो ये आप लोग इस तरीके से याद रख सकते हैं। इसके अलावा अगर इसके बारे में कुछ बातें की जाए तो Silent Valley National Park second largest national park भी है केरला के अंदर में, जो कि केरला के अंदर में आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसी के साथ में नीलगिरी हिल, ये काफी इंपॉर्टेंट है। नीलगिरी हिल डायरेक्ट क्वेश्चन कई बार ऐसे बन जाते हैं कि कौन सा नेशनल पार्क आप लोगों को नीलगिरी हिल में देखने को मिलेगा, तो तीन चार नेशनल पार्क के नाम दे दिए जाएंगे और फिर पूछ लिया जाएगा। तो यहाँ पर साइलेंट वैली नेशनल पार्क का नाम आप लोगों को नहीं भूलना है। और अगर कोई exact location आप लोगों से पूछे कि जाना है तो आप लोग बताइएगा कि ये मन्नारकड के पालाकड डिस्ट्रिक्ट के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट ऑफ केरला। और इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट बात आप लोगों के लिए क्वेश्चन ये है कि नीलगिरी सब क्लस्टर के अंदर वेस्टर्न घाट के अंदर जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है इसके लिए इसको रिकॉग्नाइज किया गया था 2007 में, और स्टेब्लिश कब किया गया था इसको एज ए नेशनल पार्क, यह है 26 दिसंबर 1980 में, दो हज़ार, छब्बीस दिसंबर उन्नीस सौ अस्सी, नाइनटीन एटी में इसको डिक्लेयर किया गया था। ये है यहाँ पर नीलगिरी वुड पिजन, ये यहाँ पर आप लोग देखते हैं। तो exact location आप लोगों को बता ही दी गई है, तो इसके बारे में ये कुछ बातें हैं जो आप लोगों को पता होना चाहिए। तो ये था आखिरी नेशनल पार्क केरला के अंदर। आइए अब चलते हैं तमिलनाडु के अंदर।
तो तमिलनाडु के बारे में जानने को मिलेगा। पहले तो आप लोग यहाँ पर बीच आप लोगों ने तमिलनाडु में गए होंगे तो इसको देखा होगा जरूर। ये है मरीना बीच और ये चोला टेम्पल जो कि यहाँ पर चोला के द्वारा, चोला के जो राजा थे उनके द्वारा बनाए गए थे। लोकेशन एक बार निहार लेते हैं कहाँ पर है एग्जैक्ट। ये बीचों बीच आप लोग यहाँ पर देखने को मिला है जो रेड स्पॉटेड एरिया है तमिलनाडु इंडिया में साउथ के अंदर, ठीक है। और खासकर आप लोगों को पता भी होना चाहिए यहाँ पर जो श्रीलंका से बात आती है टच करने की, तो ये वाला एरिया ही देखने को आप लोगों को मिलता है। तमिलियन इशू यहाँ पर काफी एक मुद्दा रहता है अगर श्रीलंका और यहाँ पर इंडिया के बारे में बात करते हैं। ये है exact location. यहाँ पर आप लोग देखते हैं कैपिटल हो गई चेन्नई और पुडुचेरी भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पर पौंडीचेरी का जो कि यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। इसके अलावा अगर टच करने की बात करें तो आंध्र प्रदेश, कर्नाटका और केरला तीन राज्य इसको टच करते हुए आप लोगों को नजर आते हैं। तो ये थी कुछ इसके बारे में छोटी छोटी मगर मोटी बातें। आइए अब आगे चलते हैं, देखते हैं कौन कौन सा नेशनल पार्क इसके अंदर है। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को बता दूं फिर से मैं, देखिए केरला और तमिलनाडु के जो नेशनल पार्क हैं या पर्टिकुलर एरिया है वो जरूर याद रखिएगा। अभी कई सारे साइक्लोन रिसेंटली आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिले हैं, बाढ़ वगैरह देखने को मिली है, तो इसकी वजह से क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। इसके अलावा जब बात करते हैं मानसून का, नॉर्मल मानसून आप लोगों को हमारी कंट्री में आती हुई दिखती है कहां से, ये आप लोगों को साउथ वेस्ट से मानसून आती हुई दिखती है ऐसे। पर लेकिन जब तमिलनाडु की बात करते हैं तो तमिलनाडु में मानसून आप लोगों को यहाँ से ऐसे आती हुई दिखती है, ठीक है। तो नॉर्थ ईस्ट वाली जो मानसून होती है उसकी वजह से जो खासकर चेन्नई वाले पोर्शन में काफी बाढ़ होती है, वो काफी बारिश होती है, उसकी वजह से चेन्नई में बाढ़ आती है, वो भी आप लोगों को पता है। तो इसीलिए यहाँ पर ये रीजन काफी न्यूज में रहता है, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। तो जो पहला नेशनल पार्क है यहाँ पर यह है गुंडे नेशनल पार्क, ठीक है। तो इसका नाम याद रखिएगा, मजाक कर रहा था, गुंडे नहीं है गुंडी, ठीक है। <laughs> तो यानी कि गुंडा हो गया मेल, ये है गुंडी, ओके। तो फीमेल वाली डाकू है ये, तो इसके <laughs> बारे में आप लोग याद रखिएगा। चलिए जो भी आप लोगों को याद रखना है जैसे तैसे भी आप लोग चाहे उसको याद रख सकते हैं कनेक्ट कर कर। ये है exact location यहाँ पर, ठीक है। exact location आप लोगों के सामने है कहां पर, चेन्नई के पास में। इसके बारे में कुछ छोटी छोटी मगर मोटी बातें यानी कि इंटरेस्टिंग न्यूज कुछ जान लेते हैं। जो गुंडी नेशनल पार्क है लोकेटेड कहां पर है, चेन्नई तमिलनाडु के अंदर देखने को मिलेगा। और एट्थ स्मॉलेस्ट जो नेशनल पार्क आप लोगों को नजर आएंगे इंडिया में उनमें से एक है, क्योंकि very few park situated inside the city है। तो अगर सिटी के अंदर कोई होगा तो आप लोग नॉर्मली देखने को मिलेगा वो छोटा हो ही जाएगा, क्योंकि गांव से लोग इधर उधर से आके वहां पर रहने लगते हैं और फिर क्या किया जाता है, आसपास की लैंड का इंक्रोचमेंट किया जाता है। उसकी वजह से जो आप लोगों को कोई भी अगर पार्क वाला एरिया या फिर देखने को मिलेगा वो घटता हुआ जाता है इसकी वजह से। तो इसलिए अगर सिटी के अंदर कोई पार्क है तो आने वाले कुछ टाइम में वो पार्क डज नॉट एग्जिस्ट हो जाएगा, ये आप लोगों को जरूर देखने को मिलेगा। स्टेब्लिश किया गया था कब, 1977 में। जानवर है कुछ ये मूसक टाइप का, इसका नाम आप लोग याद रखते हैं, ये है हेडगे होक्स, ठीक है। हेड, ये वही वाला हेड है जो हेडगेवार आप लोगों ने सुना होगा। हेडगेवार किससे रिलेटेड है, ये बीजेपी से रिलेटेड है संस्था, आप लोगों को पता ही होगा उसके बारे में, यानी कि फाउंडर और आरएसएस भी आप लोग उनको बोल सकते हैं। तो उसके कनेक्ट करके कुछ भी हो, देखिए आप लोग क्या करना है, बेसिकली किसी को भी कहीं से भी जहां से आप लोग कनेक्ट कर सकते हैं। बेसिक पर्पज ये है, रटना नहीं है, किसी से कनेक्ट करके जहां से भी आप लोग किसी को कर सकते हैं, बस उसको लंबे समय तक आप लोग याद रखते हैं, कोई भी ऐसा तिगड़मबाजी आप लोगों को भेड़नी है, क्योंकि क्वेश्चन में आप लोगों का मेनली अटेम्प्ट होना चाहिए एग्जाम में, वो मुद्दा है, ठीक है। आगे चलता हूं।
अगला नेशनल पार्क काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। बात की जा रही है Gulf of Mannar marine national park. Location आप लोगों के सामने है, यहाँ पर गल्फ ऑफ मन्नार वाला पोर्शन आप लोग देखते हैं। यहाँ पर ये एग्जैक्ट बीचों बीच श्रीलंका और इंडिया के बीच में आप लोगों को लोकेशन इसकी नजर आ रही होगी। अगर बात करें Gulf of Mannar marine national park के बारे में, तो इसके बारे में एक इंटरेस्टिंग बात यह है, अगर आप लोग यहाँ पर घूमने जाएंगे तो एक ऐसी नाव में आप लोग यहाँ पर इस पर्टिकुलर एरिया में दर्शन कराए जाते हैं। अगर आप लोग उस नाव में बैठेंगे तो चारों तरफ यहाँ पर खड़ा होने की जगह होगी ऐसा करके, और बीचों बीच यहाँ पर कांच लगा होगा, यानी कि नाव की जो पैंदी है उसके अक्रॉस आप लोग जाकर मतलब आर पार आप लोगों को देखने को मिलेगा। मछलियां वगैरह जो भी यहाँ पर जानवर होंगे वो उनको आप लोग देख सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पर काफी कुछ आप लोग देखते हैं, पर लेकिन ये लिमिटेड है, ग्लास वाली बोट यहाँ पर अलाउ की जाती है, इसके अलावा ज्यादा कुछ अलाउ नहीं किया जाता है, ठीक है। बाकी का यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट ये आप लोगों के लिए पोर्शन है यहाँ पर कि यहाँ पर 21 जो छोटे छोटे आइलैंड है उनको मिलाकर यहाँ पर ये कंप्लीट एरिया देखने को मिलता है, जो कि गल्फ ऑफ मन्नार वाला एरिया है यहाँ पर, खासकर तमिलनाडु का ईस्ट कोस्ट वाला रीजन आप लोग बोल सकते हैं। तो 21 छोटे छोटे जो आइलैंड है उसको कंसिस्ट करके ये Gulf of Mannar marine national park आप लोगों को देखने को मिलता है। तो अब अगर आप लोगों से कोई क्वेश्चन भी पूछे कि ऐसा कौन सा हमारी कंट्री में नेशनल पार्क है जहां पर 21 आइलैंड है, तो ये आप लोग भी इसका भी आंसर यहां पर इस तरीके से दे सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ बातें स्टेब्लिश किया गया था 1986 में, तो ये आप लोग इसके बारे में आइडिया रख सकते हैं। और बाकी आप लोग यहाँ पर देखते हैं, ये है यहाँ पर दुंगोंग, ठीक है, ये यहाँ पर मछली है जो कि वनरेबल कैटेगरी में आप लोगों को पता है, खासकर साउथ वाले एरिया में अगर आप लोग जाएंगे मछली पालन काफी इंपॉर्टेंट वे है वहां पर मछली पालन करने का, इसलिए कुछ ऐसा चीजें होती हैं कि जैसे ट्रोलर वगैरह यूज किए जाते हैं, तो उसकी वजह से कुछ ऐसी मछलियां हैं वहां पर जो आज के में काफी खतरनाक वनरेबल कंडीशन में पहुंच चुकी है, यानी काफी कम वहां पर रह चुकी हैं। जब उनके बच्चा देने का टाइम होता है उस टाइम पर भी वहां पर कई बार क्या होता है बंद कर दिया जाता है ट्रोलर वगैरह यूज करने के लिए और मछली पकड़ने के लिए, ताकि जो बच्चे पैदा हैं हो सके वहां पर वो आगे चल के बढ़ सके। तो इसलिए यहाँ पर इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। नेक्स्ट नेशनल पार्क काफी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट है। बात की जा रही है इंदिरा गांधी या फिर अन्नामलाई नेशनल पार्क, दोनों ही नाम से आप लोगों को यहाँ पर पूछा जा सकता है क्वेश्चन, तो दोनों ही नाम आप लोगों को याद रखने हैं। exact location है आप लोगों के सामने यहाँ पर केरला वाले बॉर्डर के लगभग पास में आप लोगों को ये देखने को मिल रहा है। इसके बारे में थोड़ी आगे बातें जानते हैं डिटेल में क्या क्या बातें की जा रही है। अन्नामलाई या फिर इंदिरा गांधी, ये तो याद रखनी है। पहले इसको इंदिरा गांधी के नाम से पुकारा जाता था, अब इसको अन्नामलाई टाइगर रिजर्व या फिर नेशनल पार्क आप लोग ये इसके नाम से पुकारा जाता है। ये Indira Gandhi wildlife sanctuary and national park दोनों कंबाइन करके भी पूछा जाए तो भी आप लोगों को याद रखना है। ये आप लोगों को देखने को मिलेगा अन्नामलाई हिल। तो डायरेक्ट आप लोगों से क्वेश्चन कई बार ऐसे ही पूछ ले जाते हैं कि ये पर्टिकुलर हिल किस राज्य में पड़ती है, तो उसके तरीके से भी आप लोग इसको कनेक्ट कर सकते हैं। पर्टिकुलर हिल का नाम अगर पूछा जाए तो आप लोग याद रखिएगा कि ये पर्टिकुलर हिल है यहाँ पर और ये स्टेट है यहाँ पर, तो वो मैच करने के लिए भी आ जाता है। तो अन्नामलाई हिल में भी पूछा जा सकता है कौन सा नेशनल पार्क है, तो ये क्या है अन्नामलाई टाइगर रिजर्व या फिर Indira Gandhi wildlife sanctuary and national park, ये भी याद रखिएगा। 1989 में यहाँ पर इसको नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था। और सांप नेवले की लड़ाई के बारे में आप लोगों ने कई बार सुना ही होगा, तो यहाँ पर इंडियन ब्राउन मंगूज ये नेवला है यहाँ पर, जो कि आप लोगों को ब्राउन कलर का देखने को मिलता है पर्टिकुलर एरिया में इस नेशनल पार्क में, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। तो आइए अब आगे चलते हैं।
ये है सेकंड लास्ट नेशनल पार्क। इसके बाद में एक नेशनल पार्क और बच जाएगा, नाम है यहाँ पर Mudumalai national park. Exact location आप लोगों के सामने है, यहाँ पर आप लोग देखते हैं यहाँ पर ये एग्जैक्ट लोकेशन यानी कि त्रिकोणीय श्रृंखला यहाँ पर आप लोग देखते हैं तमिलनाडु, और यहाँ पर इधर आप लोग कर्नाटका देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आसपास आप लोगों के सामने है ये जो ये है यहाँ पर मुदुमलाई नेशनल पार्क। इसके बारे में कुछ बातें जान लेते हैं। Mudumalai national park and wildlife sanctuary ये डिक्लेयर किया गया था, टाइगर रिजर्व भी, जो कि north west side Nilgiri hill के आप लोगों को देखने को मिलता है। इसको ब्लू माउंटेन भी बोलते हैं, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। नीलगिरी हिल या फिर नील आप लोगों ने सुना होगा, नील गाय या फिर नीला कलर, तो उसी के नाम पर ब्लू नाम रख दिया है, तो कोई बड़ी तो ऐसा नहीं है कि कोई यहाँ पर बड़ा कोई कॉन्सेप्ट हो गया, तो ऐसे आप लोग कनेक्ट करके देख सकते हैं। तमिलनाडु एरिया हो गया। बाकी जो स्टेब्लिश किया गया था काफी पुराना है, आजादी से पहले की बात की जा रही है 1940। इसके अलावा यहाँ पर लेपर्ड कैट यानी कि ये वाली बिल्ली जिसको आप लोग चीता बिल्ली बोल सकते हैं, ठीक है, <laughs> या फिर आप लोग देखते हैं इस तरीके का जो कलर है इसका, तो थोड़ा सा उसी टाइप की लग रही है। तो ये यहाँ पर काफी इंटरेस्टिंग आप लोग देखते हैं जो जानवर पाया जाता है। आज का देखते हैं नेक्स्ट और लास्ट नेशनल पार्क, नाम है इसका मुकुर्थी नेशनल पार्क। तो ये लास्ट नेशनल पार्क है तमिलनाडु का, जो है कि मुकुर्थी नेशनल पार्क। ये लोकेशन है आप लोगों के सामने। जानते हैं कुछ बातें इसके बारे में भी, क्या क्या बातें यहाँ पर हैं। तो Mukurthi national park located Tamil Nadu में है, पता ही है आप लोगों को। नीलगिरी, नीलगिरी थार ये इसका नेशनल पार्क है, या फिर आप लोग इसको नीलगिरी थार नेशनल पार्क से भी पुकार सकते हैं। देखिए जिस भी नेशनल पार्क के दो नाम है ना, वो तो आप लोग कम से कम देख ही लीजिएगा जरूर, क्योंकि दो नाम अगर आ जाते हैं कहीं पर तो क्वेश्चन बनने के चांसेस काफी ज्यादा हो जाते हैं। तो ये इसके नाम से भी आप लोग इसको याद रखते हैं। इसके अलावा जो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व या India first international biosphere reserve भी इसको बोला जाता है, ये तो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया इसकी वजह से। इसके अलावा पार्ट है यहाँ पर वर्ल्ड हेरिटेज साइट, जो कि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का पार्ट है। फर्स्ट ये है यहाँ पर किससे, फर्स्ट जुलाई 2012 से। तो ये जो पार्क हो गया यहाँ पर, ये काफी इंपॉर्टेंट हो गया। एक तो दो तरीके से आप लोग बोल सकते हैं यहाँ पर biosphere reserve, India first international biosphere reserve, तो ये तो इस वजह से। दूसरा यहाँ पर क्या है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का पार्ट है। इसको जो डिक्लेयर किया गया था पार्क एज ए, ये दिसंबर 2001 में स्टेब्लिश किया गया था, तो इसके बारे में आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है। तो ये है मुकुर्थी नेशनल पार्क, तमिलनाडु में देखने को मिलेगा। और यहाँ पर ब्लैक बुलबुल, ये जो चिड़िया है यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलती है। तो ये कुछ बातें याद रखिएगा। हम लोग यहाँ पर नजर डालेंगे अंडमान एंड निकोबार वाले एरिया पर। तो अंडमान निकोबार वाला जो एरिया आइलैंड है, पहले एक बार उसको मैप में निहार लीजिए ताकि आप लोग उसको अच्छे से कनेक्ट कर पाए। ये जो रेड स्पॉट आप लोगों को बीचों बीच देखने को मिल रहा है बे ऑफ बंगाल में, ये है अंडमान एंड निकोबार वाला एरिया। इधर आप लोगों ये अरेबियन सी देखने को मिलेगा। तो इसको जूम करते हैं यहाँ पर आप लोग फिर इसको ढंग से देख पाएंगे कहां पर ये लोकेशन है और क्या क्या इसके बारे में चीजें हैं वो आप लोग यहां पर समझ पाएंगे। ये देखिए यहाँ पर ये बीचों बीच आप लोगों को दिख रहा है, अंडमान सी भी आ गया, सी के नाम से यहाँ पर। इसके बारे में थोड़ा जान लीजिए। अंडमान और निकोबार आइलैंड, अगर आप लोग इसको अच्छे से जूम करके देखेंगे तो आप इसकी एग्जैक्ट लोकेशन देख पाएंगे क्या क्या इसके अंडर में आते हैं। सबसे ज्यादा नॉर्थ में आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा नॉर्थ अंडमान। इसके अगर थोड़ा नीचे आएंगे, नीचे आएंगे तो आप लोग यहाँ पर मिडिल अंडमान देखने को मिलेगा। अगर थोड़ा सा और नीचे आप लोग यहाँ पर आएंगे तो ये हो गया साउथ अंडमान। नीचे इसकी कैपिटल आप लोग देखते हैं यहाँ पर, ये हो गया पोर्ट ब्लेयर। अब यहाँ पर अगर थोड़ा और नीचे चलेंगे तो लिटिल, लिटिल अंडमान वाला पोर्शन यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो ये अंडमान और निकोबार वाला पोर्शन है आप लोगों के सामने।
अगर थोड़ा सा और आप इस तरीके से नीचे चले जाएंगे तो आप लोगों को फिर क्या देखने को मिलेगा, फिर यहाँ पर आप लोगों को निकोबार वाला पोर्शन देखने को मिलेगा, लिटिल निकोबार हो गया, फिर आप लोग यहाँ पर देखते हैं ये ग्रेट निकोबार हो गया। तो इस तरीके से यहाँ पर आप लोगों को पूरा पॉइंट है। और हमारी कंट्री का जो सबसे नीचे वाला जो पॉइंट माना जाता है सदर्न एरिया में, वो इंदिरा पॉइंट, वो भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है जो कि ग्रेट निकोबार में है। क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, तो इस पर भी आप लोग नजर डाल सकते हैं। ये देखिए नीचे लोकेशन आप लोगों के सामने, थोड़ा और जूम कर लेते हैं, ये है यहाँ पर बिल्कुल, ठीक है, ये इंदिरा पॉइंट है आप लोगों के सामने। ओके, तो ये पर्टिकुलर एरिया को हम लोग यहाँ पर कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहला नेशनल पार्क है आप लोगों के सामने, ये है यहाँ पर कैम्पबेल नेशनल पार्क। अगर आप लोग इसको यहाँ पर देखेंगे एग्जैक्ट, तो यहाँ पर पहले इसके बारे में आप लोग यहाँ पर देखिए एग्जैक्ट क्या है यहाँ पर, यह है लोकेशन इसकी, ये लोकेशन आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगी एग्जैक्ट आप लोगों के सामने है। अगर इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में यहाँ पर जानेंगे तो जो Campbell national Campbell Bay national park है एग्जैक्ट इसका नेम, तो यहाँ पर ये ग्रेट निकोबार वाले एरिया में आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसी के साथ में हमारी कंट्री में जो यूनियन टेरिटरी है उसके अंदर ये आ जाता है। जो इसको दर्जा दिया गया था नेशनल पार्क का, ये 1992, 1992 में दर्जा दिया गया था। और ये एक पार्ट है, अगर आप लोग इसको देखें किसका, ग्रेट निकोबार बायोस्फीयर रिजर्व का, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं। इसके अलावा अगर यहाँ पर एक जानवर की आप लोग बात करें तो क्रैब ईटिंग मैकाओ आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। जो क्रैब होते हैं तो उनको खाने वाले ये आप लोगों को जो बंदर की प्रजाति है ये आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो ये यहाँ पर कैम्पबेल नेशनल पार्क। नेक्स्ट यहाँ पर है गलाथे बे नेशनल पार्क। लोकेशन आप लोगों के सामने यहाँ पर ये एग्जैक्ट लोकेशन आप लोग यहाँ पर देखते हैं इसकी, जो मैप में आप लोगों के सामने ऊपर हो गया यहाँ पर अंडमान सी। इसके बारे में कुछ बातें जानते हैं यहाँ पर। अगर इसके बारे में आप लोग जानेंगे तो गलाथे बे जो नेशनल पार्क है आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये देखने को मिलेगा यहाँ पर यूनियन टेरिटरी अंडमान और निकोबार वाले एरिया में। और इसको जो नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था ये उन्नीस सौ बानवे में इसको नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था। जो रबर क्रैब जो है यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिलेंगे, आप लोगों के सामने यहाँ पर पिक्चर है, ये काफी यहाँ पर पाए जाते हैं इस पर्टिकुलर एरिया में। आगे बढ़ता हूं, आगे बात करते हैं यहाँ पर यह है Mahatma Gandhi marine national park. तो ये भी आप लोग देखते हैं यहाँ पर अंडमान निकोबार वाले एरिया में, ये वाला आइलैंड वाले एरिया में आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसके अलावा इसको नॉर्थ महात्मा गांधी आइलैंड के नाम से भी पुकारा जाता है। अगर निक नेम आप लोग यहाँ पर इस पर्टिकुलर एरिया का देखें तो इसके बारे में कुछ बातें जानते हैं यहाँ पर। इसके बारे में आप लोगों को देखने को मिलेगा महात्मा गांधी जो मैरीन नेशनल पार्क है, ये एक तरीके से नेशनल पार्क ऑफ इंडिया, ये एक तरीके से इसको ये भी बोला जाता है Mahatma Gandhi marine national park या फिर महात्मा गांधी नेशनल पार्क भी कहीं कहीं आप लोगों को लिखा हुआ मिल जाता है ये, ठीक है। तो दोनों ही तरीके से आप लोग इसको याद रख सकते हैं, तो कोई कंफ्यूज नहीं होना है आप लोगों के साथ में। इसी तरीके से नियर वंदूर, ये अंडमान वाला जो आइलैंड वाला एरिया है वहां पर आप लोगों को ये देखने को मिलेगा। 1983 में, उन्नीस सौ तिरासी में इसको यहाँ पर स्टेब्लिश किया गया था और सी टर्टल आप लोगों को यहाँ पर काफी ज्यादा देखने को मिलेंगे। ये पर्टिकुलर लोकेशन मैंने आप लोगों को ऑलरेडी दिखाई दी है। तो महात्मा गांधी जी के नाम से भी आप लोगों को इस पर्टिकुलर एरिया में एक नेशनल पार्क नजर आ जाएगा।
आगे बात की जा रही है यहाँ पर, यह है middle button island national park, ये भी कहां पर देखने को मिलेगा, लोकेशन आप लोगों के सामने एग्जैक्ट यहाँ पर आप लोग देखते हैं अंडमान निकोबार वाले एरिया में। तो इस तरीके से आप लोगों को अगर नाम नाम भी यहाँ पर पता होना चाहिए हल्का सा, उसके बारे में अगर आइडिया रहेगा। स्टेब्लिश किया गया था इसको एज ए नेशनल पार्क 1979 में, अंडमान निकोबार वाले एरिया में आप लोगों को देखने को मिलेगा। जो वाटर लिजार्ड्स हैं ये आप लोगों को यहाँ पर स्पेशल देखने को मिलेगी, काफी ज्यादा जो पाए जाते हैं। लोकेशन आप लोग यहाँ पर सामने है, तो यहाँ पर यह middle button island national park, ठीक है, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, इसके एरिया में जो पाया जाता है। बात की जा रही है यहाँ पर माउंटेन हेरात नेशनल पार्क, ये भी लोकेशन आप लोगों के सामने किस पर्टिकुलर एरिया में ये पाया जाता है, कुछ इसकी स्पेशलिटी यहाँ पर जान लेते हैं। अगर यहाँ पर स्पेशलिटी की बात करें तो बटरफ्लाई हॉट स्पॉट भी इसको बोला जाता है, ये काफी इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट आप लोगों से पूछा जा सकता है कि कौन सा ऐसा नेशनल पार्क है जिसको बटरफ्लाई हॉट स्पॉट बोला जाता है। इसके अलावा जो अंडमान वुड पिकर, यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिला पक्षी, ये भी आप लोगों को यहाँ पर काफी स्पेशल टाइप का एक पक्षी देखने को मिलता है। स्टेब्लिश किया गया था इसको 1969 में अंडमान एंड निकोबार वाले एरिया में, जो कि हमारी कंट्री में एक यूनियन टेरिटरी है। तो इंपॉर्टेंट बन जाता है यहाँ पर इसकी वजह से, जो बटरफ्लाई हॉट स्पॉट की वजह से, तो इसके बारे में हल्का सा आइडिया जरूर रखिएगा। अभी हम लोग हम लोगों ने यहाँ पर मिडिल बटन देखा था, अब यहाँ पर है north button I north button island national park. इसकी लोकेशन आप लोगों के सामने यहाँ पर ये जो देखने को मिलेगा, इसके बारे में क्या स्पेशलिटी है पर्टिकुलर एरिया में। ये जो यहाँ पर स्पेशलिटी की अगर बात करते हैं तो सबसे पहले तो ये अंडमान निकोबार वाले एरिया में आप लोगों को देखने को मिलेगा, स्टेब्लिश किया गया था 1979 में, और यहाँ पर यह है यह डुगोन, ठीक है। तो ये इस तरीके का जानवर जो कि आप लोगों के सी में आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा पर्टिकुलर एरिया में, ये काफी यहाँ पर पाया जाता है, ठीक है। तो इसके बारे में हल्का सा आइडिया रखिएगा कि क्या स्पेशलिटी है, कब स्टेब्लिश किया गया था और किस पर्टिकुलर एरिया में ये है, तो ये कुछ बातें आप लोग जरूर याद आइडिया रखिएगा। बात करते हैं यहाँ पर रानी झांसी मरीन नेशनल पार्क, ये लोकेशन आप लोग यहाँ पर देखते हैं, महात्मा गांधी से भी रिलेटेड आ गया और रानी झांसी से भी रिलेटेड आ गया यहाँ पर, तो दोनों ही पर्सनैलिटी आप लोग यहाँ पर देखेगा। तो ये है एग्जैक्ट इसकी लोकेशन जिस नेशनल पार्क की हम लोग बात कर रहे हैं। इसके अलावा इसके बारे में आप लोग यहाँ पर जानने को मिलेगा, अंडमान निकोबार वाले एरिया में है, ये तो लोकेशन आप लोग पता ही है, बे ऑफ बंगाल में पड़ता है। 1996, 1996 में इसका गठन किया गया था और रानी लक्ष्मीबाई जी की याद में इसका नाम यहाँ पर रखा गया, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। 1828 से अट्ठावन तक इनका यहाँ पर टाइम पीरियड आप लोग देख सकते हैं। अगर बात करें यहाँ पर, यह है यह अंडमान इंपीरियल पिजन, जो एक तरीके का खास कबूतर यहाँ पर पाया जाता है, तो ये प्रजाति आप लोगों को इसके बारे में आइडिया रखना है, जो कि पर्टिकुलर स्पेशलिटी है इस पर्टिकुलर एरिया की। ये है यहाँ पर सैडल पीक नेशनल पार्क। अगर लोकेशन की बात करें तो ये आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, एग्जैक्ट लोकेशन आप लोगों के सामने है यहाँ पर मैप में, जिसकी हम लोग बात करें saddle peak national park Andaman Nicobar वाले एरिया में। अगर बात करें इसके एस्टेब्लिशमेंट की तो 1979 में इसको यहाँ पर स्टेब्लिश किया गया था अंडमान निकोबार वाले एरिया में और बे ऑफ बंगाल में। इसके अलावा अगर बात करें अंडमान हिल म्यान हिल म्याना, तो यहाँ पर ये इस तरीके यहाँ पर पक्षी देखने को मिलेगा, जो कि स्पेशलिटी है इस पर्टिकुलर वाले एरिया की। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार आप लोगों से डायरेक्ट नेशनल पार्क के बारे में पूछ लिया जाता है, किस एरिया में पड़ता है, कब स्टेब्लिश किया गया और क्या स्पेशल कोई अगर पक्षी के बारे में पता चले तो भी आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। आगे चलता हूं, बात करते हैं यहाँ पर साउथ बटन, ये है आइलैंड नेशनल पार्क। मिडिल देख लिया, नॉर्थ देख लिया, अब यहाँ पर बात की जा रही है साउथ के बारे में, ठीक है। तो ये लोकेशन आप लोगों के सामने यहाँ पर एग्जैक्ट आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। मिडिल बटन देखा, साउथ बटन देखा, इसके अलावा आप लोगों के सामने नॉर्थ बटन था।
अगर बात करें यहाँ पर south button island national park के बारे में तो ये आप लोगों को लोकेशन देखने को मिलेगी, वो मैंने आप लोगों को बता ही दी। इसके अलावा स्टेब्लिश किया गया था 1987 में, और यहाँ पर ये पार्ट नजर आता है इसका रानी झांसी जो मैरीन नेशनल पार्क था उसका, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट आप लोगों से पूछा जा सकता है कि कौन से यहाँ पर कनेक्टेड है एक दूसरे के साथ में। तो साउथ बटन और रानी झांसी नेशनल पार्क है वो दोनों एक दूसरे के साथ में यहाँ पर कनेक्ट है। अगर यहाँ पर इसकी बात की जाए तो ये एक तरीके की मछली आप लोग यहाँ पर देखते हैं, यह डेविल रेज एक तरीके का जानवर है, मछली बोलना एक तरीके से मतलब कुछ भी आप लोग बोलिए, यहाँ पर जो इसका नाम है मैंने आप लोगों को बता दिया, और पिक्चर आप लोग यहाँ पर एग्जैक्ट सामने है, ये आप लोगों के सामने इस तरीके का कुछ जानवर है, मछली नुमा आकार का आप लोग यहाँ पर इसको देख सकते हैं। आइए अब चलते हैं यहाँ पर चंडीगढ़ की ओर। चंडीगढ़ में देख लेते हैं क्या क्या चीजें हैं, एक बार नजर डाल लेते हैं यहाँ पर। ये exact location है आप लोगों के सामने, ठीक है ना। बात कर रहे हैं यहाँ पर चंडीगढ़ की, तो चंडीगढ़ आप लोग देखते हैं यहाँ पर exact location दिल्ली के थोड़ा ऊपर देखने को मिलेगा, ठीक है। हरियाणा और पंजाब दोनों की कैपिटल आप लोगों को चंडीगढ़ देखने को मिलती है। तो यहाँ पर है चंडीगढ़ एग्जैक्ट, ठीक है। तो इसके अंदर देखते हैं यहाँ पर क्या क्या बातें की जा रही है कि कौन कौन सा क्या क्या है। तो चंडीगढ़ में अगर हम लोग बात करें यहाँ पर, तो आप लोगों को यहाँ पर कोई भी नेशनल पार्क नजर नहीं आएगा। जी हाँ, यहाँ पर कोई भी नेशनल पार्क नहीं है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें तो यहाँ पर आप लोगों के सामने है, जिसको यहाँ पर city bird city birds wildlife sanctuary या फिर पैरट बर्ड्स वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के नाम से जाना जाता है, जो कि 1988 में स्टेब्लिश की गई थी। इसके अलावा सुखना लेक का नाम आप लोगों ने सुना ही होगा, आप लोग कई बार घूमने भी गए होंगे। तो यहाँ पर बात की जा रही है सुखना लेक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जिसको 1986 में स्टेब्लिश किया गया था। ये भी चंडीगढ़ में ही आप लोगों को देखने को मिलती है। इसके अलावा काफी इंपॉर्टेंट जगह है यहाँ पर रॉक गार्डन के नाम बारे में आप लोगों ने सुना होगा। आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, ये मैंने आप लोगों को हिंदू वाली वीडियो में पढ़ाया था और नैनो मैगजीन में भी मैंने इसको कवर किया था। तो आप लोग यहाँ पर ये बताइए, रॉक गार्डन जो चंडीगढ़ में है वो किसके द्वारा स्टेब्लिश किया गया था? इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में दीजिए। आगे बात करते हैं यहाँ पर दादर एंड नगर हवेली के बारे में। सबसे पहले आप लोग लोकेशन देखिए ताकि आप लोग कनेक्ट कर सके किस पर्टिकुलर एरिया की बात कर रहे हैं। तो ये आप लोगों को वेस्टर्न कोस्ट पर देखने को मिलेगा। जूम करके देख लेते हैं exact location. ये देखिए आप लोग यहाँ पर देखते हैं, ये है यहाँ पर exact location आप लोगों के सामने एग्जैक्ट अब आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। ये exact location आप लोगों के सामने, ठीक है, जो कि यहाँ पर बात चल रही है। तो इसके बारे में आप जानते हैं यहाँ पर क्या क्या चीजें आप लोगों को देखने को मिलती है। तो इंटरेस्टिंग है, यहाँ पर कोई भी नेशनल पार्क नहीं है और कोई भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी नहीं है। तो यहाँ से आप लोगों को कुछ भी याद नहीं करना है। तो अगर ऑप्शन में दे आप लोगों के सामने तो यहाँ पर कुछ भी नहीं है, बट लोकेशन आप लोग जरूर याद रखिएगा, इस यूनियन टेरिटरी की लोकेशन आप लोगों को पता होनी चाहिए। अब बात करते हैं यहाँ पर दमन एंड दीव वाले पोर्शन की। दमन एंड दीव में क्या क्या आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो उसके ऊपर नजर डालने से पहले एक बार आप लोग लोकेशन देख लीजिए कि दमन एंड दीव कहां पर है एग्जैक्टली। ये देखिए यहाँ पर दमन एंड दीव की बात की जा रही है। थोड़ा सा यहाँ पर इसको जूम कर लेते हैं ताकि आप लोग exact location देख सकते हैं किस पर्टिकुलर एरिया में आप लोगों को देखने को मिलता है। तो ये देखिए यहाँ पर, ठीक है, ये हो गया यहाँ पर exact location Daman and Diu की। ये आप लोग यहाँ पर देखते हैं बिल्कुल exact location, ठीक है, ये आप लोगों के सामने है। तो इसके बारे में जान लेते हैं यहाँ पर दमन एंड दीव में क्या क्या आप लोगों को चीजें देखने को मिलती है। तो लोकेशन तो मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताई दी, ये देख सकते हैं। नेशनल पार्क यहाँ पर कोई नहीं है। अगर बात करें वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की, तो ये यहाँ पर फुदम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या फिर इसको फुदम बर्ड सेंचुरी भी बोला जाता है। तो दोनों ही नाम आप लोग याद रख सकते हैं। स्टेब्लिश किया गया था इसको 1991 में, ठीक है। तो यहाँ पर नेशनल पार्क कोई भी नहीं है, ठीक है। अगर आप लोगों को बताऊं यहाँ पर ढंग से, तो अंडमान और निकोबार के अलावा कहीं पर भी आप लोग यहाँ पर नेशनल पार्क नहीं देखने को मिलेगा। आगे बात करते हैं यहाँ पर लक्षद्वीप के बारे में। लक्षद्वीप पर अगर आप लोग लोकेशन पर नजर डालेंगे, एग्जैक्ट लोकेशन कहाँ है, तो ये आप लोगों को अरेबियन सी में देखने को मिलेगा। अब तक हम लोग बे ऑफ बंगाल की बात कर रहे थे, अंडमान निकोबार वाले एरिया की, पर अब हम लोग जा रहे हैं यहाँ पर अरेबियन सी में। तो यहाँ पर आप लोगों को हमारा जो आइलैंड वाला एरिया है लक्षद्वीप, ये आप लोग यहाँ पर देखने को मिलता है। एग्जैक्ट लोकेशन है आप लोगों के सामने। अगर लक्षद्वीप की यहाँ पर बात करते हैं तो ये आप लोग देखते हैं यहाँ पर लक्षद्वीप, अगर आप लोग यहाँ पर देखेंगे ये पर्टिकुलर एरिया, ठीक है, तो ये लक्षद्वीप वाला हमारा एरिया है। इसमें जान लेते हैं क्या क्या चीजें हैं ताकि आप लोग इसके बारे में याद रख सकते हैं। तो सबसे पहले तो नेशनल पार्क कोई है ही नहीं है जो मैंने आप लोगों को बता दिया है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की अगर यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर पिट्टी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है ना, तो यानी कि बर्ड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो कि उन्नीस सौ पिचानवे में स्टेब्लिश की गई थी। इसके बारे में भी आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। यूनियन टेरिटरी भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो हल्का सा आइडिया इनके बारे में आप लोग जरूर रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं पौंडीचेरी की। तो पौंडीचेरी के बारे में आप लोग कई बार पहले भी बताया जा चुका है कि पौंडीचेरी जो है वो चार डिस्ट्रिक्ट में डिवाइडेड है, जिनके नाम आप लोगों को पता होना चाहिए। पौंडीचेरी बोलते हैं, कराईकल बोलते हैं, मेह और यनम, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। एग्जैक्ट लोकेशन यहाँ पर आप लोगों के सामने है। दो यहाँ पर आप लोगों को तमिलनाडु, एक केरला और एक आंध्र प्रदेश में देखने को मिलता है। नेशनल पार्क की बात करें तो कोई भी यहाँ पर नेशनल पार्क नहीं है। अगर बात करें यहाँ पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की, तो ये है यहाँ पर ओशुदु वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जिसको स्टेब्लिश किया गया था कब, ये 19 ये 2008 में इसको स्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट है हमारी जो यूनियन टेरिटरी है, यानी कि जो हमारी नेशनल कैपिटल भी है दिल्ली, इसके बारे में देखते हैं क्या क्या बातें हैं। तो सबसे पहले आप लोग एक बार लोकेशन देखिए ताकि आप लोगों को पता रहे कि पर्टिकुलर लोकेशन कहां पर है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोगों के सामने ये रेड स्पॉट है, ये है नेशनल कैपिटल दिल्ली, ठीक है। ये देखिए आप लोगों के सामने एग्जैक्ट लोकेशन है। तो नेशनल कैपिटल अगर दिल्ली में बात करें तो क्या क्या बातें हैं, तो अनफॉर्चुनेटली आप लोगों को यहाँ पर भी कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, ना तो नेशनल पार्क है ना ही कोई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोग देखिए हम लोगों ने कंप्लीट इंडिया और सारे यूनियन टेरिटरी में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं वो सब मैंने यहाँ पर डिटेल में आप लोगों के कवर किए हैं। मैं आशा करता हूं कि इस सीरीज ने आप लोगों को जरूर फायदा पहुंचाया होगा। अगर आप लोगों को फायदा पहुंचाया तो देखिए चीजों को शेयर करना मत भूलिएगा और लाइक करना मत भूलिएगा। और इसके अलावा अपने जो विचार हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग शेयर कर सकते हैं। जो भी आप लोग आगे चाहते हैं वो सारी बातें आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो इसके अलावा अपने आसपास सफाई रखिए, पानी और पेड़ पौधों को सेव कीजिए, पॉलिथीन और प्लास्टिक बैग वगैरह बिल्कुल भी यूज नहीं करने हैं। और जब भी टाइम मिले अगर आप लोगों को वीक में या जब भी, तो किसी को पढ़ा जरूर दीजिए, तो इससे आप लोगों का रिविजन भी हो जाएगा और सामने वाले का भी कुछ फायदा हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।